मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? एक लाख के दो लाख बन गए, वो दो लाख आपके लिए कोई सब्सटैंशियल वैल्यू रखते ही नहीं है। आप खुश हो जाओगे, लेकिन फिर आप पता है क्या ट्राई करोगे, अब दो के चार कैसे बनाने हैं।
हम्म।
तो जब तक आप कुछ सब्सटैंशियल नहीं बना लोगे ना, तब तक आप ये कोशिश करते रहोगे और उसमें जीत हमेशा stock market की होगी, आप हारोगे।
जैसे in the end the casino wins, in the end the stock market wins, and in the end your greed loses.
yes, इस तरह के लोग बहुत कम थे जो लोन्स पे ज़िंदगी जी रहे हैं। अब इस तरह के लोग बहुत हैं जो सिर्फ लोन्स पे ही ज़िंदगी जी रहे हैं। ये सेबी द्वारा प्रोवाइडेड डेटा है। एक लाख लोग अगर म्यूचुअल फंड में आज इन्वेस्ट करेंगे, सिर्फ तीन हज़ार लोग ही हैं जो इन्वेस्टेड रहेंगे, नाइन्टी सेवन थाउजेंड लोग निकल जाएंगे। अगर पैसा आपने कमा लिया तो उसको प्रिजर्व करने के लिए थोड़ा सा डर आपके मन में ज़रूर होना चाहिए। और जो व्यक्ति मुझे लगता है कि वोलेटिलिटी को एब्जॉर्ब करना सीख गया इन दी इक्विटी इन्वेस्टिंग, वो कुछ भी कर सकता है।
तो गाइज, um, स्टॉक्स के रॉबिन हुड, पैसों के शहंशाह, फरीदाबाद के शेख, compounding के स्वयं नीरज देव, <laughs> फॉर्मर सीए, एंड एक ऐसे इंसान जिनकी फाइनेंशियल एडवाइस से ना कि केवल मेरा भला हुआ है, तमाम उन शख्सियतों का भला हुआ है इस देश के अंदर जो podcast को देखते हैं, एक्शन लेते हैं।
<laughs> हम्म, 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 हम्म,
ये फाइनेंस इन्फ्लुएंसर नहीं है क्योंकि इनकी एक फुल टाइम प्रैक्टिस है बच्चों को पढ़ाना।
हम्म, हम्म,
एंड आई थिंक जब लोग प्रैक्टिशनर डायरेक्टली, जब वो फाइनेंस इन्फ्लुएंसर नहीं होते ना, वो ज़्यादा सच बोलते हैं, मुझे ऐसा लगता है।
हम्म। इंसेंटिव्स नहीं होते ना।
हाँ, इंसेंटिव्स नहीं होते कि अभी इसकी तारीफ़ कर देता हूँ, उसकी तारीफ़ कर देता हूँ। So that is why you can trust his advice. मैं पर्सनली अपना एक छोटा सा अगर किस्सा बताऊँ, सर के साथ तो मैंने इतने podcast करें, फिर भी मैंने सर की बात, हाँ सर बहुत अच्छी है एस आई पी स्टॉक्स, बिल्कुल बिल्कुल, घर जाके अरे यार चलो बाद में देखेंगे।
हम्म,
मैंने सिर्फ एस आई पी स्टार्ट करी थी, छः महीने हुए, I can already see a ten percent interest rate, return rate.
return,
It feels incredible कि ये चीज़ संभव हो पाई है। So thank you for that.
Right, great. और, अ, थोड़ा टेक्निकल पॉइंट से स्टार्ट करते हो कि उस टेन परसेंट को अगर आप बाई चांस प्रॉफिट भी बुक कर लेते हो तो एफडी से कम टैक्स लगने वाला है उसके ऊपर।
हाँ,
एफडी आपकी थर्टी परसेंट पे टैक्सेबल होती है और ये वाला जो आपका प्रॉफिट जो आपको इक्विटी से हो रहा है, अगर आप एक साल से पहले बेचते हो तो पंद्रह परसेंट टैक्स लगेगा और एक साल के बाद बेचते हो तो अप टू वन लाख कोई टैक्स नहीं होगा, उसके बाद सिर्फ दस परसेंट टैक्स होगा।
हम्म,
मैं सिर्फ दस परसेंट क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि जब तीस परसेंट लगता है ना तो छाती पे सांप लेट जाते हैं, तो दस परसेंट से जो है ना वो ऐसा लगता है कि वो बहुत ही बड़ा वजन जो है हमारे ऊपर से उठ गया है।
करेक्ट,
तो thank you very much Vinamre, आपने हम लोग मुझे लगता है कि अब फाइनेंस पे खूब मज़ा आता है हम दोनों को डिस्कशन करने में, और जब भी कोई चीज़ नहीं आती है तो हम साथ बैठने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
आज भी वैसी कोशिश है, डिस्क्लेमर्स में पहले दे दूँ, शॉर्ट्स जब देखें तो पूरे कॉन्टेक्स्ट के साथ देखें, <laughs> बिना कॉन्टेक्स्ट के शॉर्ट्स ना देखें।
<laughs>
दूसरा डिस्क्लेमर, मैं यहाँ पे अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करूंगा। ऑब्वियसली हम जो डिस्कशन के लिए बैठे हैं वो तो होगा ही, बट उसमें मेरी अपनी स्टोरीज, अपने, अपने एक्सपीरियंसेस मैं शेयर करूंगा।
और तीसरी बात, the money podcast, the money podcast को भी सब्सक्राइब कर लें, उसका लिंक आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा।
हाँ।
मेरा चैनल बड़ा स्लो चैनल है, उसमें हम थोड़ी थोड़ी बातें करते हैं आराम आराम से, प्यार प्यार से। कोई उस पर ऐसे अगेन जैसा Vinamre ने बताया कि मैं कोई फाइनेंस इन्फ्लुएंसर नहीं हूँ, बट मैं कोशिश करता हूँ मैं जो भी समझ पाया हूँ stock market के बारे में, फाइनेंस के बारे में, वो मैं बता दूँ आप लोगों को। और एक बात और, अगर Vinamre किसी ने हमारा फर्स्ट podcast देख के Index fund में इन्वेस्ट किया होगा तो आज वो दिल दिल हमें बहुत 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 धन्यवाद जो है वो दे रहा होगा हम दोनों को, और ऑब्वियसली मार्केट्स को, मार्केट्स बहुत काइंड रही हैं, कमाल के रिटर्न्स बन चुके होंगे।
हम्म।
I think जब हम पहली बार बैठे थे stock market सत्रह अठारह हज़ार पे होगी, शायद उससे भी नीचे होगी, अब वो लगभग इक्कीस हज़ार पे है, यानी चार पाँच हज़ार पॉइंट्स का जंप जो है वो Index fund में आ चुका है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा है। एंड अगर आपने अभी भी स्टार्ट नहीं किया है तो मेरी सजेशन यही रहेगी कि एक छोटे अमाउंट से अपना SIP शुरू कीजिए और अपनी इन्वेस्टिंग की जर्नी को स्टार्ट कीजिए, उसे रोकिए मत। हाँ जी Vinamre.
अमेजिंग। मैं इस पर एक और टिप्पणी देना चाहता हूँ, उसके बाद फिर हम किताब शुरू करेंगे, क्योंकि इस बार हम लोग हैपहैज़र्ड नहीं जाएंगे, इस बार हम उसको नोट्स जैसे पहले करा था ऐसे रखेंगे।
राइट राइट
वो टिप्पणी ये है सर कि एक तो अगर आपको फ़ायदा हुआ है तो आप नीचे हार्ट हार्ट लिख सकते हैं। और आज हम एक किताब डिस्कस करने वाले हैं, अगर आपको वो पसंद आया तो आपको लिखना है कि ठीक है we want a part two, लिखना है we want a part two, हमें भाग दो चाहिए इस podcast का, तो हम भाग दो बनाएंगे, ठीक है।
राइट। एक एक चीज़ मैं और भी बोल दूँ, और प्लीज़, क्योंकि अभी हमारा शायद पांचवा एपिसोड है साथ में, राइट, चौथा पांचवा एपिसोड है शायद से हमारा, आप लोग फीडबैक दीजिएगा ज़रूर कमेंट में कि पिछले एपिसोड से आपने क्या सीखा, उससे आपकी लाइफ में क्या जो है वो बदलाव आए, तभी हम लोगों को लगे हम वैल्यू ऐड कर पा रहे हैं और हम आगे के लिए भी मोटिवेटेड रहेंगे।
हाँ।
हाँ जी Vinamre,
हम्म। um, इस पर भी एक और टिप्पणी देता हूँ, फिर शुरू करते हैं।
प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़।
इसमें फर्दर टिप्पणी ये है कि um, बहुत रेयर ऐसा होता है सर कि जब कोई प्रैक्टिशनर या प्रोफेशनल कंटेंट बनाना शुरू करता है, मैं अगर इफ इमेजिन अगर राकेश झुनझुनवाला डेली कंटेंट बनाते तो मतलब उनके तीन चार मिलियन सब्सक्राइबर हो जाते दस दिन में, ज़्यादा ज़्यादा, एंड uh, सबकी मार्केट खतरे में आ जाती, सब लोग उनका कंटेंट देख के उस पर रिएक्ट करके कंटेंट बनाते।
ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा। हम्म, हम्म,
तो मुझे ऐसा लगता है, शायद आप ये बात ना मानो, उसी के कहीं फ्रैक्शन में, उसी स्पेक्ट्रम में आप भी आते हो, क्योंकि आप डायरेक्टली ये काम नहीं करते हो and you just live your life and you teach and you amass this wealth. और मैंने भी आपका पोर्टफोलियो देखा, I think उसकी वजह से ना जो आप बातें बताते हो वो लोगों को ज़्यादा रिफ्लेक्ट करती है, because जब एक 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 स्लाइटली हिडन एजेंडा होता है ना बंदे का, थोड़ा बहुत भी होता है किसी भी चीज़ के अंदर, तो लोग टर्न ऑफ कर जाते हैं, you know specially YouTube पे, जहाँ पे लोग उसको यूट्यूब को फ्री यूनिवर्सिटी की तरह समझते हैं।
राइट। हम्म,
तो ये मैं आपकी तारीफ में दो लफ्ज़ कहना चाहता था, ठीक है।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ जी।
तो आज की हमारी किताब का नाम है same as ever, a guide to what never changes by Morgan Housel. और मॉर्गन हाउसेल का किस्सा ऐसा है कि हमारा बहुत वायरल podcast एपिसोड है how to build generational wealth, ठीक है, psychology of money explained in Hindi दो, जिसके अंदर हमने ये एक पे पूरी किताब डिस्कस करी, एक पे कुछ कुछ पार्ट्स डिस्कस करें, उसका आर्टिकल डिस्कस करा है।
राइट,
मॉर्गन हाउसेल एक बहुत मशहूर फाइनेंशियल राइटर है जिसका ब्लॉग है द कोलैबोरेटिव फंड, उसके बेसिस पे उसने साइकोलॉजी मनी लिखी।
राइट,
ये इसकी सेकंड किताब है। एंड सर ने मेरे को बताया था कि मुझे इस पे podcast करना है, बिकॉज आई सर और मेरा ऐसा इक्वेशन था कि सर सीए की बातें करते थे, हम सीए वाले इंटरव्यूज करते थे मोस्टली।
हम्म,
फिर जब इस पे टाका भिड़ा तो उसके बाद से रुका नहीं है टाका।
हम्म,
अब सेकंड बुक आ चुकी है। आ, इससे पहले कि मैं इसमें जंप इन करूँ, मेरा फर्स्ट थॉट सिर्फ यही है कि अभी तक उसने बताया था कि पैसा कैसे काम करता है, पैसे के आसपास की साइकोलॉजी क्या है और पैसे के बारे में लोग किस किस तरह से सोचते हैं, पैसे की फिलॉसफी।
हम्म, हम्म, राइट,
यहाँ इसने बात करने की कोशिश करी है कि दुनिया में कौन सी सी चीज़ें जो नहीं बदलती, ठीक है।
हम्म,
इसको स्टार्टिंग पॉइंट रख के what are your first thoughts?
Right. तो जब मैंने इस बुक के बारे में अनाउंसमेंट सुनी, मैं मॉर्गन हाउसेल को ट्विटर पे भी फॉलो करता हूँ, तो मेरे दिमाग में दो तीन वर्ड्स आ गए थे कि क्या लिखने वाला है ये व्यक्ति, क्योंकि मैं इनको इतना पढ़ता हूँ, इतना सुनता हूँ, बुक मैंने मल्टीपल टाइम्स रीड करी है। एंड बुक आई तो मैं इसलिए एक्साइटेड था, मैं देखना चाहता था मेरे थॉट प्रोसेस क्या थोड़ा बहुत भी मैच करता है या नहीं। और Introduction में ही उन्होंने वो वर्ड्स यूज़ करे हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ग्रीड सेम एज एवर, चाहे हम आज की बात करें, आज से 2000 साल पहले की बात करें, 20,000 साल पहले की बात करें, या फिर आने वाले 20,000 साल में क्या होने वाला है, अगर हम ये प्रेडिक्ट करें तो greed will be same as ever, fear will be same as ever. और अच्छी बात पता है क्या, इन्होंने हर चीज़ को कनेक्ट करने की भी कोशिश करी है आपके पर्सनल फाइनेंस से, आपके मनी डिसीजन से। ये अपनी एक पर्सनल स्टोरी बता रहे होंगे या ये, ये स्टोरी बता रहे होंगे कि कैसे यूएसए की एग्जिस्टेंस होती ना अगर एक दिन बस हवा जो है वो किसी और, अ, डायरेक्शन में चल रही होती, लेकिन फिर उसको पर्सनल फाइनेंस से कनेक्ट करते हैं।
Hmm
और यही इनकी खासियत है, बहुत सिंपल टू रीड बुक लिखते हैं, टू द पॉइंट रहते हैं और बहुत ज़बरदस्त फैक्ट्स हमें पता चलते हैं। और जब मैंने सुनता हूँ तो मुझे लगता है कि यार कमाल का थॉट है। और जब मैं ये देखता हूँ कि मेरे कुछ थॉट्स भी इनसे मैच कर पा रहे हैं तो मुझे बहुत बहुत अच्छा महसूस होता है।
hmm
उस समय ऐसा लगता है कि चलो यार हम लोग सही डायरेक्शन में जो है वो चल रहे हैं।
hmm yes, Morgan Housel के बारे में एक और कमाल की बात मुझे ये लगती है पर्सनली कि इतनी सिंपल राइटिंग क्यों होती है, क्योंकि बहुत सारी टेक्निकल किताबें भी होती हैं जो कोई नहीं पढ़ता।
हम्म,
ऐसा नहीं है कि कोलैबोरेटिव फंड पे कोई मिलियन ऑफ रीडर्स हैं, है ना।
राइट,
पर मॉर्गन हाउसेल के बारे में एक बात मेरे को पता लगी, वो ये थी कि जब ये वॉल स्ट्रीट में काम करता था तो उस टाइम पे ना इन पे डेडलाइन होती थी कि दिन के बीस आर्टिकल लिखने हैं।
हम्म, हम्म,
As a result he was able to start to learn how to think on his feet.
हम्म,
जब आप बीस आर्टिकल लिख रहे हो आपकी राइटिंग ट्रेनिंग कितनी ज़बरदस्त हो गई होगी।
राइट,
सैडली आई फाउंड कि जो फाइनेंशियल राइटर्स होते हैं उनकी फाइनेंस में ट्रेनिंग होती है, राइटिंग में कम होती है, बिकॉज इसको इतना सारा आउटपुट चर्न करना था।
हम्म,
आज भी इसका जो क्रिएटिव प्रोसेस है राइटिंग का वो यही है कि ये राइट भी करता है और एडिट भी करता है, जो कि राइटिंग के प्रिंसिपल से बिल्कुल अलग है। टिपिकली लोग पहले फर्स्ट ड्राफ्ट लिखते हैं फिर दोबारा एडिट करते हैं। तो it's like if I can get the simplest sentence right there and then, then my job is done. So there are no first and second drafts, जो है वो उसी वक्त हो रहा है।
राइट, राइट। और मैंने देखा है कि बुक्स में पैराग्राफ्स लिखे होते हैं, इनकी बुक में कभी कभी एक लाइन में एक पैराग्राफ होता है, एक लाइन, दैट्स इट।
हम्म।
एंड वो ही मुझे लगता है कि जो रीडर है उसके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है, क्योंकि आजकल का रीडर हम लोग ना रील्स वाले रीडर हैं, राइट।
हम्म।
तो हमारे पास we want what we want and we want it now, immediate gratification. तो वो चीज़ मुझे लगता है although Morgan Housel is against immediate gratification, बस उनकी बुक पढ़ के लेकिन वही मिलता है कि आपने एक पैराग्राफ पढ़ लिया तो उसमें भी एक कंप्लीट चीज़ आपको सीखने को, जानने को मिल सकती है।
हम्म। हम्म। अमेजिंग। तो अब फर्स्ट जो चैप्टर है बेसिकली उसके अंदर ना बहुत सारे कोट्स दे रखे हैं।
हम्म। हम्म।
आई डोंट नो आपके, आपने नोट्स में आपने वो कोट्स लिए थे नहीं लिए थे।
हम्म।
मैं एक स्पेसिफिक कोट करता हूँ that will probably set a context for the book.
हम्म। Right.
So ये है जेन मैकगोनिगल, मैकगोनिगल का quote. She says, I have learned an important trick to develop foresight, you need to practice hindsight.
hmm.
Okay, so let's start there sir. अब हम अपने कॉन्टेक्स्ट में आते हैं, हमें फ्यूचर के अंदर अपनी फाइनेंस ग्रो करनी है, अपनी पर्सनल वेल्थ ग्रो करनी है, इंटरजनरेशनल वेल्थ बनानी है, अगला अदानी अंबानी बनना है, या फिर हमारे को सिर्फ ये है कि यार हमारे बैंक में इतने पैसे हों कि हम अच्छी तरह रिटायर कर पाएँ, अच्छी लाइफ हो, ठीक है।
हम्म।
लेकिन हम सोचते हैं यार एआई मास्टर करते हैं, यार क्रिप्टो के बारे में जानते हैं, यार वेब थ्री के बारे में समझते हैं, इमर्जिंग जॉब्स को मास्टर करते हैं, क्योंकि वो ही फ्यूचर है।
हम्म।
बट ये कोट तो कह रहा है कि अगर आपको आगे क्या होने वाला है आपको पीछे देखना पड़ेगा।
हम्म। तो ये इसका जो कॉन्टेक्स्ट है ना, वो पूरी बुक का कॉन्टेक्स्ट यही है कि आपको ये समझना है कि सेम एज एवर, अगर पहले ग्रीड थी तो आगे भी ग्रीड रहेगी, पहले फियर था आगे भी फियर रहेगा। मैं आपको इसको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। जब, जब भी ये डिप्रेशन आता है या फिर जैसे बोलते हैं ना कि मार्केट में जो है वो मार्केट नीचे की तरफ चली जाती है, उसके हर एक दो साल बाद मार्केट ऐसा जंप लेती है कि खूब पैसा बनता है, और ये सेम एज एवर है, राइट।
हम्म।
तो ये वही कह रहे हैं कि भाई इस कोट का मतलब यहाँ पे आपको ये निकालना चाहिए कि आपको हिस्ट्री से बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है कि लोग बाग कैसे बिहेव करते हैं किसी पर्टिकुलर गिवन सिचुएशन में, और फिर उसके बाद जो नेक्स्ट सिचुएशन आती है उसमें कैसे बिहेव करते हैं। तो आपको अगर फ्यूचर में Generational Wealth बनानी है, ऑब्वियसली जिस कॉन्टेक्स्ट में आप बोल रहे हो कि हमें नई नई स्किल सीखने चाहिए, बिल्कुल सीखने चाहिए, but at the same time human behaviour same रहेगा चाहे कुछ भी हो जाए। आप चाहे क्रिप्टो को देख के बात कर लो, या फिर मैंने शायद लास्ट podcast में बताया था कि आइजैक न्यूटन ने भी स्टॉक मार्केट में पैसा खोया था, और वो भी कैसे, ग्रीड की वजह से, राइट।
हम्म। हम्म।
तो जब इतना बड़ा व्यक्ति, इतना जिसका आईक्यू लेवल इतना ज़बरदस्त रहा होगा, वो व्यक्ति जब इन इमोशंस के लिए गिर सकता है तो कोई भी इन इमोशंस के लिए गिर सकता है। और हमें इसी से सीखना है कि हम इनसे कैसे जो है वो बच सकते हैं।
हम्म।
इवन इस बुक में एक अच्छी बात ये भी मुझे लगी, ये एक, एक, एक चैप्टर में रिस्क के ऊपर बहुत बात कर रहे थे, फिर ना मेरे मन में अपने आप ही क्वेश्चन आता है कि यार इतना रिस्क रिस्क कर दिया है, रिस्क होगा ये होगा, risk is what you can not see and all that, but what to do. और नेक्स्ट पेज भी उसका सॉल्यूशन था कि व्हाट यू कैन डू, कि आप रिस्क को कैसे मिनिमाइज कर सकते हैं।
हम्म।
खैर जो हमारा कॉन्टेक्स्ट है वो यही है कि आपको अगर आगे Generational Wealth क्रिएट करनी है तो आपको कुछ तो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जो फॉलो करने ही पड़ेंगे, जो दुनिया की शुरुआत से जो है वो आ रहे हैं, जिसमें से मैंने बताया ग्रीड, फियर, और एक इन्होंने बहुत सी बात करी है जिससे हम लोग बहुत कनेक्ट कर पाएंगे, अपने रिलीजन से एफिलिएशन ये शुरू से थी, आज भी है और कल भी रहेगी, राइट। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो अगर आप हज़ार पैरेलल यूनिवर्स में जी रहे हो तो 999 में आपको ये सेम मिलने वाली हैं।
हम्म
अगर आप हज़ार यूनिवर्स बना लो तो 999 में आपको ये चीज़ें सेम मिलेगी।
हम्म
अगर आप सिर्फ करोड़पतियों की भी दुनिया बना लो, वहाँ पे भी ग्रीड, फियर हमेशा रहने वाला है, रिलीजियस एफिलिएशन हमेशा रहने वाली है। तो आप अगर, जैसे कि इसमें आपको बहुत अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ, Jeff Bezos जो अमेजॉन के फाउंडर हैं, तो उनसे हमेशा जो है लोग बाग आके क्या पूछते हैं कि अगले दस साल में क्या बदलने वाला है।
हम्म
इसी बुक में कोट कर रखा है, अगले दस साल में क्या बदलने वाला है, क्या बदलने वाला है, क्या बदलने वाला है।
correct correct correct
Jeff Bezos बोलता है कि ये मत पूछो क्या बदलने वाला है, ये पूछो कि क्या सेम रहने वाला है। और क्या कमाल की बात तो बोलता है, कहता है मुझे ये पता है कि आने वाले हज़ारों सालों तक अमेजॉन का कस्टमर दो चीज़ें नहीं छोड़ेगा, एक तो डिस्काउंट पे चीज़ मिल रही हो और जल्दी डिलीवरी हो रही हो।
hmm
This is going to remain same as ever, right.
hmm
And यही अगर अब देखो ना, अगर कोई भी बंदा ई कॉमर्स में आ रहा है, उसे सिर्फ यही दो मेन चीज़ें जिस पे काबू पाना है कि कैसे कम से कम प्राइस पे चीज़ें दिलवाऊँ और कैसे जो है जल्दी से जल्दी मैं उसके पास पहुँचाऊँ।
hmm
अगर ये हो जाता है तो आपका ई कॉमर्स सेट हो जाता है,
correct minimize loss and maximize convenience.
Right right. तो यही कॉन्टेक्स्ट है इस कोट का, जहाँ तक मुझे समझ आता है कि भाई आपने पास्ट से सीखना है कि पास्ट में जो हो रहा है वो दोबारा रिपीट पक्का होगा। अब आप उसको कैसे कैपिटलाइज कर सकते हो, आप उसको कैसे जो है अपने आप को उससे कैसे बचा सकते हो।
Hmm
अगर आपको ये ट्रिक आ गई, नो प्रॉब्लम।
मैं इससे मेरे को पहले लगता था कि ये फाइनेंस के लोग अजीब अजीब क्रैशेस की बात करते हैं, कभी तो अमेरिका के उन्नीस सौ उनतीस में पहुंच जाएंगे, कभी ग्रेट recession की बात करेंगे।
हाँ, हम्म,
जैसे हम लोग न्यू हॉट शॉट बंदे आते हैं, बोलते हैं क्या ज़रूरत है यार, वो हो गया recession, हमें क्या आप पे फोकस करो। But I think it makes sense because to be able to forecast you have to understand कि क्या क्या जो वो एक ग्राफ के अंदर सिमिलर सिमिलर क्या कहते हैं एब्स एंड फ्लोज किस किस तरह से आते हैं।
राइट,
But before we get into the chapter there is another thing, और क्योंकि Warren Buffet को उसने मेंशन करा, everyone loves Warren Buffett.
hmm हम्म
So एक बंदा होता है Jim, he said, I am gonna read the quote out.
hmm Hmm
Jim said to Warren, it's so bad right now, how does the economy ever bounce back from this?
Hmm
Warren said, Jim, do you know what's the best selling candy bar was in 1962? No, Jim said. Snickers, said Warren. And do you know what the best selling candy bar is today? No, said Jim.
Snickers.
Snickers, Warren said. Then silence. That was the end of the conversation.
ये जो बात हो रही है हो रही है 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के कॉन्टेक्स्ट में।
Okay.
तो उस समय जिम जो कि एक आर्बिट्रेरी नाम है, वो मॉर्गन हाउसेल उसका नाम डिस्क्लोज नहीं करता है वो कौन व्यक्ति था, वो बोलते हैं let us call him Jim. तो ये उस समय ये ट्रैवल कर रहा होता है Warren Buffet के साथ और देखता है दुकानें बंद पड़ी हुई हैं और बहुत ज़्यादा जो है वो डिप्रेशन उस समय चल रही है, recession चल रही है, लोगों के पास अपने लोन चुकाने के लिए पैसे नहीं है, खाना खाने के लिए पैसे नहीं है। तब ये बातचीत जो है हो रही होती है। और यहाँ पे Warren Buffet भी क्या कहना चाह रहा है कि भाई अगर मैं इसे स्टॉक मार्केट इन्वेस्टिंग के बारे में लूँ, जो ग्रेट कंपनीज होती हैं ना वो ग्रेट रहती हैं, ग्रेट कंपनीज recession से, डिप्रेशन से बिगड़ती नहीं है, बल्कि वो और ज़्यादा सीखती हैं कि कैसे हम और कम से कम कॉस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट निकाल सकते हैं। और ये भी एक ना फिनोमेना है कि आप इंडिया में भी देखोगे कुछ कंपनीज ऐसी हैं, अब इसका ना काउंटर एग्रीमेंट, काउंटर आर्ग्यूमेंट क्या आ सकता है कि जी निफ्टी में पहले जो कंपनीज थी आज उनका नामो निशान भी नहीं है, तो वो ग्रेट नहीं थी।
हम्म।
अगर उनका नामो निशान आज नहीं है, जो ग्रेट है उनका नामो निशान आज भी चल रहा होगा। फॉर एग्जाम्पल मैं बैंकिंग की बात करता हूँ, मैं अगर एक एग्जाम्पल लेना चाहूँ तो H D F C bank जो है वो दस साल से गोट है। गोट समझते हैं ना हम लोग, जैसे आजकल की लैंग्वेज में greatest of all time, हाँ, तो वो बैंकिंग प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर का वो गोट है, राइट।
हम्म। Greatest of all time, हाँ। हम्म।
और भी ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं जो अपने अपने सेक्टर की गोट है।
उनके उनके नीले लोगों को देख के मेरे दिल में <laughs> ठंडक पड़ जाती है।
अब वो मैं तो उसे क्या बुलाता हूँ कभी कभी मजाक में, वो प्राइवेट एस बी आई है।
या।
एस बी आई गवर्नमेंट वाला हो गया, एक वो हमारा प्राइवेट एस बी आई है। काम उसमें भी अब सरकारी तरीके से होने लग गया, मैंने तो ऐसा फील किया है, क्योंकि ब्रांचेस इतनी हो गई हैं, मतलब स्केल ऑफ ऑपरेशन इतना ज़बरदस्त हो गया है।
हाँ।
हर व्यक्ति का आपको एच डी एफ सी में एक, एक अकाउंट मिल जाएगा, मतलब हर व्यक्ति का इन द सेंस जो भी एक यू नो अर्बन सेटअप में रह रहा है, सेमी अर्बन सेटअप में रह रहा है, उसका अकाउंट मिल जाएगा बिल्कुल।
हाँ। क्योंकि लोगों को बेटर सर्विस चाहिए, जैसे वो स्पॉटिफाई प्रीमियम के लिए पे कर रहे हैं, यूट्यूब प्रीमियम के लिए पे कर रहे हैं, तो आप स्लाइटली अच्छी बेटर बैंक में जहाँ पे एसी चलता हो, आपको लोग तमीज़ से ग्रीट करते हो, ये सब रिक्वायरमेंट्स बन गई लोगों की।
यस, हाँ, राइट। लेकिन अब वो प्राइवेटाइज्ड एस बी आई है, लेकिन अब वहाँ पे ना मतलब जो सर्विस का लेवल है, मैं तो बहुत प्रीमियम कस्टमर हूँ उनका, उनसे बहुत सारे अकाउंट्स चल रहे हैं, बहुत सारी डीलिंग होती रहती है।
हम्म।
तो अगर you know मेरे मेरा एक अच्छा अकाउंट है तो मेरे को फिर भी थोड़े से ना वो मिल जाती हैं, प्रिविलेजेस मिल जाती हैं, घर पे फॉर्म आ गया, ये हो गया, वो हो गया। लेकिन एक आम आदमी के लिए अब वो एक प्राइवेट एस बी आई है, और आई थिंक हमारी जनता हमसे एग्री भी करेगी। ऑन द कॉन्ट्ररी जो उसका बिजनेस करने का स्टाइल है वो आज भी वही है, और वो मुझे लगता है आने वाले कई सालों तक वो गोट ही रहने वाला है, राइट।
हम्म।
तो जैसे स्निकर्स का हम यहाँ पे एग्जाम्पल ले रहे हैं, वो एग्जाम्पल हम H D F C bank के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझ सकते हैं कि कई सालों तक, आने वाले सालों तक गोट ही रहने वाला है। यहाँ पे भी वो सेम एज एवर वाली बात जो है वो हम लोग जो है वो कॉन्टेक्स्ट में डाल सकते हैं कि अगर एक ग्रेट कंपनी है और उसको चलाने वाले लोग सही रहेंगे तो वो ग्रेट बनी ही रहेगी हमेशा।
That's true. Um, and इसके बाद इसने जो बातें लिखी हुई हैं, जैसे अब ग्रेट आपने इसी पे बोला ना, तो इसने ग्रेट कंपनीज पे एक चीज़ लिखी हुई है।
हम्म।
You'd see overconfidence and short-sightedness that remind you of people's behavior today. You'd find people seeking the secret to a happy life and trying to find certainty when none exists in ways that are entirely relatable.
hmm. हम्म।
मतलब अब एकदम पे ऐसा हो, किसी भी कंपनी के अंदर बैड लीडरशिप आएगी, किसी भी फैमिली के अंदर एक ऐसा इंसान आएगा जिसका काम है कि भाई मैं डुबा दूं या मैं ओवर कॉन्फिडेंट हो गया हूँ।
हम्म।
मतलब रॉथस्चाइल्ड फैमिली ले लो या अंबानी अदानी ले लो, जिस दिन वो लोग ओवर कॉन्फिडेंट हुए उस दिन सेम एज एवर वाला वो हाइपोथेसिस अप्लाई करता है and they lose.
हम्म। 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 Right right over confidence and short sightedness ये भी सेम एज एवर है।
हम्म।
ज़्यादातर लोग, मुझे लगता है कि स्टॉक मार्केट की अगर मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा पैसा लोग बाग कब खोते हैं?
हम्म।
जब स्टॉक मार्केट में हाइज एंड लोज आते हैं। बीच में तो कोई पैसा खोता ही नहीं है, हाइज और लोज पे खोते हैं। कैसे खोते हैं? लोज पे बेच के।
हम्म।
लो जैसे ही स्टॉक मार्केट थोड़ी गिरनी शुरू होती है, लोग बाग पैनिक कर जाते हैं, बेच दो बेच दो बेच दो बेच दो बेच दो। करेक्शन में सबसे ज़्यादा पैसा इंसान का खोता है स्टॉक मार्केट के अंदर। और जब स्टॉक मार्केट टॉप पे भी होती है ना, तब भी सबसे ज़्यादा लोग पैसे खोते हैं। कैसे? खरीद लो खरीद लो खरीद लो खरीद लो, सब खरीद लो, सब खरीद लो, सब खरीद लो। आपको पता है कि एक चीज़ अपने पीक पे है और आप तब भी उछल उछल के जो है वो चीज़ें खरीदने की कोशिश कर रहे हो। ये बहुत अच्छा कोट है इसमें, आई थिंक वॉरेन बफे ने बोला था कि you should be greedy when everyone is fearful and you should be fearful when everyone is greedy.
हम्म। हम्म।
तो मार्केट में जब ब्लड बाथ चल रहा होता है तब you should go and buy, और मार्केट में जब एकदम यूफोरिया चल रहा होता है तो शांत रहने का समय होता है। और ये भी फिर से वो हम आ गए ना ग्रीड और फियर पे, ये भी बिल्कुल हमेशा से सेम रहा है।
करेक्ट।
क्यों नहीं स्टॉक मार्केट में या क्यों नहीं एक आम इंसान जो है बड़ा अच्छा कॉर्पस क्रिएट कर पाता है, जबकि इतनी अपॉर्चुनिटीज उसके सामने से होके जा रही होती है, जबकि हमारा खुद का निफ्टी फिफ्टी जो है इतना आगे बढ़ जाता है, क्योंकि ग्रीड और फियर बीच में आ जाते हैं।
हम्म। फर्स्ट जो इंसिडेंट आपको स्की रे वाला डिस्कस करना है, do you think it's important और नो?
हाँ बिल्कुल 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 राइट। आप, आप जो भी डिस्कस करना चाहते हो, मैंने देखो vinamre ने बहुत सारे चैप्टर पढ़ लिए, मैंने तीन चार ही पढ़े, तो हाँ।
ठीक है, नहीं नहीं, मैंने भी, मैंने भी आपको ग्यारह बोले थे, आई कुड गेट टू सिक्स, मेरी फिजियोथेरेपी लंबी चल गई थी, but that's why we want to do a part two of this.
Right
I think मैं स्की रेस वाला वो I can skip that because it's more of a human nature thing, but I will get to this line, ठीक है।
right
So, um, risk is what you don't see. We are very good at predicting the future, except for the surprises, which tend to be all that matter. ठीक है?
right
Um, and then इसने दोबारा से इसको बोल रखा है, we are very good at predicting the future except for the surprises, which is all that matters. The biggest risk is always what no one sees coming, because if no one sees it coming, no one's prepared for it, and if no one's prepared for it, damage will be impl- amplified when it arrives.
right. I think ये बात जब मैंने पढ़ी तो मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने इस बारे में इनसे सुना भी हुआ है इनके podcast पे। हम लोग क्या सोचते हैं कि हमने ना सारे रिस्क कंसिडर कर लिए, व्हाट कैन गो रॉन्ग हमने सब कुछ कंसिडर कर लिया, बट एक्चुअली में रिस्क होता ही वो है जो आप कंसिडर नहीं कर पाते।
Hmm.
मैं आपको एक, एक पर्सनल एग्जांपल देता हूँ। अभी मैं जिम कॉर्बेट गया हुआ था, तो होटल में हमारे बच्चे थे, हम लोग बाहर निकल गए, मैं और मेरी वाइफ के चलो थोड़ी देर गाड़ी में घूम के आते हैं, पहाड़ वहाड़ हैं।
Hmm.
तो हमने एक, एक से पूछा कि भाई यहाँ पे नीचे, अ, नदी है, वहाँ तक गाड़ी चली जाएगी? वो बोलेरो पे था, उसने हमारी गाड़ी देखी, उसने बोला हाँ हाँ ये तो चली जाएगी।
अच्छा, वो four by four.
फोर बाई फोर थी नहीं मेरे पास, मेरे पास फॉर्चूनर पेट्रोल है, वो फोर बाई फोर नहीं है।
हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है चल देते हैं। हमें दिख रहा है कि ठीक है थोड़ी रोड बम्पी है और यू नो कच्चा रास्ता है, हमने सब कुछ, सब कुछ एज्यूम कर लिया कि चलो ठीक है मैक्सिमम क्या हो जाएगा, हमें यू टर्न लेके वा-, वापस आना पड़ेगा या गाड़ी बैक कर लेंगे। Risk is what you don't see. अचानक से ही रेत आ गई और गाड़ी फंस गई उसके अंदर। एंड देन, एंड देन वहाँ पे कोई बंदा नहीं, कोई बंदा नहीं वहाँ पे, राइट। अंधेरा होने वाला है, प्योर प्रॉपर जंगल है, एक बंदा ट्रैक्टर लेके वहाँ पे हमें दिखता है और मैं उसको हाथ वेव करके बुलाता हूँ, भाई इधर आजा। वो कह रहा है मैं नहीं आऊँगा, यहाँ पे हाथी आते हैं। Risk is what you don't see. We were not prepared for it कि यार गाड़ी ऐसे सैंड में फंस जाएगी। फॉर्चूनर से एक माइंड में होता है कि निकाल भी लेंगे और नहीं निकलेगी, ये भी हमने नहीं देखा था। और उसके बाद वहाँ पे हाथी आते हैं, राइट, ये भी हमने नहीं सोचा था। अब, अब अगेन लक का बहुत बड़ा रोल रहता है, तो वो ट्रैक्टर वाले को मैं किसी तरह मना के लाया अपने पास, और ट्रैक्टर वाले को लाने के बाद वो कह रहा है कि गाड़ी खींचूं कैसे, वी नीड समथिंग।
हाँ।
अब किस्मत बोल लो कुछ भी बोल लो, साथ में लोहे की तार पड़ी हुई थी, उसने वो उठाई, लगाई, गाड़ी खींची, मतलब थोड़ा सा उसको खींचना पड़ा, वो उसके बाद जो है वो पीछे हुक होता है, हाँ, तो उसने हुक, हुक में लगाया पीछे, फेस रिवर की तरफ था गाड़ी का, बैक पे उसने हुक लगाया और उसने उसको पुल कर लिया।
गाड़ी में कहाँ लगाया तार को? अच्छा हाँ, हुक होता है, हाँ।
बट वहाँ से मैं एक्चुअली मैं जब मैं पढ़ रहा था तो मैं इसी, इसी इंसिडेंट के बारे में सोचा था कि risk is what you don't see. आपको चोट क्यों लगती है? क्योंकि आप उस चीज़ को एस्टिमेट नहीं कर पाए।
हम्म।
आपको कभी भी, आप जब कुछ भी आपके साथ गलत होता है, आप कितनी भी प्लानिंग कर लो, बट फिर भी क्या गलत हो सकता है? आंसर इज येस. क्यों? बिकॉज आपसे कोई ना कोई चीज़ ऐसी सरप्राइज की तरह आएगी। For example Covid, risk is what you don't see. हम में से कितने लोगों ने कोविड को एस्टिमेट कर लिया था अपनी प्लानिंग में?
हम्म।
किसी ने भी नहीं किया था। कितने लोगों ने 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस जो है उसको जो है वो फैक्टर इन कर लिया था अपनी इन्वेस्टिंग की जर्नी में? बिल्कुल भी नहीं, कोई भी नहीं कर पाया।
हम्म।
ऐसे बहुत सारे इवेंट्स हमारी लाइफ में हो रहे होते हैं, हम उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग भी करते हैं, लेकिन और कभी-कभी बहुत छोटे इवेंट्स भी हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप, आप अपने मकान की रजिस्ट्री कराने जा रहे हो और वहाँ पे हो सकता है एक छोटा सा डॉक्यूमेंट या कोई एक छोटा सा कोई भी चीज़ ऐसी, कोई व्यक्ति की प्रेजेंस नहीं है वहाँ पे या बैंक से कुछ नहीं हो पाया, आपने उसको कंसिडर नहीं किया होगा और वही हो जाएगा।
मैं आपको बहुत अच्छा एग्जाम्पल दे सकता हूँ। मेरे साथ, मेरे साथ आप बीती है risk is what you don't see वाला।
प्लीज़। हम्म, हम्म,
तो आई थिंक ये बात है आज से तीन चार महीने पहले की बात है। तो मैं पैसे कमा रहा था, ठीक है, और मेरे को पता था कि मैंने अपने डेंटिस्ट्री के अंदर एक डेढ़ लाख रुपए का वो कुछ फेज़ वन फेज़ टू होता है, and you know like dental procedure is very expensive typically and they are not covered by insurance, ठीक है, मेडिकल इंश्योरेंस में नहीं आते यूजली क्योंकि कॉस्मेटिक माना जाता है चाहे कितना भी वो हो।
हम्म, हम्म, right. हम्म,
तो मेरे को ये तो पता था कि मेरा आगे जाके एक एक्सपेंस आने वाला है कि एक डेढ़ लाख रुपए का पूरा ये ट्रीटमेंट के लिए फेज़ वन के लिए देना पड़ेगा, तो मैं प्रिपेयर्ड था उसके लिए, तो मैंने वो दे दिया। शायद मेरे सुनने में कमी रह गई या ऐसा हो गया कि मैंने सुना और मैं भूल गया।
हम्म,
जब फेज़ टू आया ना सर, तो उससे डबल पैसे देने थे,
हम्म,
अ, क्योंकि फेज़ वन था, अम, एक डिफरेंट तरह का, ये, ये मैंने पहन रखा है यहाँ पे, ये इसे नाइट क्या बोलते हैं इसको, अ, स्प्लिंट बोलते हैं, स्प्लिंट पहन रखा है, इसके पैसे थे।
हम्म, हम्म, हम्म,
इनविजिलाइन लगेगा वो मेरे को लगा था कि एक दो साल बाद शायद कभी होगा, नहीं होगा।
हम्म,
वो मैं उस ट्रीटमेंट में आई वेंट थ्रू और मेरी वो घड़ी आ गई इनविजिलाइन की, और मेरे को आके उन्होंने बोला तो आप दो मेरे को ये पैसे, दो ढाई लाख रुपए।
हम्म, हम्म, हम्म,
मैंने यहाँ देखा वहाँ देखा, मैंने कहा डिस्काउंट विस्काउंट कुछ एनालाइज करा, यार I didn't even realise कि फेज टू भी आएगा।
हम्म,
एंड आप सोचो ना कि आप आप प्लान कर रहे हो कि हाँ मेरा डेंटिस्ट वाला ट्रीटमेंट हो गया, अभी एक साल तक चलेगा, आप आप सडनली आपका वो ठीक हो जाता है and now you have to pay, without paying आपका ट्रीटमेंट बीच में रुक जाएगा। सर मैंने कैसे कैसे पैसे जुगाड़े मुझे पता है, मतलब I had to eventually ask at home because मैंने सोचा था कि सब कुछ री इन्वेस्ट करते हैं, वापस कंटेंट के अंदर लगाते हैं, क्या करना है, और आ गया वो, and I was not prepared.
हम्म,
और जो बहुत सारे लोग मिडिल क्लास लोगों को ताने मारते हैं सेविंग्स के, मेरे को तो बहुत फटका पड़ा उसका। जो पैसे कमाए थे तो सारे के सारे लग गए उसके अंदर, बैक टू स्क्वायर वन।
राइट। अब इससे फाइनेंशियल लेसन्स निकालने की अगर हम कोशिश करें जो मेरे माइंड में चल रहा था, A is emergency fund, risk is what you don't see.
हाँ।
तो अगर आप इवन ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आप अपने emergency fund को, liquidity needs को हमेशा हमेशा ओवर एस्टिमेट करके चलो, हमेशा थोड़ा सा ओवर एस्टिमेट करके चलो।
हम्म।
वाई? आपको लगता है यार मेरे लिए ना इमरजेंसी में दस लाख रुपए बहुत है, मैं बोलता हूँ पंद्रह लाख रखो अपने पास। Risk is what you don't see. पाँच लाख आपने उसके लिए रखने की कोशिश करी जिसको आप एस्टिमेट ही नहीं कर पा रहे किसी भी तरीके से।
हाँ।
और इससे एक और बहुत इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल लेसन जो हमें हमें मिलता है और जो मैं सबके पास तक पहुंचाना चाहूँगा, हम लोग सिप सिप बोलते रहते हैं ना, एस आई पी करो, एस आई पी करो। मैं आज उसको थोड़ा सा चेंज करता हूँ। पहले आप एच आई पी करो, फिर आप टी आई पी करो, फिर आप एस आई पी करो। H I P is health insurance, T I P is term insurance plan, और फिर आएगा आपका सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। एंड ये जो एच आई पी और आपके टी आई पी यानी कि हेल्थ इंश्योरेंस प्लान और आपका टर्म इंश्योरेंस प्लान है, this will reduce the risk which which you can not see, right. थोड़ा सा ये कॉन्ट्रा लग रहा होगा कि risk we can not see, yes we can not see the risk, but उसका तरीका यही है कि आप अपना कुशन आप अपने पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेके चलो, आप अपने पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा, जब भी आपको लगे ना कि ये गलत हो सकता है, उस गलत को थोड़ा सा एम्पलीफाई कर लो।
हम्म।
ऑब्वियसली मैं नेगेटिव होने को नहीं कह रहा हूँ, बट थोड़ा सा अगर एम्पलीफाई कर लोगे, और शायद साइकोलॉजी ऑफ मनी में भी यही कहा गया है कि अगर पैसा आपने कमा लिया तो उसको प्रिजर्व करने के लिए थोड़ा सा डर आपके मन में ज़रूर होना चाहिए, राइट।
हम्म।
और वो डर होता है तो आप थोड़ा सा अपनी liquidity needs को हल्का फुल्का ओवर एस्टिमेट भी करोगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन जब इमरजेंसी में ज़रूरत पड़ेगी तब आप उतना पैनिक नहीं करोगे, तब आपको इतनी मुसीबतें जो है नहीं झेलनी पड़ेंगी।
और आई थिंक बिजनेस के अंदर और एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर जो लोग बहुत कंजर्वेटिवली चुपचाप से पैसे बनाते हैं उनकी स्टोरीज बाहर नहीं आती। जो मेगा रिस्की एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, कई बार हार गए, कई बार जीत गए, उनको ज़्यादा वो किया जाता है बिकॉज वो अपनी नीड फॉर ड्रामा और इमोशनल क्या कहते हैं अप्स एंड डाउन्स को पैसे को ऐसे लगा लगा के वो फुल इन करते हैं।
राइट।
तो बेसिकली वो बहुत ज़्यादा रिस्क लेते हैं अपने पैसों के साथ, वो बिल्कुल भी प्रिपेयर नहीं होते और लक कई बार उनके काम में आ जाता है।
And again risk is what they don't see. For example मैं एडटेक इंडस्ट्री से आता हूँ, गौरव मुंजाल अनअकैडमी के सीईओ हैं,
हम्म।
उन्होंने ये खुद ही बोल दिया कि भैया मैंने ओवर एस्टिमेट कर लिया था ऑनलाइन क्लासेस को।
Risk is what they don't see. जब 2020 था तो कोविड का रिस्क किसी ने देखा नहीं था, बट कोविड जब आया तो लोगों को लगा अब तो भाई साहब ऑनलाइन क्लासेस में पूरा पैसा झोंक दो, एकदम कमाल का बिजनेस चलेगा, एकदम छा जाएंगे। और जैसे ही इंसानी फितरत फिर से सेम एज एवर, इंसान की आपस में मिलने जुलने की जो इच्छा है वो वापस आई, और अब देखो फेस टू फेस क्लासेस दोबारा चल रही हैं, ज़बरदस्त तरीके से चल रही हैं।
हम्म।
चाहे मैं उनके अगेंस्ट हूँ, मैं particularly face to face classes के अगेंस्ट हूँ because of you know productivity बहुत लॉस होती है उसके अंदर। बट पॉइंट इज़ कि आप ये देखो कि स्टार्टअप्स वाले लोग भी जो इतने बड़े बड़े फाइनेंशियल मॉडल बना के बैठे होते हैं, इनके पास इतना बड़ा बड़ा थिंक टैंक होता है, still they can not see the entire picture.
Model से याद आया, बहुत परफेक्ट कोट्स है मेरे सामने। Um, बहुत सारे लोग इकोनॉमिक मॉडल्स बनाते हैं, फाइनेंशियल मॉडलिंग करते हैं। मॉर्गन हाउसेल कहते हैं after booms come busts is about as close to economic law as it gets. Number one. Number two, जो आप बोल रहे हो ना कि हम ओवर एस्टिमेट कर लेते हैं या प्रिडिक्ट कर लेते हैं। In October 1929, the peak of history's craziest stock bubble and the eve of the Great Depression, economist Irving Fisher, एक economist कह रहा है, famously told an audience that stock prices have reached what looks like a permanently high plateau.
And then we all know कि उसके बाद ग्रेट डिप्रेशन जिसे बोलते हैं,
पर सर अकड़ देखो बंदे की कि ये अब ये प्लेटो रहेंगे।
राइट। और उस समय यूएस में, हम यूएस की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बुक के अंदर लिखी हुई है, उस समय यूएस में जब प्रॉब्लम्स गिनाई जा रही थी कि देश की क्या प्रॉब्लम्स हैं, तो अनएम्प्लॉयमेंट अठारहवें नंबर पे थी, राइट।
हम्म
अनएम्प्लॉयमेंट उस केस में अठारहवें नंबर पे आई थी, और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो ग्रेट डिप्रेशन में हुई थी वो अनएम्प्लॉयमेंट की ही हुई थी। Again, risk is what you don't see.
Right. But that's so surprising because it says, I, I can promise you that, that this will be the case going forward. The biggest risk and the most important news story of the next 10 years will be something nobody is talking about today.
Exactly.
आपको पता भी नहीं चलेगा कहाँ से कुछ एक ऐसी विपदा आएगी। एक पिक्चर आई थी कंटेजियन के नाम से, जिसके अंदर ना बहुत पहले आई थी, जिसके अंदर बताया गया था कि एक कोविड जैसा जानलेवा वायरस दुनिया में आएगा। मेरे पापा मेरे को दिखा रहे थे रिसेंट कि ये पिक्चर आई थी जब हम कोविड में बैठे हुए थे, तो हम मूवी उन्होंने नेटफ्लिक्स पे लगा दी।
Hmm hmm
One picture out of the 500 1000 pictures जो हर हर साल बनती हैं, राइट?
hmm
एंड I am sure कि अगर आप दो हज़ार आठ की, दो हज़ार नौ की, दो हज़ार दस की पिक्चरें देखोगे दो हज़ार बीस या इक्कीस या बाईस तेईस प्रेडिक्ट करने के लिए, उनके अंदर मेन जो मुद्दे होते हैं कि मशीन्स टेक ओवर कर लेंगे ह्यूमैनिटी को, ठीक है, ये सेंट्रल होता है, ठीक है, मशीन्स टेक ओवर कर लेंगे ह्यूमैनिटी को या लॉलेस सोसाइटीज़ बन जाएंगी।
hmm
किसी ने सोचा था कि एक, एक अदृश्य सा वायरस आएगा और दुनिया को सबको स्टैंड स्टिल पर डाल देगा।
राइट. तो ऐसे ही जब हम आज हम कितनी बातें कर लें कि यू नो इंडिया में क्या प्रॉब्लम्स हैं क्या प्रॉब्लम्स नहीं है, बट ऐसी भी कोई प्रॉब्लम होगी जो हमें हम फोर्स ही नहीं कर पा रहे हैं। हो सकता है वो एनवायरमेंटल प्रॉब्लम हो, हम लोग पॉल्यूशन को लेकर परेशान हो रहे हैं और उधर से कोई और एनवायरमेंटल प्रॉब्लम या कोई और बड़ी प्रॉब्लम जो है वो आए जिसके बारे में हमने कभी सोचा भी नहीं होगा।
हम्म, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है डिस्पाइट द आप बहुत कंजर्वेटिवली फाइनेंशियल डिसीजन लेते हो और आप बात भी करते हो, क्या फिर भी कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि completely risk has taken you by surprise financially अगर बात करें तो?
बिल्कुल हुआ है। मेरी एक दो कमर्शियल रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट है फरीदाबाद में, तो risk is what you don't see.
हम्म
उस समय हमें कभी नहीं सोचा था कि यार ये इस तरीके से ये वाला ग्रुप जो है वो फ्लॉप हो सकता है, या इस वाले ग्रुप के जो चीफ होंगे उसको पुलिस पकड़ के ले जाएगी किसी केस के अंदर, या इस वाले, इस वाली जगह को जो प्राइम लोकेशन है जहाँ से आपको मेट्रो स्टेशन दिख रहा होता है, राइट, मतलब आप ऐसी जगहों पे बोर्ड लगाने के भी पैसे देते हो, उस जगह पे आपकी प्रॉपर्टी जो है वो बेकार हो जाएगी।
हम्म हम्म हम्म
तो risk is what you don't see, नहीं पता था, नहीं दिखा था उस समय।
हम्म हाँ वैसे that is true because real estate usually has a very clear promise कि प्राइम लोकेशन में बन रही है, अगला एयरपोर्ट इसके बगल में बनेगा, और आपको पता लगता है कि किसी दस पंद्रह लेबर की डेथ हो गई तो सरकार ने पूरे प्रोजेक्ट पर स्टे लगा लिया है।
राइट, हम्म, बैन करा दिया, यस,
ठीक है, so so let's move on from here, okay, and it अब हमने रिस्क भी फेयरली असेस्ड, ठीक है, but let's talk about how to prepare for risk, ठीक है।
हम्म, हम्म,
उससे पहले ये सेज कि अब ये रिस्क आ रहा है, इनेविटेबल है, कल को ऐसा हो जाए एकदम पे कहीं हाथ गाड़ी में टकरा जाए, हाथ चला जाए मेरा और मेरे को पता भी ना हो, और मैं सोच रहा हूँ कि यार पैसे लीक हो रहे हैं बहुत ज़्यादा, क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी के बिल कम करने के लिए, मैं ये सोचता हुआ जा रहा हूँ गाड़ी के अंदर और मैंने हाथ बाहर निकाल रखा है और हाथ ही चला जाए, मेरी पूरी लाइफ बदल जाएगी, जैसे उसके स्कीयर दोस्त का हुआ किताब में।
हम्म, राइट, राइट, हम्म, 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 Right,
So he says one way, one think of risk the way the state of California thinks of earthquakes. It knows a major earthquake will happen, but it has no idea when, where, or of what magnitude.
hmm, hmm, Hmm,
Emergency crews are prepared despite no specific forecast.
Hmm,
Buildings are designed to withstand earthquakes that may not occur for a century or more. Nassim Taleb says, invest in preparedness, not in prediction.
Right. I think इससे बढ़िया चीज़ जो है आज के podcast में आपको सुनने को नहीं मिलेगी।
This is the heart of it.
इसको आप अपना लो, इसको अपना लो कि प्रिडिक्शन छोड़ो और प्रिपेयर्डनेस के अंदर इन्वेस्ट करो।
बंद कर दो, अब बंद कर दो।
हम लोग क्या करते हैं एक्चुअली प्रिडिक्शन में भी ना एक थ्रिल मिलता है लोगों को, जैसे 2024 का इलेक्शन कौन जीतेगा, तो ये मुद्दा छिड़ जाए ना, लोग एग्रेसिव हो जाते हैं क्योंकि वो थ्रिल आता है, वो हार्मोनल चेंजेस होने लग जाते हैं बंदों के अंदर कि अब, अब आएगा मजा, अब होगी debate.
हम्म। It makes you feel godly ना, कि आपको फ्यूचर के अंदर आपको जैसे देख सकते हो जो बाकी साधारण व्यक्ति नहीं देख सकते।
यस, यस। और मज़े की बात यह है कि प्रिडिक्शन कोई भी किसी भी तरीके से हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी से कर ही नहीं सकता, कोई भी नहीं कर सकता। हाँ, आपको प्रिडिक्शन छोड़ के प्रिपरेशन पे ध्यान देना चाहिए। मुझे नहीं पता कि मैं वो हाथ वाले एग्जाम्पल में किस तरह की प्रिपरेशन बता सकता हूँ, राइट, बट मैं फाइनेंस के केस में ज़रूर बता सकता हूँ। तो ये जो हमारे अभी हमने ये H I P, T I P और एस आई पी की बात करी, ये है प्रिपेयर, प्रिपरेशन के अंदर इन्वेस्ट करना।
हम्म।
प्रिडिक्शन क्या होती है, मैंने बहुत लोगों को देखा है, वो एक तो ना चौधरी बनने की सबको आदत होती है हमारे यहाँ पे, खासकर stock market में जो आ जाते हैं।
हम्म। तभी चौधरी इतना पॉपुलर लास्ट नेम है।
<laughs> ट्विटर पे लिख दिया B S, Bombay stock exchange one lakh by end of two thousand twenty three, मतलब अपना ये Sensex one lakh by end of two thousand twenty three.
हम्म।
तो ये प्रिडिक्शन है। इन्वेस्ट क्या करा होगा उन्होंने? कुछ नहीं, एक्शन क्या लोगे, प्रिपेयर्डनेस कैसी होगी, कुछ नहीं। मैं पर्टिकुलरली अगर मैं अगेन मैं अपनी बात कर सकता हूँ, so I keep on preparing myself कि अगर वर्स्ट फाइनेंशियल सिनेरियो कभी मेरे साथ हो गया तो मैं उसको कैसे झेलने वाला हूँ, मैं उसको कैसे जो है वो टेक केयर करने वाला हूँ, मैं कैसे कहाँ से फंड्स अरेंज करने वाला हूँ, मैं किस तरीके से अपने और अपने परिवार को जो है वो सुरक्षित रखने वाला हूँ उस केस में, रादर देन प्रिडिक्टिंग कि ऑनेस्टली Vinamre, मैंने आज तक ना कभी ये नहीं सोचा कि stock market कितनी ऊपर जाएगी, क्योंकि सच बताऊँ पता ही नहीं है किसी को भी, और जो भी ये बातें कर रहा है वो बेवकूफ़ बना रहा है आपको, अपना भी टाइम वेस्ट कर रहा है और आपका भी टाइम वेस्ट कर रहा है, राइट।
हम्म। हम्म।
मैंने हमेशा ये सोचा है कि मेरे पास कहाँ कहाँ मैं ऐसे फंड्स रख सकता हूँ जो एक सेक्शन मेरे फंड्स का मेरी वेल्थ को ग्रो करे, एक सेक्शन मेरे फंड का मुझे सेफ्टी फील कराए कि कल को कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है तो मेरे पास ये फंड्स होंगे जिनको निकाल के मैं यूज़ कर सकता हूँ और अपने एटलीस्ट उस फाइनेंशियल उस क्राइसिस में जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है मैं उसकी टेक केयर कर सकता हूँ।
हम्म।
अब मैं आपके भी एग्जाम्पल पे आता हूँ, जो आपने घटना बताई कि मेरा तो जी हैंड ही जो है वो एक गाड़ी ले गई।
सर हाँ।
अब उस केस में भी अगर मैं फाइनेंशियली बात करूँ, देखो आपके किसी के भी बॉडी के किसी पार्ट के लॉस को हम लोग फाइनेंशियली कभी कॉम्पनसेट नहीं कर सकते, बट अगर अगेन अगर आप इमरजेंसीज के लिए प्रिपेयर्ड थे, अगर आपने सेविंग्स कर रखी है, इन्वेस्टमेंट कर रखी है, आपके पास एक फंड तैयार है, तो फिर भी आप एक कंपैरेटिवली एक कंफर्टेबल लाइफ जो है वो जी पाओगे उससे, उस व्यक्ति से जिसकी कोई प्रिपेयर्डनेस ही नहीं थी, जिसके पास कुछ पैसे ही नहीं थे, जिसके पास कोई ऑल्टरनेटिव ही नहीं था।
हम्म। हम्म। अब इसी इसी से आते हैं, जैसे कि अ, मैं अज्यूम करता हूँ कि इस podcast को देखने सुनने वाले लोग जनरली मतलब तेरह साल की एज से पैंसठ साल तक होते हैं और वो एक्सट्रीम एंड्स है।
हम्म, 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 हम्म,
मेजोरिटी हमारे लोग फॉल करते हैं अठारह से पैंतालीस के बीच में, ठीक है, बड़ा वो है।
हम्म,
आप पैंतालीस के नज़दीक हो, मैं अट्ठारह के नज़दीक हूँ, एज इन लाइक ना मैं अठारह का हूँ ना आप पैंतालीस के हो, लेकिन आप अपने थर्टीज़ में, मैं अपने लेट ट्वेंटीज़ के अंदर हूँ।
हम्म, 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 राइट,
तो आ, मैंने मेरा शायद माइंडसेट या मेरे जैसे लोगों का इतना माइंडसेट नहीं होगा जहाँ पे उन्होंने इतनी वेल्थ अक्यूमुलेट करी है कि वो फ्यूचर प्रिपेयर्डनेस के बारे में सोच सकते हैं।
हम्म, हम्म,
मतलब अगर उनका आप पैराडाइम देखो मेजोरिटी लोगों का कि ये एक्टिव इनकम ही है, एक्सपेंसेस इतने सारे हो जाते हैं कि अभी फिगर आउट ही कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो ज़्यादा कुछ बचता नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब इसके अंदर मेरी प्रिपेयर्डनेस क्या रहेगी सर?
हम्म, हम्म। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। और मुझे ना क्रिटिसिज्म भी बहुत मिलता है कि मैं बोलता हूँ कि यार एक पच्चीस तीस हज़ार रुपये कमाने वाला व्यक्ति भी वेल्थ क्रिएट कर सकता है। लोग बहुत बोलते हैं कैसे कर सकता है, उसको तो बेचारे के पैसे नहीं बचते होंगे। ऑनेस्टली बैठ के अगर देखें तो क्या कुछ भी पैसे नहीं बचते होंगे? मैं तो नहीं मानता, और मैं क्यों नहीं मानता मैं प्रैक्टिकली ये बता सकता हूँ। हमारे ऑफिस में एक तिवारी जी काम करते हैं, हमारे ऑफिस के सारे मिसलेनियस चीज़ें वो देखते हैं, उनका भी म्यूचुअल फंड का पोर्टफोलियो है, और मैं मजाक नहीं कर रहा, उनको मैंने मोटिवेट कर करके, उनको समझा समझा के उनसे जो है मैंने इन्वेस्ट करवाना शुरू करवाया।
हम्म।
और ज़्यादा बड़ा नहीं है, उनकी परमिशन नहीं है मेरे पास, नहीं तो मैं डिस्क्लोज भी कर देता, ज़्यादा बड़ा नहीं बट फिर भी वो रेगुलरली इन्वेस्ट कर रहे हैं, चाहे चाहे फाइव फिगर्स में भी पहुंचने वाला है, अभी पहुंचने वाला है, चाहे वो हज़ार रुपये करते हैं चाहे दो हज़ार रुपये करते हैं, लेकिन वो करते हैं।
फाइव फिगर्स में होगा। हाँ।
उनकी डॉटर पैदा हुई, मैंने उनका सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम जो है वो खुलवाया बोल बोल के कि ये ज़रूरी है। तो पॉइंट ये है कि आपको ना कहीं ना कहीं ये अवेयरनेस होनी चाहिए कि भाई देखो, आ- आज आप कमा रहे हो ना पच्चीस हज़ार रुपये, क्या कल भी पच्चीस ही कमाते रहोगे, उसके बाद भी पच्चीस ही कमाते रहोगे? और आपको vinamre एक सिंपल थॉट में देता हूँ हर किसी को, आपके पच्चीस हज़ार रुपये महीने की सैलरी कमाते हुए आप जो पैसा अपने करियर के स्टार्टिंग में इन्वेस्ट कर रहे हो, वो पैसे की वैल्यू सबसे ज़्यादा बनने वाली है करियर के एंड में।
हम्म।
क्यों? compounding. लोग बाग ये समझते नहीं, लोग बाग सोचते हैं जब मैं ज़्यादा कमाऊंगा तब मैं इन्वेस्ट करूंगा। आप अगर कम कमा के कम भी इन्वेस्ट कर रहे हो लेकिन उसे समय दे रहे हो ग्रो करने के लिए, वो बहुत एनॉर्मस वेल्थ क्रिएट करता है वही पैसा।
बट आप एक बात बताओ, जब सेविंग्स की बात करते हैं तो do you think we should have savings in cash in a bank और सेविंग्स इन स्टॉक्स और SIPs? What is better?
Okay, ये बड़ा आ, मैं बोलूँगा कि नादान क्वेश्चन है, ये नादान क्वेश्चन है, बट अच्छा हुआ आपने पूछा क्योंकि बहुत लोगों के मन में रहता है और इसे, इस फिलॉसफी को अपनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको ये देखना है स्टॉक्स में, इक्विटीज़ में अगर मैं बात करता हूँ, आप तभी पैसा डालें जब आपका जो टाइम होराइजन है वो मिनिमम पाँच साल का है। ये भी मैं जनता को ध्यान में रखते हुए बोल रहा हूँ, मेरा मिनिमम टाइम होराइजन अगर सात साल का है मैं तभी पैसा डालूंगा, otherwise I will keep it liquid.
हम्म।
When I say I will keep it liquid, I have some options. For example, मैं उसे सेविंग्स बैंक अकाउंट में पड़ा रहने दूंगा अगर मुझे अगले दो तीन महीने में ही चाहिए, राइट?
हम्म।
क्योंकि वहाँ भी मुझे तीन चार परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा, एफडी में भी दो तीन महीने में इतना इंटरेस्ट मिलेगा। अगर मुझे और थोड़ा लंबा पीरियड है मेरे पास, एक दो साल का है, तो मैं ईदर एफडीज और लिक्विड फंड्स आते हैं, डेट फंड्स आते हैं, मैं उनके अंदर डालूंगा। इक्विटी में कभी भी अपने शॉर्ट टर्म रिक्वायर्ड मनी को मत डालिए। क्यों? इसका मैं आपको लॉजिक भी देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, आज आपने देखा आज मार्केट इक्कीस हज़ार पहुँचने वाली है, आपके पास पैसा पड़ा था, आपको छः महीने बाद उसकी ज़रूरत है, आपको दिख रहा है छः महीने बाद आपको उसकी ज़रूरत है, आपने उठा के उसे stock market में डाल दिया। अब दो तीन चीज़ें हो सकती हैं। नंबर वन, stock market इक्कीस हज़ार से पच्चीस हज़ार पहुँच गई। अब आप बनोगे भाई साहब, देख तेरे भाई ने पैसे लगाए थे और वो देख कितनी जल्दी जो है वो कितना बड़े रिटर्न देगा।
हम्म। वो stock market का रैंडमनेस नहीं है, वो आपकी पर्सनल ईगोइस्टिक जीत है।
यस यस, नहीं मैं बल्कि ऐसे बोलो कि स्टॉक मार्केट्स की दया थी वो, लेकिन आप उसे अपनी ईगोइस्टिक जीत में जो है वो ऐसा सोच रहे हो, राइट?
हाँ।
तो आ, अब क्या होगा, मान लो stock market पच्चीस हज़ार चली गई, आप बहुत खुश हो जाओगे कि देख यार मैंने छः महीने में इतना ज़बरदस्त जो है वो रिटर्न निकाल लिया। बट वो एक आउटकम है, वो भी अगेन प्रिडिक्शन है वो, राइट? ये भी हो सकता है कि stock market बिल्कुल ही मूव ना करे और ये भी हो सकता है कि वो नेगेटिव डायरेक्शन में मूव कर जाए। आपको छः महीने बाद दो लाख चाहिए थे, अब आपको मिल सिर्फ डेढ़ लाख ही रहे हैं, मिल सिर्फ एक लाख सत्तर हज़ार रुपये ही रहे हैं, राइट? और ये भी हो सकता है कि दो के दो ही मिले, ये भी हो सकता है कि दो के ढाई मिले। बट क्या आप इस दो लाख से चांस लेना चाहोगे? मेरे हिसाब से इस दो लाख से चांस नहीं लेना चाहिए।
हम्म।
अप्रोप्रिएट बिहेवियर क्या होगा इस सिचुएशन में? अगर आपको छः महीने बाद पैसे चाहिए, प्लीज़ अपने इस पैसे को आप बैंक एफडी में, सेविंग्स में रख के रखिए, वो सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट है।
हम्म।
घर पे रखना तो मैं ऑब्वियसली नहीं किसी को भी सजेस्ट करूंगा, कुछ दो तीन चार परसेंट वहाँ पे इंटरेस्ट मिलता रहे। एक चीज़ जो और नहीं करनी है, क्यों मैं आपको एक, एक इसके पीछे एक बड़ा सही थॉट प्रोसेस बताता हूँ, ये बात चली है तो। Why people take risk with their money जब उन्हें पता होता है कि भाई यहाँ तो पैसे खो सकते हैं। फ्यूचर ऑप्शंस में लोग बाग क्यों जाते हैं? क्योंकि उनका कॉर्पस छोटा होता है। आप समझना इस बात को। आपके पास एक लाख रुपए, आप उस एक लाख के दो लाख बना के खुश हो गए ही नहीं, मुझसे लिखवा लो। आप उस एक लाख के एक करोड़ बना के खुश होंगे। ये मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? एक लाख के दो लाख बन गए, वो दो लाख आपके लिए कोई सब्सटैंशियल वैल्यू रखते ही नहीं है। दो लाख किसी के लिए भी सब्सटैंशियल वैल्यू नहीं रखते आज की डेट में। एक सब्सटैंशियल वैल्यू की अगर मैं बात करूँ, आप खुश हो जाओगे, लेकिन फिर आप पता है क्या ट्राई करोगे, अब दो के चार कैसे बनाने हैं, फिर आप बोलोगे चार के आठ कैसे बनाने हैं।
हम्म।
तो जब तक आप कुछ सब्सटैंशियल नहीं बना लोगे ना, तब तक आप ये कोशिश करते रहोगे, और उसमें जीत हमेशा स्टॉक मार्केट की होगी, आप हारोगे।
जैसे in the end the casino wins, in the end the stock market wins, and in the end your greed loses.
yes yes, हाँ। और अब क्या होगा, लेकिन जिस व्यक्ति का कॉर्पस बड़ा है ना, जिसके पास एक करोड़ है, आप इसको मैथमेटिकली देखना, एक लाख से एक करोड़ बनाना है, कितना गुना? सौ गुना चाहिए हमें, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करना पड़ेगा।
इम्पॉसिबल है सर।
लेकिन एक करोड़ से दो करोड़ बनाना पता है कितना गुना चाहिए? सिर्फ दो गुना।
हम्म।
तो ये, हाँ, ये जो थॉट प्रोसेस है ना, अब यहाँ पे प्लीज़ इसको कोई भी इस तरीके से ना समझे कि स्टॉक मार्केट में बड़े पैसे से ही पैसा बनाया जा सकता है।
आई सी।
नहीं, बड़ा पैसा करने अभी ना एक कला है। आप पच्चीस हज़ार रुपये कमाते हो, आप भी बड़ा पैसा लगा सकते हो। कैसे? एस आई पी के थ्रू, इंस्टॉलमेंट्स में। ये मत सोचो कि मैं एक साथ पैसा लगाऊंगा बहुत सारा, एक साथ पैसा। लोग बाग क्या करते हैं मैं आपको बताता हूँ, जो लोग बाग मेरा बहुत फेमस वर्ड है, बार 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 कमेंट में आता।
मैं बोलने वाला था, लोग क्या बोल रहे हो।
हाँ, तो वो कमेंट में मैं फीडबैक देखते रहता हूँ।
हाँ।
तो क्या करते हैं लोग बाग, मैं आपको बताता हूँ। वो सोचते हैं कि मैं पहले ट्रेड करूंगा, उससे पैसा बना लूंगा, उसको इन्वेस्ट करूंगा, and ninety percent of the traders loses.
हम्म। वैसे इंसान की फितरत भी क्या है कि घर में बैठे बैठे हर कोई आदमी सोचता है, जैसे सपने देखता है ऐसे अपने, ये एक लाख के दो हो गए, दो के चार हो गए, चार के चालीस, फिर वो बंगला, फिर वो ये, फिर वो, this is the sum of Bollywood movies.
Right.
No, no Bollywood movie can be done on the fact कि ये एक इंसान था, इसने बड़ी मेहनत करके एक्टिव इनकम से एक लाख रुपए कमाए, पिक्चर के एंड तक उसने पाँच लाख कर लिए। ये अच्छी पिक्चर ही नहीं है,
वो वो हीरो ही नहीं बना ना फिर।
वो हीरो ही नहीं है।
हाँ,
उसको, उसको पॉपुलर कल्चर में कोई भी सेलिब्रेट नहीं करा, करेगा। भला हो तीन चार Warren Buffet और ये इन जैसे लोगों का जो boring and predictable but ultimately successful लोगों को दिखा रहे हैं।
राइट।
तो सबकी ऐसी जर्नी है। उन्होंने गोल्ड रश में जाके, जो कैलिफोर्निया में गोल्ड रश हो रहा था, इन्होंने सिलिकॉन वैली के बूम में कमा लिए। मतलब we have, we just have really bad examples of people making fortunes out of nothing, and we assume that everyone has the time, the resources, the opportunity, the luck and the right people to make it happen.
हम्म
कितनों के साथ होता है ऐसा? कितनों के साथ? किसी के साथ भी नहीं होता। एक दो लोग कर पाते हैं ऐसा।
राइट।
सैम ऑल्टमैन बहुत टाइम से लगा हुआ था अपने अलग ही एआई के अंदर, है ना।
हम्म। हम्म।
इलोन मस्क बहुत टाइम से लगा हुआ था। तो इन लोगों को देख के कि यार हाँ, इसने भी बिल्कुल दस हज़ार डॉलर से स्टार्ट करा था, आज देखो बिलियनियर है, मैं भी ऐसे ही कर सकता हूँ।
लोग बाकी बात एक्सेप्ट नहीं कर पाते कि हर कोई बिलियनर नहीं बनेगा।
अपनी लाइफ अगली लाइफ टाइम में भी नहीं बनेगा और ना उसके बच्चे बनेंगे कभी।
राइट। राइट। और मुझे लगता है कि ये सब चीज़ें, these things leads to a very bad quality life. आप हमेशा परेशान ही रहोगे, आप हमेशा जो है एक चक्र में ही घूमते रहोगे, आप कभी भी सेटिस्फाइड फील नहीं करोगे, कभी भी आप सेट, कभी भी आप ऐसा फील नहीं करोगे ओके यार हो गया। आपका गोल पोस्ट जो है ना वो शिफ्ट होता रहता है। और ये गोल पोस्ट, मैं देखो इसको ना हमें बहुत, मतलब ये बड़ा सेंसिटिव इशू है, कोई ऐसे ना समझे कि हम प्रोग्रेस के अगेंस्ट हैं।
हम्म।
हम प्रोग्रेस के अगेंस्ट नहीं है, but progress at what cost ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म।
लाइफ एट व्हाट कॉस्ट ये बहुत ज़्यादा देखना ज़रूरी है। आप पैसा कमा इसलिए रहे हो ना, अभी हम जो पहले भी बातचीत कर रहे थे, हम आपके बिजनेस मॉडल के बारे में बातचीत कर रहे थे, हम लोग पैसे इसलिए कमा रहे हैं ताकि हम टाइम को खरीद सकें।
हम्म।
The best thing money can buy is time. और अगर वो ही नहीं है हमारे पास पैसा होने के बाद भी, तो क्या है फिर? तो फिर पैसे का कोई फ़ायदा ही नहीं है।
करेक्ट। फिर तो कोई, it's very bad to see a hustler at 59 who is not a hustler by choice but a hustler hustler by force.
Right, exactly, right, right, hustler by E M Is, है ना।
हम्म, हम्म। वो अच्छा नहीं लगता ना वो, आप जब स्टीरियोटाइप देखते हो एक, एक अल्ट्रा सक्सेसफुल इंसान जो, या फिर एक कन्वेंशनली सक्सेसफुल इंसान जो अपने मिडिल एज में आ चुका है और उसके परिवार उससे दुखी है क्योंकि उसके पास वक्त नहीं होता, और वो परिवार से दुखी है क्योंकि उनके खर्चे उठाने के लिए वो तरह तरह के, मतलब इंसान की ज़िंदगी जो एक मेल पिक्चरों में दिखाते हैं ना, ईएमआई है ना, लोन, बच्चों की स्कूल की फीस, ये ये वो आदमी की ज़िंदगी बन जाती है। Like bills can become your life.
right, right. और मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ा तबका है हिंदुस्तान में जो ये लाइफ जी रहा है। बहुत बड़ा, मैं बोलूँगा एक, एक परसेंटेज होगी जो ये लाइफ जी रही है कि ई एम आईज़ की लाइफ जी रही है। और इसमें मैं बताऊँ, अगर मैं अपने माता-पिता की बात करूँ तो उस समय जो कंजर्वेटिज्म था ना, उन्होंने उस कंजर्वेटिज्म ने हमारे माता-पिता को या हमारे माता-पिता के समय पे जो लोग थे उनको बचाया। तब इस तरह के लोग बहुत कम थे जो लोन्स पे ज़िंदगी जी रहे हैं। अब इस तरह के लोग बहुत हैं जो सिर्फ लोन्स पे ही ज़िंदगी जी रहे हैं।
हम्म।
तो ये चीज़ मतलब हम ना, मुझे हमेशा से लगता है, जैसे हम last time rich dad poor dad पे बात कर रहे थे, हम लोग एजुकेशन को बैश करते रहते हैं कि ये वो फलाना ढिमाका। ऐसे हम कभी-कभी ना अपने घर वालों को भी गलती बैश करते रहते हैं कि जी आप ओल्ड स्कूल हो, आप ये हो, आप वो हो, आप फलाना हो, आप ढिमकाना हो। मेरा ये कहना है कि अगर वो ओल्ड स्कूल है भी, मैं तो हर चीज़ में पता है मैं क्या सोचता हूँ कि लड़ना क्यों है, उनसे भी कुछ तो सीखा जा सकता है, उनसे सेविंग की हैबिट सीखी जा सकती है, उनसे how to live below your means सीखा जा सकता है, जो आज की जनरेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म। लॉन्ग टर्म प्लानिंग, इसकी सेम पैसा हमारे को पाँच छः साल के बाद भी कैसे मिलेगा।
एग्जैक्टली राइट।
हाँ।
तो वो सीख, किसान विकास पत्र खरीदते थे यार वो लोग, जिसमें सात साल बाद कुछ मिलना होता था, सात साल और वो बीत जाते थे, वो कहते थे पता भी नहीं चला सात साल कहाँ गए।
हम्म।
यहाँ आज पैसा लगाया ना तो सात मिनट बाद देखने लग जाते हैं कि भाई साहब कुछ मिला है कि नहीं मिला है। तो ये चीज़ हमें अपने जो माता पिता हैं, एटलीस्ट जो मेरे जनरेशन वाले लोग हैं, जैसे I I was born in 1986, तो मेरे मम्मी पापा तो बहुत कंजर्वेटिव थे कि भाई पैसा बचाना है, सेव करना है, एफ डीज़ करानी है, आर डीज़ करानी है, और पैसे को फिजूल खर्ची नहीं करनी जिसे हम बोलते हैं, वो सब नहीं करनी है।
हाँ। हाँ।
तो ये चीज़ें हम अपने घर वालों से सीख सकते हैं बड़े आराम से। और मुझे लगता है कि उस समय भी लोग बाग ऐसे होंगे जो you know जो फाइनेंशियली ब्रोक हो जाते थे या जो लोन ले लेते थे, लेकिन उस समय वो लोग कम थे। उस समय ऐसे लोग ज़्यादा थे जो अपने मीन से नीचे जीते थे, जो पैसे को सेव करना चाहते थे, पैसे को इन्वेस्ट करना शायद नहीं जानते होंगे, क्योंकि उस समय स्केप्टिसिज्म बहुत पीक पे होता था, राइट।
हम्म।
डॉक्यूमेंटेशन बहुत थी, डॉक्यूमेंटेशन बहुत थी, फ्रॉड्स बहुत थे, कैश बहुत था।
और फ्रिक्शन भी बहुत ज़्यादा थी ना।
आजकल थोड़ा ऑनलाइन होने से थोड़ी और स्टेबिलिटी आती है, लेकिन फिर भी वो लोग सेव करना जानते थे।
हम्म।
उन्होंने उधार भी लिया तो वो चुकाया भी टाइम पे, और उधार लिया भी तो कंस्ट्रक्टिव पर्पसेस के लिए, कोई घर लेना है, कोई बड़ा एसेट क्रिएट करना है, रादर देन आईफोन की ईएमआई नहीं बनवाई उन्होंने, उन्होंने घर के लिए या कोई और बड़ी चीज़ के लिए गाड़ी ली तो सेकंड हैंड ली। मैं तो अपनी बात बता सकता हूँ, मेरे फादर ने पहली गाड़ी सेकंड हैंड ली थी।
हम्म। या जो भी एसेट्स मिले किसी को अगर तब दहेज बताती उसमें मिल गए।
हाँ।
<laughs> तो लाइक ऑनेस्टली और कब खरीदते हैं?
राइट राइट राइट। तो वो उस समय शोशेबाजी भी कम थी, और आजकल तो शोशेबाजी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है।
हाँ।
मैं तो यूट्यूब पे कभी-कभी मैं ऐसे देखता हूँ,
देखा आपने इक्कीस लाख का भात दिया किसी ने?
मैं, मैंने, मैंने नहीं देखा।
एक एक वीडियो आई है जिसके अंदर
अच्छा, वो नोट जो लटक रहे हैं ऐसे, वो नीचे तक जा रहे हैं।
नहीं नहीं वो तो अलग है, वो तो सबसे महंगी नोटों की माला है। <laughs> ये तो ये तो अलग वीडियोस है।
अच्छा, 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 अच्छा।
अम, नहीं, एक जगह पे कोई मामा आते हैं किसी के, तो वो अपने भांजे, मामा देते हैं ना भात, तो शायद लड़, लड़की के लिए भांजे के लिए, मेरे को मैं भूल रहा हूँ एग्जैक्टली कॉन्टेक्स्ट क्या है वीडियो का।
हम्म, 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 हम्म,
इक्कीस लाख का भात और एक बुलेरो गाड़ी वो गिनवा रहे थे, और वो वीडियो इतनी शॉकिंग है, उसमें मिलियंस ऑफ व्यूज हैं कि इक्कीस लाख कैश बहुत टाइम के बाद से इंडियन कॉन्शियस में आए हैं, you know.
हम्म, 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 राइट।
But surprising बात यह है जो आप बोल रहे थे सेविंग्स के ऊपर, अगर किसी के घर में पैसे होते थे तो लोगों में डर रहता था ये कि हमारी ज़िंदगी की जमा पूंजी है।
हम्म, हम्म,
आज के टाइम में बहुत कम ऐसे लोग होंगे जिनके घर में पैसे होंगे, उनका बैंक अकाउंट खोल लो, उनके बैंक अकाउंट में भी पैसे नहीं होंगे, मतलब, और वो जी ऐसे रहे होंगे, बेस्ट गाड़ी, बेस्ट घर, best coffee, best lifestyle, just barely making it.
हम्म, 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 Right. तो वो हम सर्कल बैक करते हैं साइकोलॉजी ऑफ मनी पे। Wealth is what you don't see.
Hmm.
वो वहाँ पे बोला था wealth you wealth is what you don't see. मेरी असली वेल्थ क्या है? जो बीएमडब्ल्यू आपको नहीं दिख रही है, मेरी असली वेल्थ क्या है जो रोलेक्स आपको नहीं दिख रही है मेरे पास, राइट, वो है मेरी असली वेल्थ। सो मैं इसको यूट्यूब के कॉन्टेक्स्ट में बोलूँ, आजकल आप एक ट्रेंड देखना, जितने भी लाइफस्टाइल व्लॉगर्स हैं they all are buying cars, और कार्स भी ऐसी वैसी नहीं जो करोड़ों रुपए की गाड़ी आती है जो इंडिया में नहीं मिलती है, उसे इम्पोर्ट करा रहे हैं, चाहे सेकेंड हैंड खरीद रहे हैं, चाहे कोलैब करके खरीद रहे हैं, किसी भी तरीके से बस वो ये दिखाना चाह रहे हैं।
या
और ऐसे दिखाते हैं कि this car was my mom's dream, this car was my dad's dream, और मैं I respect your feelings about your mom and dad, but I am sure ये आपके मम्मी पापा का ड्रीम नहीं था। प्लीज़ ये कहना बंद करो और कोई ऑफेंड ना हो इस बात से भाई, और ऑफेंड वही होगा जो गलती कर रहा होगा।
हम्म। नहीं नहीं, किसी, हाँ, किसी टीयर थ्री शहर के अंदर किसी मम्मी का सपना ये नहीं होगा कि बेटा मेरा मेरे को बुगाटी वेरॉन दिलाओ, क्योंकि मैं सत्तावन साल की और मेरे पैरों का आर्थराइटिस बिल्कुल चाहता है कि मैं इस गाड़ी में साइड में बैठ के इतनी छोटी जी फोर्स के अंदर जहाँ मेरे सर, सर और गर्दन का सर्वाइकल भी चटके जब मैं उसकी नैरो सीट पे बैठी हूँ, मैं प्लीज़ बुगाटी वेरॉन में बैठना चाहती हूँ।
राइट,
ऐसी कोई औरत नहीं होगी, I am pretty sure.
exactly, Exactly. और हो क्या रहा है Vinamre, our young generation is falling for it. जो आप और मैं अलग यूट्यूब देखते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ,
सर मैं तो बहुत डैंक यूट्यूब देखता हूँ।
मतलब अलग देखते हो, लेकिन जो लोग इन पे जो लाखों व्यूज़ आ रहे हैं कि गाड़ी के नाम पे, बाइक के नाम पे, एक आध एपिसोड में दिखाना यार यू नो चलता है।
हाँ।
आपने नई गाड़ी ली, you want to share it with your subscribers, it's okay, but changing your car every two months and flaunting you know जो भी आप दिखाना चाहते हो आप उसको खुल के दिखा रहे हो, लोगों का सपना ये बन जा रहा है कि भाई मैंने तो बड़े होके ये गाड़ी लेनी है।
hmm. हम्म।
तो आई थिंक, मुझे नहीं पता, शायद you know their life their rules, but what I feel कि इससे हमारी एक बहुत बड़े जनरेशन के ऊपर एक बड़ा गलत इम्पैक्ट जो है, at least as far as finances are concern.
hmm.
मैं ये नहीं कह रहा कि वो, वो व्यक्ति जो ये काम कर रहा है वो बहुत गलत होगा, वो व्यक्ति जो ये काम कर रहा है उसकी इंटेंशन गलत होगी, वो अपना भाई घर चलाना चाह रहा है, सब दिखा के उसको यूट्यूब से पैसे मिलने, but at the end of the day वो हमारी एक बहुत बड़ी जनरेशन को जो है वो एक गलत इन्फॉर्मेशन और एक गलत नॉलेज, एक गलत डायरेक्शन मिल रही है, जो अगेन जिससे कुछ भी हो सकता है, जिससे कुछ भी चीज़ें जो है वो गलत डायरेक्शन में जा सकती हैं।
हम्म। हम अब हम Risk की बात कर रहे थे।
हम्म।
हैरी हुडीनी का किस्सा है बहुत अच्छा।
बिल्कुल ज़बरदस्त। हम्म।
हैरी हुडीनी बहुत मशहूर मैजिशियन है, ठीक है, एंड uh, इसका जो टिपिकल ट्रिक थी, he would invite the strongest man in the audience on stage, then he would ask the man to punch him in the stomach as hard as he could.
हम्म। Hmm.
Houdini was an amateur boxer and told crowds he could withstand any man's punch with barely a flinch. The stunt matched what people loved about his famous escapes, the idea that his body could conquer physics. After a show in 1926, Houdini invited...
हम्म, बस, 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 बस यहाँ पे रुक जाते हैं, इसको सस्पेंस में रखते हैं।
Yeah, हाँ.
तो हैरी हुडिनी का कॉन्टेक्स्ट जिसको नहीं पता है, मैंने नेशनल ज्योग्राफिक पे और डिस्कवरी बहुत बार इनके बारे में देखा है, सुना है, पढ़ा है।
अच्छा, आपने देखा हुआ है? मैं I've never seen him.
हाँ, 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 हाँ। तो ये ऐसे मैजिशियंस थे, इनको आप चेन्स में बांध दो, राइट, और उसके बाद एक बॉक्स में डाल के नदी में डाल दो, चेन्स में बांध के, ये तब भी बाहर आ जाते थे, राइट।
Hmm.
ये इनकी सबसे ज़्यादा फेमस जो है वो, जैसे बोलते हैं ना कि ये इनका सबसे फेमस जो है शो था या फेमस ट्रिक थी कि आप उनके हाथों में चेन बांधो, उसमें ताला लगाओ, पैरों में चेन बांधो, उसमें ताला लगाओ, उनको बैग में बंद कर दो, इनको बक्से में बंद कर दो, नदी में डाल दो, and he will come out alive, right.
Hmm.
एक और इनकी ये ट्रिक थी कि ये क्या कहते थे कि भाई आप में से कोई भी आओ और मेरे पेट में पंच मारो। I think he was amateur kick boxer also. तो ये कुछ उस समय ऐसी पोजीशन ले लेते थे कि इनको पंच का उतना असर या बिल्कुल भी असर जो है
ये यहाँ पे सोलर प्लेक्सस होता है, इसको टाइट करना होता है and you can withstand it.
हाँ हाँ Right right. तो ये वही उस समय वो जो जो भी ट्रिक थी ये करते थे और ये बच जाते थे। बट what happened के एक शो के बाद इनके पास कुछ लोग मिलने आए। ये सुन के आपको भी थोड़ा सा समझना चाहिए, कहीं आप भी किसी पब्लिक अपीयरेंस में जाओ और आपसे भी कोई मिलने आए तो।
हम्म।
और उसमें से कॉलेज स्टूडेंट था and he started punching him in the stomach.
या बट ये ये स्टेज पे ही हुआ था by the way, this was happening live.
Yes हाँ
वो उसने आते ही शुरू कर दिया विदाउट विदाउट उसके बोले।
राइट राइट। तो वो उस समय प्रिपेयर नहीं हो पाया था, वो उस समय प्रिपेयर नहीं हो पाया था।
हम्म।
और risk is what you don't see. You always you know जब आप एक प्लान चीज़ कर रहे होते हो ना तो आप फिर भी चीज़ों से निकल सकते हो, लेकिन प्रॉब्लम यही है कि हम हर चीज़ के लिए प्लानिंग नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
और उससे निकलने का सिर्फ दो तरीके जो इस बुक में बताए गए जो मुझे बहुत अच्छे लगे। नंबर वन, प्रिडिक्शन छोड़ो, प्रिपेयर्ड रहो। अब अगर मैं हुडीनी वाले इंस्टेंस को ही देखूं, देखो यार हम zero,
बट सर आपने ये तो बताया नहीं कि हुडीनी के साथ हुआ क्या फिर इवेंचुअली?
he died, yes he died.
या he died from this punch. या
और उसके बाद आई थिंक उसका अपेंडिक्स जो है वो रप्चर हो गया था, राइट।
करेक्ट करेक्ट।
और then he died because of this this episode, जिसमें सिर्फ एक कॉलेज के स्टूडेंट ने मस्ती में, एक्चुअली उसने मस्ती में ही किया था कि भाई तू तो कुछ भी झेल लेता है, ले दो चार मेरे भी झेल ले, राइट।
हाँ। हम्म।
सिर्फ एक कॉलेज के स्टूडेंट का कुछ पंचेस जो अनप्रिपेयर्ड हुडीनी को लगे, अनप्लान, जो वो प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहा था उसको लगे, और एंड ही डाइड.
हम्म।
अब अगर मैं इसके बारे में सोचता हूँ, मतलब अगेन यार मैं, हम अब हाइंडसाइट में ना सिर्फ सोच ही सकते हैं। अगर मैं हुडीनी होता तो मैं इसके लिए कैसे प्रिपेयर रह पाता? मैं अपने कहीं ना कहीं ऑडियंस को कोई डिस्क्लेमर देता कि भाई ये सिर्फ स्टेज पे ही हो सकता है, आप एक बार दोबारा से इसको देखना, शायद ये बैक स्टेज हुआ था, ये जो ये जो हुआ था, राइट, आफ्टर द शो,
नहीं नहीं, ऑन स्टेज ही हुआ था, बट उस यूजुअली वो कॉन्टेक्स्ट दे रहा होता है कि अब मैं तुम्हें अलाउ करता हूँ मारने के लिए, वो आते ही उसने मारना शुरू कर दिया।
हाँ राइट। तो वो या तो वो कॉन्टेक्स्ट में किसी और तरीके से और दे पाता, या किसी को अपने इतने आसपास ना आने देता कि समझ लो उस समय। और हुडीनी ने यही तो देखा नहीं, this is what he was not able to plan. और इसलिए बोलते हैं कि रिस्क वही है जो आप प्लान नहीं कर पाते।
हम्म। हम्म। So the, so the next thing is then he talks about happiness.
Hmm
The first rule of happiness is low expectations.
Hmm
Your happiness depends on your expectations more than anything else.
Hmm
So in a world that tends to get better for most people most of the time, an important life skill is getting the goalpost to stop moving.
Hmm
It's also one of the hardest.
Right. अगर मैं अपनी पर्सनल लाइफ की बात करूँ ना, ऑनेस्टली मेरा, मुझे ऐसा लगता था अगर मैंने पंद्रह लाख की एफडी कर ली ना, मैं सॉर्टेड हूँ।
हाँ, कितनी पुरानी बात है ये।
जब मैंने, बहुत पुरानी बात है, जब मैंने पढ़ाना शुरू ही किया था, एक्चुअली मुझे लगता था कि अगर पंद्रह लाख की एफडी हो गई ना ये, तो मैं तो ज़िंदगी में जीत रहा हूँ, मेरी फिक्स्ड इनकम जो है एक्स अमाउंट की हो जाएगी आठ परसेंट के हिसाब से।
हम्म।
उस समय आठ परसेंट का इंटरेस्ट चल रहा था, एट परसेंट के हिसाब से इतना तो भाई साहब फिक्स पर मंथ आएगा, और क्या चाहिए जीवन में कि भाई इतना अमाउंट फिक्स पर मंथ आता रहेगा।
हम्म।
एंड लाइफ में ना वो गोल पोस्ट शिफ्ट होता रहा।
और अभी भी वो शिफ्ट ही हो रहा है कि अब पंद्रह लाख से एक्स अमाउंट, फिर एक्स अमाउंट, फिर एक्स करोड़, फिर एक्स करोड़, वो ऐसे चलता रहा कि अब इतने का पोर्टफोलियो बन जाए ना तो सेट हो जाएगा, जब इतने का पोर्टफोलियो बन जाए ना तो सेट हो जाएगा। मैंने इसमें चेंज क्या किया है, ऑब्वियसली मुझे पता चल चुका है कि गोल पोस्ट तो आपका चेंज होता ही रहेगा। आप सिर्फ एक काम कर सकते हो, किसी तरह से आप अपनी एक्सपेक्टेशन को अगर कंट्रोल कर सकते हो, कितना कंट्रोल, आप हंड्रेड परसेंट कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, लेकिन जितना कंट्रोल कर सकते हो उतना कंट्रोल करो, क्योंकि एक्सपेक्टेशन से ही आपको फिर डिप्रेशन होती है जब आपकी वो एक्सपेक्टेशन फुलफिल नहीं हो पाती।
हम्म।
अभी हम जो बात कर रहे थे ना, एक स्टार्टअप और एक ऐसे बिजनेस में जो स्लो मूविंग होता है, उनमें एक्सपेक्टेशन का ही फ़र्क होता है।
हम्म।
एक स्टार्टअप की एक्सपेक्टेशन बिल्कुल ही अलग लेवल पे होती है और एक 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 देसी बिजनेसमैन की एक्सपेक्टेशन बिल्कुल ही अलग लेवल पे होती है।
जब इलॉन मस्क या फिर आई थिंक पॉल ग्राहम, किसने बोला था कि अगर आपको लगता है आपको इस काम को करने में दो साल लगेंगे, तीन साल लगेंगे या दस साल लगेंगे, आप इसे छः महीने में भी कर सकते हो।
हम्म, हम्म, हम्म,
It's good advice for entrepreneurs who want to get started, but really bad advice for investors, you know.
right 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि छः महीने में, मतलब इस पे वॉरेन बफे एक बड़ी अच्छी बात बोलते हैं, पता नहीं मैंने पहले podcast पे बोली है कि नहीं बोली है, कि आपको अगर एक बच्चा पैदा करना है ना, उसमें नौ महीने लगेंगे। आप नौ वुमेन को एक साथ प्रेग्नेंट करके एक महीने में बच्चा पैदा नहीं कर सकते। ये बात वॉरेन बफे ने बोली हुई है। तो खैर टाइम की अपनी वैल्यू है। पॉइंट इज़ कि अगर फाइनेंस में, अगर मैं stock market के कॉन्टेक्स्ट में बात करूँ, why people get out of stock market and then their stock starts rising, why? Expectation. उनको अपने स्टॉक से एक्सपेक्टेशन क्या होती है? फॉर एग्जाम्पल, उस व्यक्ति से बात करो जिसने एच डी एफ सी बैंक का स्टॉक ले रखा है दो साल से। अब अगर मैं पिछले तीन चार दिन हटा दूं, पिछले तीन चार दिन सिर्फ हटा दो, पिछले दो साल की परफॉर्मेंस देख लो आप एच डी एफ सी के स्टॉक की, जीरो है। अब जो एक्सपेक्ट कर रहा था एच डी एफ सी में एंट्री लेते समय कि भाई ये तो हर साल बीस परसेंट कमा के देगा, वो निकल गया होगा। और अब पिछले तीन चार दिन में उसने दस परसेंट कमा के दे दिया होगा, दस तो नहीं, मेरे ख्याल से पाँच छः परसेंट कमा के दे दिया होगा पिछले तीन चार दिन में। तो आपको फाइनेंस से क्या इसका लेना देना है? आप अपने इन्वेस्टमेंट से कम रिटर्न एक्सपेक्ट करो। अगर आप अपने रिटर्न, अपने इन्वेस्टमेंट से बहुत हाई रिटर्न एक्सपेक्ट करोगे, वो कभी फुलफिल नहीं होगा। आप पैनिक करोगे, आप स्विच करोगे और आप पैसा नहीं बना पाओगे। मैं जब भी अपनी कैलकुलेशंस करने बैठता हूँ कि मुझे कितना अमाउंट चाहिए रिटायरमेंट के लिए, मैं खर्चों को ज़्यादा एस्टिमेट करता हूँ और अपने रिटर्न को कम एस्टिमेट करता हूँ।
Hmm.
हमेशा हमें ये कॉमर्स में भी सिखाया जाता है कि भाई आपको कंजर्वेटिज्म जो है वो फॉलो करना है, आप अपनी इनकम्स को कम मानो और खर्चों को जो है वो, मतलब अगर आपकी कोई इनकम होने वाली है तो उसको इनकम मत काउंट करो, लेकिन खर्चा होने वाला है तो उसे खर्चा काउंट कर लो, राइट। और ये इतना ज़रूरी प्रिंसिपल है ना, क्योंकि अगर मैं कैलकुलेशन कर रहा हूँ, और मज़े की बात पता है, मैं vinamre जब भी अपनी कैलकुलेशंस करने बैठता हूँ कि भाई कितना कॉर्पस मेरे पास हो जाएगा या क्या मेरे पास जो है अमाउंट बन जाएगा, अभी मेरी जो करंट इन्वेस्टमेंट है थर्टी ईयर्स में वो कितनी हो जाएंगी, तो I always talk in terms of probability.
Hmm.
कि आठ परसेंट रहा तो ये, दस परसेंट रहा तो ये, बारह परसेंट रहा तो ये।
हम्म।
अच्छा, आठ दस बारह सुनते ही आधी जनता चली जाती है, बीस की बात कर, चौबीस की बात कर। मैं बात कर रहा हूँ एक बड़े कॉर्पस पे लंबे समय के रिटर्न्स की। मैं आपसे ये बात नहीं कर रहा कि छः महीने में कितना रिटर्न कमाना है।
छः महीने में छः लाख के छत्तीस नहीं कर रहे आप,
हाँ, मैं नहीं कर रहा, वो नहीं कर सकता मैं। तो मैं बात कर रहा हूँ कि मुझे तीस साल रहना है इस गेम में। मैं बात कर रहा हूँ तीस साल मुझे इस गेम में रहना है एक बड़े अमाउंट के साथ। एक छोटा अमाउंट होता तो मैं बातें आपसे अलग तरीके से करता, वो बड़ा अमाउंट है तो मुझे पता है। और आप किसी भी समझदार फाइनेंशियल एडवाइज़र से मिलोगे, बोलेगा आपको कि छोटे अमाउंट पे फिर भी ज़्यादा रिटर्न कमाना आसान है, आप चर्निंग कर सकते हो, ये बेच वो खरीद, ये कर वो कर। बड़े अमाउंट पे आप ये नहीं कर सकते।
पर मगज मारी है ना छोटे अमाउंट में।
बिल्कुल, हमने लास्ट episode में बात करी थी ना, स्ट्रेस एडजस्टेड रिटर्न।
हम्म। उसी से उसी से एक और चीज़ आती है। चलो सर, एक आदमी एक दिन अपना दिमाग खाली करता है, संडे को बैठकर बोलता है रैशनली देखता हूँ अगले कितने छः महीने में या एक साल में मैं कितने पैसे कमाने वाला हूँ, मेरे पोर्टफोलियो पे कितने रिटर्न्स आएंगे पाँच साल में, इतनी दूरदर्शी सोच रखता है।
हम्म। हम्म।
फिर वो मंडे को जाता है और देखता है कि उसके नेबर ने तो नई गाड़ी खरीद ली है, ठीक है, और उसकी बीवी या उसके पेरे उसकी बीवी उसको बोल रही है कि जो शर्माज हैं वो तो मॉरिशस वेकेशन पे जा रहे हैं, और अगर कोई हमारी उम्र का है तो बोलता है वो वो क्रिएटर यार वो तो रोल्स रॉयस पे घूमता है, उसने तो ब्रांड डील ले ली एक दस पंद्रह लाख की, तो तेरे को नहीं मिली।
हम्म। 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 <laughs> राइट। हम्म।
अच्छा तो सर यहाँ पे ये कागज़ रखा है जिसमें मैंने कैलकुलेशन करी थी, क्योंकि मैं अज्यूम कर रहा हूँ मैं तो पाँच साल भी बाद भी रैशनली रहूँगा ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज जो संडे को आदमी दिमाग खाली करके फ़ोन ऑफ करके बैठा है अपने फाइनेंसेस सॉर्ट करने के लिए, वो सेम इंसान रहेगा पाँच साल बाद।
हम्म।
मंडे को मेरे सामने और लोगों की तरक्की आ गई है।
हम्म।
अब मैं investor Charlie Munger once noted that the world isn't driven by greed, it's driven by envy. मैं तो E N V V Y में फंस गया हूँ, मैं तो सब कुछ भूल गया हूँ सर, मैं कितना रैशनल हूँ।
हम्म। राइट। राइट।
अब मैं सोच रहा हूँ कि ये गाड़ी मेरे पास भी आ जाए, ये तो मैं भी कर सकता हूँ।
हम्म।
मेरी सारी प्लानिंग पे पानी फिर गया,
हम्म। अगेन पॉइंट ये कि आपने एक्सपेक्टेशंस बना ली और एक्सपेक्टेशंस को कंट्रोल, अब फिर से अपनी ग्रोथ मत रोको आप, बट किसी को देख के अगर आप कोई खर्चा कर रहे हो, Yes, जब आप किसी को देख के कोई खर्चा कर रहे हो तो आप बहुत गलत काम कर रहे हो।
relative to each other.
आपके पड़ोसी ने कोई गाड़ी ली है, हो सकता है उसने शो ऑफ के लिए ली हो, हो सकता है उसकी जेन्युइन नीड हो, और हो सकता है कि उसके पास इतना एक्सेस पैसा हो कि उसके लिए गाड़ी कुछ मायने ना रखती हो, उसने अपने शौक पूरा करने के लिए इसको लिया है, एंड उसके पास वो पूरा राइट है अपने पैसे को खर्च करने के लिए। आपको पर्सनल फाइनेंस को पर्सनल फाइनेंस क्यों बोला जाता है? पर्सनल, राइट। आपको अपने गोल्स देखने हैं। और फिर से वही बात मैं बोलूँगा कि अगर आप वो चीज़ें खरीद रहे हैं अभी जो आपको ज़रूरत नहीं है, तो बहुत जल्दी आपके पास वो चीज़ें भी नहीं होंगी जिनकी आपको ज़रूरत है, है ना?
मैं तो इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल, मैं तो इस चीज़ से बहुत पहले रिकवर कर चुका हूँ। मैंने जिस तरह का लाइफस्टाइल हमारे फर्स्ट कुछ podcast के टाइम पे जिया था और जैसे मैं अब जी रहा हूँ, मुझे पता है सर कैसा लगता है कि पैसा आपके पास होता है और पैसा चला जाता है, और मुझे ये भी पता है कि पैसा आपके पास होता है और आप पैसे को बढ़ाते हो।
हम्म, हम्म, हम्म,
एंड इसके अंदर जो मेन चीज़ है, There is no such thing as objective wealth.
हम्म,
Everything is relative and mostly relative to, to those around you.
Right. Hmm.
Africa के अंदर दो लाख रुपए के अंदर बहुत ही पुअर कंट्री के अंदर आप शायद दो तीन महीने जी सकते हो राजा की तरह।
Right. Hmm.
It's the path of least resistance to determining what life owes you and what you should expect. Everyone does it, subconsciously or not.
Hmm.
Everyone looks around and says, what do other people like me have?
Hmm.
What do they do? Because that's what I should have and do as well.
मैं जब ये सब चीज़ें पढ़ रहा था तो मैंने मैं ना पढ़ के ऑब्वियसली हर कोई ना अपने बारे में भी सोचता है कि मैंने क्या किया, हमारे लाइफ में इसका कैसे मूवमेंट रही।
Hmm.
तो जैसे मैं बता रहा था कि मेरी गोल पोस्ट जो है वो मूव करती रही, बट मुझे ऐसा लगता है कि पिछले चार पाँच सालों में ना मेरे को कंटेनमेंट वाली फीलिंग आनी शुरू हो गई कि ठीक है गोल पोस्ट मूव इसलिए हो रही है क्योंकि मेरे पास पैसा बहुत आ रहा है, इसलिए नहीं हो रही है कि उसकी भी गोल पोस्ट मूव हो रही है या उसके पास ज़्यादा पैसा है।
Hmm.
और आपको भी vinamre ये सबको एक बात समझनी पड़ेगी कि आप सामने वाले को कंट्रोल कम कर सकते हो और अपने वाले को कंट्रोल ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे स्टोइसिज्म के बारे में मैं बात करना चाहूँगा कि भाई ये चीज़ आपको ना अपने अंदर लानी पड़ेगी। और ख़ासकर हम जैसे लोगों के साथ, हम जैसे मैं जब मैं क्रिएटर्स की बात कर रहा हूँ, हमारे अलग दुख होते हैं, हमारे यूट्यूब पे वीडियोस पे व्यू नहीं आते, हमारा वो दुख होता है।
Hmm. बताओ, आदमी के पैसे से कोई मतलब नहीं हो रहा, उसका व्यूज पे दुखी हो रहा है।
यस यस तो और वो अगेन मेरा बहुत बड़ा चैनल है यार सी ए वर्ल्ड में, मुझे लगता है एटलीस्ट अभी तो सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हमारे ही चैनल पे हैं, बट उसमें भी व्यूज़ नहीं आते।
हम्म।
क्यों? और जब व्यूज़ नहीं आते ना, उसके पीछे ना रीज़न ढूंढने की कोशिश करते हैं। रेलेवेंट रीज़न ये है कि भाई मेरा चैनल वही देखेगा जिसके पेपर आ रहे हैं, और पेपर तो पूरे सी ए फ्रेटर्निटी के एक साथ आ नहीं रहे हैं। कुछ ने सब्सक्राइब किया था वो सी ए बन गए, राइट, कुछ ने सब्सक्राइब किया था उन्होंने सी ए छोड़ दी, कुछ ने सब्सक्राइब किया था वो मेरे वाले लेवल से पास होकर नेक्स्ट लेवल पे चले गए।
हम्म। उससे भी रियल बात यह है कि कभी कभी चैनल्स बूम में बनते हैं, कभी कभी चैनल्स बस्ट में बनते हैं, और हर बार एक नया प्लेटफॉर्म, एक नई चीज़, एक नया लहर आती है।
राइट राइट हाँ
जैसे मोदी की लहर आती है, कभी कभी लहरें आती हैं, जाती रहती हैं। तो जो लहर जब चली जाती है एक पर्टिकुलर टॉपिक की, ट्रेंड की, तो इंसान को लगता है यार इनका तो चैनल कम चल रहा है या डेड हो गया।
हम्म
और आप सर, या तो आप दस साल अपनी ज़िंदगी जी सकते हो, आप दस साल रेलेवेंट रह सकते हो।
हम्म राइट।
आदमी एक ही काम कर सकता है।
तो मैं तो शुरू में जब ऐसा हुआ ना, पहली बार जब मेरे दो तीन लाख सब्सक्राइबर्स थे और व्यूज़ ड्रॉप हुए, तो मुझे बड़ा इंपैक्ट हुआ था इस चीज़ का।
हाँ।
बट ग्रेजुअली ना मुझे शायद बुक्स पढ़ के, स्टोइसिज्म के बारे में पढ़ के, या इस तरह के फाइनेंस के बारे में पढ़ के, वॉरेन बफे, चार्ली मंगर के साथ रह के, एक्चुअली मैं तो उनके साथ इत, इतना पढ़ता था, मैं उनको ऐसा लगता साथ में जी रहा हूँ भाई मैं उनके। अभी भी मंगर साहब की, Munger is no more right now, तो मैंने उनके बारे में बहुत पढ़ा, बहुत पढ़ा, दिन रात जो है मैंने उनके बारे में पढ़ा।
हम्म।
तो उनके साथ रह के मुझे ये समझ आया कि भैया आप एक सिंपल लाइफ जियो, एक्सपेक्टेशन को कंट्रोल में रखो, और एक्सपेक्टेशन का एक रीज़न एनवी भी होता है, और उस एनवी को आपको इसका कोई तरीका नहीं है, इसका सिर्फ एक ही तरीका है vinamre, self control, self control, self control.
हम्म। इनका मन करता तो ये जाके सिलिकॉन वैली में बस जाते, जहाँ और बड़े बड़े बिलियनियर बैठे हैं।
Hmm right
ठीक है, इनका मन करता न्यूयॉर्क में बस जाते, बड़ी बड़ी कोठियाँ लेते, पेंट हाउसेस में रहते, वॉरेन के अपने दस पूडल, बड़ी बड़ी लिमोजीन।
हाँ हाँ हाँ
जैसे ऐसे इमेजिन करो कोई बंदा फरीदाबाद में पैदा हुआ है, दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनता है और वहीं मर जाता है, और वो ये भी नहीं करता कि मैं दुनिया को बाहर देख के आऊँ, यार सारे अमीर तो न्यूयॉर्क में रहते हैं, वहाँ रहा जाए।
राइट
ये इन्होंने कितना opposite to what everyone around them is doing act कर रहा है।
राइट राइट और यही आई थिंक यही इनसे सीखने को भी हमें, अब क्या है कि लोगों को ना फ्लैशी लाइफ चाहिए और वो लोग फ्लैशी लाइफ जीने के चक्कर में अपना सारी ऐसी तैसी कर लेते हैं। फ्लैशी लाइफ चाहिए भी क्यों, जो आप अभी बता रहे थे कि शर्मा फ्लैशी लाइफ जो है वो जी रहे हैं, तो इसलिए हमें भी फ्लैशी लाइफ चाहिए।
हम्म
एंड मैं तो ऑनेस्टली शुरू में शायद हम भी, हमें भी ऐसा लगता था, बट ये चार पाँच साल से जब ये चीज़ें समझ आनी शुरू हुई तब मैंने इनको बहुत पीछे छोड़ दिया। और अब मुझे कोई अगर आगे बढ़ भी रहा होता है ना तो मैं तो उसको बहुत तारीफ़ करता हूँ कि बहुत बढ़िया, शाबाश, आगे ऐसे ही काम करते रहो। हमें उनके साथ कॉम्पिटिशन नहीं करना है, उनके लाइफ के गोल्स अलग हैं, हमारी लाइफ के गोल्स अलग हैं। इसका आप मुझसे कोई सॉल्यूशन पूछो ना Vinamre, कोई सॉल्यूशन नहीं है इसका। There is no solution to this.
हम्म
Self control ही है सिर्फ। आपको अपनी एक्सपेक्टेशन को कंट्रोल में रखना पड़ेगा। आप कहीं पे भी, आप पर्सनल रिलेशनशिप में, आप पर्सनल फाइनेंस में, आप बिजनेस में जब ओवर एक्सपेक्टेशन करने लग जाते हो, यू स्टार्ट फॉलिंग. और फॉलिंग के साथ साथ फिर आप क्या करते हो, फिर आप उल्टे सीधे टास्क करते हो जिससे और ज़्यादा आपको नुकसान हो जाता है।
करेक्ट।
फॉर एग्जाम्पल बिजनेस में आपकी सेल्स नहीं आ रही, आप अब नए टैक्टिक्स लगाने की कोशिश करोगे, अनएथिकल होने की कोशिश करोगे, हो सकता है कुछ समय के लिए सेल आ जाए, फिर आप फ्लॉप हो जाओगे। आपकी पर्सनल लाइफ में आप अगर यू नो आप एक्सपेक्टेशन ही अलग रख रहे हो, अगर अपने लाइफ पार्टनर से भी या अपने दोस्तों से भी, आप उसमें भी मार खाने वाले हो बड़ी ज़बरदस्त। तो रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखें, प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में बात करें, डेफिनेटिव टर्म्स में बात ना करें कि इतना परसेंट रिटर्न मुझे चाहिए। आप रियलिस्टिक रहोगे, आप हमेशा खुश रहोगे। इसे एक तरीके से और बोला जाता है अंडर प्रॉमिस ओवर डिलीवरी।
हम्म
तो अगर आपकी इन्वेस्टमेंट या कोई भी आपको अंडर प्रॉमिस करता है और ओवर डिलीवर करता है, आई थिंक आप उसके बाद बहुत खुश होते हो, बहुत ज़्यादा खुश होते हो। और जब आप ओवरली एस्टिमेट कर लेते हो कि भाई ये होगा, मान लो आपने बोला कि मेरे को अपने इन्वेस्टमेंट से पच्चीस परसेंट पर एनम का रिटर्न चाहिए, अगर वो चौबीस भी देगी ना आपको दुख होगा।
हम्म
और आपने अगर सोचा ही बारह था और वो चौबीस दे दे तो।
So this brings us to, आपने बहुत अच्छे टाइम पे बोला, because the next point of the book is we want certainty not accuracy.
hmm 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 हम्म
ठीक है, ये एक बहुत बड़ा इसके अंदर प्रिंसिपल आया, ठीक है, which basically means that, um, ये मेरे को एग्जैक्ट मैं उसकी हाईलाइट नहीं पढ़ रहा हूँ, बट जो मैंने इसमें से अंडरस्टैंड करा है वो है, उसने ऐसा एग्जाम्पल दिया था कि अगर आप किसी को बोलोगे कि यार मुझे बता कि प्राइम मिनिस्टर मोदी दोबारा सेकंड टर्म में आएंगे या नहीं आएंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्वेश्चन कैसे फ्रेम करा है, हाँ या ना बता, जबकि एक्यूरेट असेसमेंट ऑफ रियलिटी कहती है एक थर्टी टू सिक्सटी परसेंट चांस है कि पीएम मोदी आ सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
अब क्या ये एक्यूरेट टर्म, क्या ये हेडलाइन बनाएगी, क्या दूसरे बंदे को राहत देगी?
हम्म हम्म
Because we want certainty not accuracy.
हम्म
And I think that is also where a lot of problems happen. आप जब आप रिटर्न्स की बातें करते हो और आप बोलते हो आठ से दस परसेंट, दस से बारह, लोगों को उसमें भी दिक्कत होती है।
हम्म हम्म
उनको चाहिए कि नहीं चौबीस परसेंट रिटर्न आना ही आना चाहिए, नहीं तो फिर मैं इसकी वैल्यू नहीं करूंगा इसकी बात की।
हम्म हम्म
ये भी एक इतना बड़ा, ये this is something that never changes, is you want yes और नो।
hmm राइट
क्योंकि हमें तो बड़ा खुशी है, हम भी बहुत सारे मेंटल मॉडल्स और डिसीजन मेकिंग की वो चीज़ें पढ़ते हैं।
हम्म
A good leader never wastes time in thinking. He just says yes or no, take quick decisions and just do it.
Hmm
But actually, that's not how reality works.
Right. तो ये मैं तो रिटर्न के टर्म्स में इसको समझूंगा। लोगों को बेवकूफ़ी ऐसे बनाया जाता है, क्या बोल के, सर्टनिटी ऑफ रिटर्न्स दिखा के, this much percent guaranteed, right, this much percent guaranteed.
Hmm.
लोगों को बेवकूफ़ी ऐसे बनाया जाता है, उनको एक ऐसे रिटर्न दिखा के या ऐसा फिगर दिखा के जो बिल्कुल भी सर्टेन, जो बिल्कुल भी अचीवेबल नहीं है लॉन्ग रन में। और आपको पता है स्टॉक मार्केट में क्या स्कैम चलता है, आपको मैं बताता हूँ।
हाँ जी।
मान लो आपके पास एक फ़ोन आएगा कि ये वाले स्टॉक्स खरीद लो,
हम्म।
वो सेम बंदा दूसरे बंदे को फ़ोन करके बोलता है वाले स्टॉक्स भेज दो। उन्होंने ग्रुप ऑफ हंड्रेड पीपल को पकड़ा टिप्स देने के लिए, पचास को बोला खरीद लो, पचास को बोला भेज दो, कोई तो जीतेगा, राइट। जो जीत जाएगा उसे फिर फ़ोन करेंगे, उनमें से भी अब आधे आधे बांट देंगे। जो हार गया, जो जिसके लिए आपकी टिप काम नहीं करी वो तो चला गया, जिसके लिए आपकी टिप ने काम किया, पचास लोगों के लिए काम किया, उन पचास में से फिर पच्चीस पच्चीस बांट देंगे, खरीद लो बेच दो, फिर कोई ना कोई ग्रुप जीतेगा।
हम्म।
फिर ऐसे बांटते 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 एंड तक L one L two L three L four बनाते हुए ले जाएंगे और उनसे हर बार टिप्स के पैसे वो बढ़ाते हुए लेते रहेंगे। और आप सोचो ना, अगर यहाँ पे दो लोग बैठे हैं, मैं आपको बोलूँ भाई एक्स स्टॉक खरीद लो, मैं इनको बोलूँ एक्स स्टॉक बेच दो, इतने पैसे हैं मेरे, राइट, आप भी दोगे ये भी देंगे, कोई ना कोई तो एक तो आप में से कोई एक जीतेगा एक हारेगा, लेकिन मैं जीत ही रहा हूँ, राइट।
हम्म। It's like, uh, sports tournaments में वो होता है ना नॉकआउट.
हम्म
नॉकआउट है ये तो बेसिकली.
नॉकआउट है, लेकिन अल्टीमेटली जो व्यक्ति सर्टेनिटी दिखा रहा है, जो व्यक्ति आपको ये कह के बेच रहा है चीज़ें, वो जीत रहा है, वो हर तरह से पैसे कमाने की कोशिश कर रहा है।
Hmm. So to understand this, uh, law, probability and uncertainty ka, to help his students think like this, to help his to help his students understand probability and uncertainty, Stanford professor Ronald Howard asked them to write a percentage representing the likelihood that they had responded correctly next to each answer on the tests he gave.
hmm hmm Hmm
So what he basically said to the students is, if you said you were 100% confident that your answer was correct and it turned out to be wrong, you failed the entire test.
hmm hmm Hmm
If you said you were 0% confident and your answer happened to be correct, you got no credit.
hmm Hmm
Everything in between gave you a confidence adjusted score.
Hmm
I've never heard of a better way to teach people that life is about managing probabilities.
Right
And what an amazing way to scare the daylights out of students, forcing them to realize the consequences of assuming that certainty exists in a world filled with unknowns.
Right. और हमारी ह्यूमन बिहेवियर की चेज फॉर सर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है। क्यों लोग बाग लोग बाग आ गए फिर से। <laughs> क्यों लोग बाग जो है वो एफडीज को ज़्यादा प्रेफर करते हैं और stock market को प्रेफर नहीं करते हैं?
Uncertainty.
Uncertainty, volatility. Stock market is like up down up down up down up down and FD is like straight line. And I think ये हमें ना अपने घर में सबको सिखाना चाहिए।
Hmm.
हम एक सर्टनिटी के बबल में जीना चाहते हैं और अचानक से उसमें एक पिन लगती है अनसर्टनिटी की या किसी ऐसे इवेंट की जो हमने नहीं देखा होता, और वो बबल जैसे ही फटता है हमें रियलाइज होता है कि हम प्रिपेयर्ड ही नहीं है इसके लिए।
हम्म।
और ये प्रॉब्लम है इन्वेस्टिंग के साथ सबसे ज़्यादा। मैंने बहुत लोगों को vinamre ऐसे एग्जिट करते हुए देखा है, एक करोड़ का उनका इक्विटी का पोर्टफोलियो है, बीस परसेंट मार्केट नीचे आई, कुछ नहीं, कुछ फंडामेंटली कुछ नहीं बदला है कंपनी के अंदर, सेंटीमेंट्स की बात हो रही है, कोई वॉर हो गया बाहर किसी कंट्री में जिसका इंपैक्ट हमारे ऊपर नहीं आना है, बहुत बहुत छोटा सा आना है, लेकिन बीस परसेंट हमारी मार्केट जो रिएक्ट कर चुकी है, लोग बाग स्टॉक बाग स्टॉक बेच के भाग जाते हैं।
हम्म।
क्यों भाग गए? उन्हें सर्टेनिटी चाहिए और वहाँ पे वोलेटिलिटी दिख रही है। और जो व्यक्ति मुझे लगता है कि वोलेटिलिटी को एब्जॉर्ब करना सीख गया इन दी इक्विटी इन्वेस्टिंग, वो कुछ भी कर सकता है, क्योंकि उसके पास फिर पेशेंस आ गए।
हम्म।
और मैं अगर आपको इसकी डेप्थ में लेके चलूँ, कैसे आप वोलेटिलिटी को, मुझे लगता है मैं कैसे झेल जाता हूँ, मैंने बार बार ये एग्जांपल देता हूँ, सिर्फ तीन परसेंट लोग हैं जो अपने म्यूचुअल फंड को पाँच साल से ज़्यादा के लिए होल्ड कर सकते हैं। अगर सौ लोग आज म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं, विद इन फाइव ईयर्स नाइन्टी सेवन बेच देंगे। ये सभी द्वारा प्रोवाइडेड जो है स्टैटिस्टिक है, जस्ट थिंक ओवर इट। यानी सिर्फ तीन परसेंट है जिनमें पाँच साल का पेशेंट है, पेशेंस है जिनके पास पाँच साल के, राइट। और उसमें से एक मैं हूँ भाई, पक्की बात।
आप तो मतलब ये कह रहे हो कि stock market इन्वेस्टिंग ऐसा है कि मतलब अगर आईएएस के एग्जाम के लिए चौदह लाख लोग देते हैं हर साल, पता नहीं क्या नंबर है, तो एंड में साढ़े छः सौ ही बनते हैं।
हाँ।
ये तो आप वो वाली बात कह रहे हो।
आप ये देख लो कि अगर ये ये सेबी द्वारा प्रोवाइडेड डेटा है, एक लाख लोग अगर म्यूचुअल फंड में आज इन्वेस्ट करेंगे, सिर्फ तीन हज़ार लोग ही हैं जो इन्वेस्टेड रहेंगे, नाइन्टी सेवन थाउजेंड लोग निकल जाएंगे।
उससे ये बात याद आई कि मेरे को ऐसा लगता है, जो मैंने भी खुद रियलाइज़ करा है, एक इमोशनल स्टेट ऑफ माइंड में, जैसे आप बाथरूम में बैठे हो और कुछ बुरा हो गया है और आप सोच रहे हो, या आप लेटे हो और रात को आपको नींद नहीं आ रही और आपने अपना अगर डैशबोर्ड खोल लिया स्टॉक्स का,
हम्म, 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 हम्म,
तो जो 97% लोग हैं उसी के शिकार हो जाते होंगे।
हम्म,
कभी ना कभी, कभी ना कभी वो डैम टूट जाता है और वो स्वाइप राइट कर ही देते हैं उस पर।
हम्म। नहीं, नाइन्टी सेवन परसेंट लोग अनसर्टनिटी और वोलेटिलिटी के शिकार हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं उसका भी मैं आपको कारण बताता हूँ। मैं क्यों हो जाते हैं मैं आपको उसका भी कारण बताता हूँ। क्योंकि उनके पास ना कोई थॉट नहीं होता इन्वेस्टिंग का। उनके पास ना एक नंबर होता है कि मुझे वो नंबर बनाना है, लेकिन उनके पास एक थीसिस नहीं होता कि ये इन्वेस्टिंग काम कैसे करती है, हाउ stock market work. इतनी अ, मतलब अगर आप बीस चालीस परसेंट की वोलेटिलिटी नहीं झेल सकते हो ना, इक्विटीज़ आपके लिए नहीं बनी है।
अगर आप, मैंने आपको शुरू में भी बात बोली थी जब हम बात करते हैं टाइम होराइजन की, अगर आपके पास पाँच से सात साल का समय नहीं है ना, इक्विटीज आपके लिए नहीं बनी है, नहीं आप वेल्थ क्रिएट नहीं कर पाओगे। आप कुछ छुटपुट प्रॉफिट कमा लोगे फॉर श्योर, लेकिन आप वेल्थ क्रिएट नहीं कर पाओगे। नहीं, यही होता है। लोग बाग क्या करेंगे एक, और पता है क्या है, लोगों से ये भी नहीं झेलता। मैं कह रहा हूँ किसी के एक करोड़ के अस्सी लाख हो गए वो भी भाग जाएगा, किसी के एक करोड़ के एक बीस हो गए वो भी भाग जाएगा, क्योंकि उसे लगा भाई बीस लाख बन गए भाई और क्या चाहिए जीवन में, बेचो। तो ये सारा गेम सर्टनिटी से आ रहा है। लोगों को सर्टनिटी चाहिए और जहाँ पे उनको अनसर्टनिटी दिखती है उन्हें शक होने लग जाता है कि भाई ये तो सही नहीं है। और अगर आप प्रोबेबिलिटी में नहीं सोच सकते हो ना Vinamre, मैं तो अपने लाइफ के बहुत सारे डिसीजन प्रोबेबिलिटी पे बेस होकर रहता हूँ।
चलो let's talk about how do we do that, because ये एक फंडामेंटल स्विच है अपनी डिसीजन मेकिंग के अंदर। बिकॉज सर आदमी स्ट्रेस में भी होता है, वो अपनी आशाएं भी लगा के बैठ जाता है बहुत चीज़ों से,
हम्म। हाँ, आशा है, एक्सपेक्टेशन, हाँ।
आशाएं लगा के बैठ जाता है हाँ कि यार इस महीने में ये तो पेमेंट आनी है, वो आएगी तो जो वो चीज़ खरीदनी है वो खरीदी जा सकती है, और अगले महीने फिर कुछ बचा के वहाँ भी जाया जा सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
और आप सोचोगे इस तरह से कि इस चीज़, इस पेमेंट के आने की संभावना तैंतीस परसेंट से लेके पचपन परसेंट के बीच में है, उस जगह पर जाने के बारे में की संभावना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सर आपके नहीं, मैं जब मैं जा चुका हूँ जाके आ चुका हूँ, वो तो कर चुका हूँ, लेकिन मतलब मैं कारण बता रहा हूँ कि हम अपनी जो ड्रीम्स एंड एक्सपेक्टेशन से जब अपने पैसे कमाने की या अपने पोर्टफोलियो के बढ़ने की प्रोबेबिलिटी या किसी और चीज़ की प्रोबेबिलिटी लगाते हैं, सो इंटरनल मोनोलॉग बड़ा बोरिंग सा और बड़ा नॉन, मतलब सारा उसमें से रस निकल गया।
बोल दो स्पेन, स्पेन बोल दो, रोक के। <laughs> हाँ, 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 हाँ। हाँ। हम्म। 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 हाँ, मैं आपको बताता हूँ कि आप क्या गलती कर रहे हो। अगर आप, और ये गलती हर कोई करता है।
हाँ,
सारा गेम पता है क्या है Vinamre, के आप उस पैसे को खर्च करने के बारे में सोच रहे हो जिस पैसे को आपको पाँच साल हाथ नहीं लगाना है। आपको स्क्रैच से अपना थॉट बनाना है कि अगर मैं इक्विटी में जा रहा हूँ, अनलेस एंड अनटिल मेरी जान पे बात नहीं आ जाएगी, परिवार में किसी व्यक्ति की जान पे बात नहीं आ जाएगी, मैं इस पैसे को नहीं निकालूंगा। यानी कोई सुपर डुपर इमरजेंसी आएगी मैं तभी इसको जल्दबाजी में बेचूंगा, अदरवाइज मैं इसे सिस्टमेटिक तरीके से बाहर निकालूंगा, लेकिन मैं इसे पाँच सात साल दूंगा ग्रो करने के लिए।
उसके बाद निकालने की सोचूंगा।
यस। और आपको एक बात मैं बताता हूँ, ये जितने भी लोग हैं जो बड़े बड़े you know Rakesh Jhunjhunwala जी की बात कर लेते हैं, Warren Buffet पे नहीं जाते हैं, टाइटन कंपनी ने उन्हें सबसे ज़्यादा पैसे कमा के दिए। If I am not wrong, उन्होंने दो या बीस रुपए का शेयर खरीदा था, वो आज तीन हज़ार रुपये का है।
घड़ी कंपनी इतनी इतनी अच्छी उसकी है,
हाँ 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 हाँ। बहुत ट्रोल करेंगे तुम्हें लोग बाग इसके लिए।
और मुझे मुझे पता ही नहीं था, क्या करो, कर लो ट्रोल।
नहीं सही बात है। अब लोग बाग ये तो कह रहे हैं इतना पैसा कमा के दिया, इतना पैसा कमा के दिया। भाई प्लीज़ एक बार चेक करिएगा, मेरे फैक्ट्स रॉन्ग हो सकते हैं। उन्नीस सौ नब्बे से लेके वो दो हज़ार जब तक उनकी डेथ हुई तब तक उनके पास उसके शेयर थे।
और सोचो वो दो रुपए के चार रुपए होते बोलते अरे भाई डबल हो गए, दो रुपए दो रुपए और मिल गए भेज दो।
हाँ।
तो क्या वो लड्डू वेल्थ बना लेते? तो ये बात ना, ये जिसके माइंडसेट, मैं एक बात बोलता हूँ, अगर आप पेशेंस रख सकते हो ना, आपने इक्विटी इन्वेस्टिंग का मैच फिक्स कर लिया है।
हम्म।
अगर आप पेशेंस रख सकते हो, आपने इक्विटी इन्वेस्टिंग का मैच जो है फिक्स कर लिया, आधा मैच आप फिक्स कर चुके हो, अब आधा सही जगह पे इन्वेस्ट करके हो जाएगा।
हम्म।
अब लोग बाग क्या करते हैं, दोनों ही एंड में गड़बड़ कर देते हैं, पेशेंस होते नहीं है, सही जगह इन्वेस्ट करते नहीं है, रायता फैल जाता है।
और इन्वेस्टिंग से भी अलावा आई थिंक एक चीज़ जो मैंने पर्टिकुलरली अपनी जनरेशन में नोटिस करी है, किसी चीज़ की संभावना बनती है, किसी फाइनेंशियल को डील बन रही है, मान लो मैं और आप एक डील कर रहे हैं कि हमने डिसाइड करा अब हम इस इस चीज़ पे ऐसे काम करेंगे, हमने डिसाइड करा है और हमारा कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ और फर्स्ट पेमेंट आई है, सर उसके अंदर का फासला होता है पेशेंस का, कुछ महीनों का और एक्चुअल फीजिबिलिटी का।
हम्म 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 हम्म
हमारी क्या आदत होती है, अरे अब तो डील हो गई है, अब तो अब तो वो हम लोग ना साथ मिलके सिक्सटी करोड़ का बिजनेस करने वाले हैं, सुन रहा है, सिक्सटी करोड़ का करने वाले हैं।
हम्म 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 ले ले गाड़ी। हम्म हम्म हम्म
एंड आई थिंक हम लोग नॉट जस्ट स्टॉक मार्केट, हम ऐसे स्पेकुलेटिव कॉन्फिडेंस में जीते हैं कि ये probability, certainty और And the worst is कि फिर आप उसको लोगों को बताना शुरू कर देते हो फिर, और, और जब नाक कटती है, क्योंकि नाक कटती है, because this line says if you said something will happen and it happens, you were right.
हम्म over confidence, short sightedness. हम्म हम्म Hmm
If you said it will happen and it doesn't, you were wrong.
hmm Hmm hmm
That's how people think, because it requires the least amount of effort.
Hmm
It's hard to convince others or yourself that there could have been an alternative outcome when there's a real world outcome sitting in front of you.
hmm Right right राइट।
ये बहुत मुश्किल है।
तो इसमें तभी प्रोबेबिलिटी में बात करो ना आप, और मज़े की बात फिर से मुझे अकाउंटिंग का एक कॉन्सेप्ट इसमें समझ आ रहा है vinamre, जो आज की जनरेशन को सीखना चाहिए। जब तक इनकम हाथ में ना आ जाए उसे अकाउंट फॉर मत करो, और जब एक्सपेंसेस को पहले से अकाउंट फॉर करके चलो आप, तभी तो सही डिसीजंस ले पाओगे।
हम्म। मानसिक रूप से ऐसे ट्रीट करो, हम तो पैसे हैं ही नहीं हम पे।
हम्म राइट। एक्चुअली में ऐसे ट्रीट करो। मैं यार ये ये पता है क्या, ये सुन के लोग बाग ना शायद हमें सोचते हो कि हम थोड़े नेगेटिव प्रवृत्ति वाले लोग हैं, लेकिन हम नेगेटिव प्रवृत्ति वाले लोग नहीं, हम कंजर्वेटिव लोग ज़रूर हैं।
हम्म।
हमें पता है कि थोड़ा डर ज़रूरी है पैसों को लेके। हमें ये पता है कि भाई अगर वो थोड़ा भी डर नहीं रहेगा ना तो आपकी बर्बादी के चांसेस जो हैं वो फाइनेंशियल बर्बादी के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो थोड़ा सा डर, थोड़ा सा कंजर्वेटिज्म, थोड़ा सा नेगेटिविटी इस चीज़ को लेके कि भाई मेरे पैसे मेहनत से कमाए हुए हैं और मैं नहीं चाहता कि, और मैं आपको एक बात बोलता हूँ, यहाँ जितने भी लोग हमारा एपिसोड देख रहे हैं ना, मैं एक एक प्रोबेबिलिटी में बात करता हूँ, पचास से साठ परसेंट लोगों ने कहीं ना कहीं पैसा ज़रूर खोया होगा, ज़रूर खोया होगा, स्टॉक मार्केट में या किसी और तरह के जुए में, सट्टे में, किसी बिजनेस में।
हम्म।
क्या मैं उनसे बोलना चाहता हूँ, एक बार बैठ के सोचे क्या वो पैसा बचाया जा सकता था। और मैं फिर बोलता हूँ, उस 50-60 में से 80-90% बच-, लोग ये ज़रूर बोलेंगे वो बचाया जा सकता था। अगर मैं थोड़ा सा स्केप्टिसिज्म शो करता, मैं थोड़ा सा डर शो करता, मैं थोड़ा सा जो इसे नेगेटिविटी बोल रहे हैं, मैं थोड़ी सी मैं नेगेटिविटी शो करता तो शायद वो पैसा बच सकता था, Right.
Hmm. Hmm. This is the only time fear is a valuable emotion.
Yes yes. अब फियर बहुत वैल्यूबल है। जैसे कि मतलब मैं आपको ऐसे बताता हूँ कि इस समय stock market को लेकर I am fearful and that fear is stopping me.
Hmm.
लोग बाग ग्रीडी है, मैं फियर, मैं फियरफुल चल रहा हूँ। That fear is stopping me to invest any big lump sum amount right now in stock markets. इस फियर को मैं एज अ टूल यूज़ कर रहा हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि मैं अपनी SIPs रोक रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं जो रेगुलर मेरी इन्वेस्टमेंट होती थी वो बिल्कुल नहीं रोक रहा हूँ उसको।
Hmm.
तो एस आई पी का रूल यही है, इसको रोकना नहीं है। कुछ भी होता रहे, यत्र तत्र सर्वत्र कुछ ही चलता रहे, हमें जो है एस आई पी को रोकना नहीं है। एट द सेम टाइम इस समय जब लोग बहुत ग्रीडी है, मुझे तो बहुत डर लग रहा है भाई, stock market अपने ऑल टाइम हाई पे चल रही है।
Hmm.
कोई शेयर ऐसे किसी, अगर आपने यहाँ पे एक बोर्ड बनाया, सारे शेयर्स के नाम रख दो, रैंडमली आपने किसी पे डांट फेंक के मारा, वही चल रहा है।
Hmm.
ये हालत है इस समय stock market में। इट शोज कि या तो हम एक बहुत अच्छे बुल रन में है या हम एक बहुत बड़े बबल के अंदर धीरे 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 एंट्री ले रहे हैं, राइट। अब बुल रन है तो वेरी गुड, यहाँ से मार्केट बहुत ऊपर जाएगी, हम लोग बहुत पैसा बना लेंगे, मेरी जो SIP चलती रह रही है वो मेरे लिए पैसा कमा देगी, जो मेरा पहले इन्वेस्टमेंट करके पैसा बना देगी।
Hmm.
अगर ये बबल है, अगर ये बबल है और जो इस समय एंट्री ले रहा है, तो stock market उसको वाला मीम बता रहे कि आओ कभी हवेली पे।
Uh, सैडली एक और प्रॉब्लम है, which is a problem of journalism and storytelling.
हम्म, हम्म,
And किताब में आगे जाके बताया गया कि स्टोरी टेलिंग क्यों ज़रूरी है एक सेपरेट चैप्टर के अंदर।
हम्म, हम्म,
बट ये एग्जाम्पल देता है, someone who tells you there is 60% chance of a recession happening doesn't do much to ease that pain. They might be adding to it. But someone who says there is going to be a recession this year offers something to grab onto with both hands, something that feels like you're taking control of your future.
हम्म, हम्म,
और हम देखते हैं न्यूज़पेपर्स में, ट्विटर पे एक्सपर्ट्स बड़े-बड़े क्लेम्स करते हैं जिन जो एयर टाइट होता है उनका लॉजिक, और हम उनको उस चीज़ के लिए रिवॉर्ड करते हैं कि यार ये तो बड़ा ही ना, इसके ना टेक्स बड़े सही रहते हैं, क्योंकि इसमें कोई रूम ही नहीं होता, मार्जिन एरर कुछ नहीं होता।
हम्म, हम्म, राइट,
बट जो लोग मार्जिन फॉर एरर देते हैं उनको सिर्फ 1-2% फॉलो करते होंगे जो एक्चुअल पैसे कमाते हैं।
हम्म,
मेजोरिटी लोग जो बहुत जल्दी स्पेकुलेशन से ऑडियंस बना लेते हैं, they do it like they are predicting the future, you know, they do it like भगवान ने उनको वो तीसरी आंख दी है जिससे कि वो फ्यूचर देख के बता सकते हैं।
हम्म, hmm,
But, but in a way they are just fulfilling a human need जो बहुत पहले भी थी, आज भी थी, कि मेरे को ये इसके पापा एडमिट है सिर्फ 60% जैसे डॉक्टर्स करते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
डॉ-, डॉक्टर्स ये भी तो बोल सकते हैं कि ये बच जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, और ना बचे फिर मतलब अगर बोले 55% चांस है तो पेशेंट घ-, जो पेशेंट की फैमिली घबराती है वो, वो ऐसा नहीं करती कि ओ 50% चांस है बच जाएंगे।
हम्म, हम्म, राइट, राइट। मैं जब आप ये बातें बोल रहे थे तो मेरे दिमाग में ये चल रहा था कि एक्चुअली मैं आज की डेट में अगर मैं सोशल मीडिया की बात करूं, हर फाइनेंस इन्फ्लुएंसर तो खैर मैं नहीं बोलूँगा, नॉट एवरी वन, बट एक बड़ा तबका है फाइनेंस इन्फ्लुएंसर्स का जो ये सिर्फ ये शो करने की कोशिश करता है कि मैं सही हूँ या मेरी प्रिडिक्शन सही है।
हम्म हम्म
एंड पता नहीं आप, आप इससे अवेयर हो या नहीं, अभी रिसेंटली दो फाइनेंस इन्फ्लुएंसर्स, फिन इन्फ्लुएंसर्स जो भी बोल रहे, बोल सकते हैं, उनको रंगे हाथों पकड़ा गया है। रंगे हाथों कैसे पकड़ा गया है कि दे यूज टू क्लेम कि मेरे ट्रेडिंग से इतने प्रॉफिट है, इतने प्रॉफिट है।
आपने बताया था, आपने बताया था, हाँ।
हाँ, उनको रंगे हाथों पकड़ा गया है। और यही प्रॉब्लम है कि लोग बाग इन लोगों के पास क्यों चले जाते हैं, वो सर्टेनिटी प्रॉमिस कर रहे हैं, वो सर्टेनिटी के साथ जो है वो आपको ऐसी, ऐसा रिटर्न प्रॉमिस कर रहे हैं जो आपको कहीं नहीं मिल सकता है। और सारी गेम वहीं से बदलनी शुरू हो जाती है।
हम्म
आप अचानक से उनसे इतने कन्विंस हो जाते हो क्योंकि आपको लगता है कि ओहो, he will make it easy for me. अरे भाई, वो अगर वो अगर इसे ईजी कर सकता तो सबसे पहले अपने लिए ईजी करता। और जब अपने लिए, मैं आपको पता है ट्विटर पे कुछ भी क्यों नहीं लिखता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि यार मुझे नहीं पता है भाई क्या होगा, मुझे नहीं पता है।
हम्म
और अगर मैं कुछ लिख दूँ और वो ना हुआ तो मुझे तो बहुत बहुत दिक्कत होगी। और अगर मैं कोई चीज़ बोलता भी हूँ ना, आप मुझे कभी भी कुछ बोलते हुए सुनोगे ना मेरा किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, I always go with chances, probability.
हम्म
मेरे ओपिनियन में, आपने कई बार मुझे इसके लिए क्रिटिसाइज भी किया जाता है कि भाई तुम्हारे ओपिनियन में क्या, ये बताओ ना क्या होना। अरे ये बताता हूँ, अगर मुझे ये पता होता क्या होना है तो मैं यहाँ थोड़ा ना बैठा होता।
मैं तो सर इसमें मेरे पास इतने बढ़िया बढ़िया कोट्स पड़े हुए हैं, चार्ली मंगर वगैरह वाले, but I will skip the Charlie Munger quote.
Hmm,
Instead एक let's go to a story and I will start with a quote first.
hmm,
Philip Tetlock एक बहुत मशहूर एक ऐसा इंसान है जो फोरकास्टिंग को ही पढ़ता है, उसने किताब लिखी हुई है super forecasting.
हम्म, हम्म, हम्म,
So he says we need to believe. So Philip Tetlock says we need to believe we live in a predictable, controllable world. So we turn to authoritative sounding people who promise to satisfy that need. Number one. Um, इसका मॉर्गन हाउसेल का एग्जाम्पल है कि ये एक कॉलेज में होटल, जब कॉलेज में था होटल में एक वैले था, ये मेरे को बहुत बढ़िया लगा ये वाला एग्जाम्पल।
हम्म, हम्म। मैंने पढ़ा नहीं ये वाला।
आ, अच्छा ठीक है, तो basically I valet I valeted at a hotel in college.
हाँ प्लीज़। हम्म, हम्म,
Our team parked 10,000 cars a month and we banged one of them up every month, like clockwork.
हम्म, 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 Right.
10,000 cars per month. Management found this intolerable.
Hmm.
Every few weeks, हाँ नहीं मतलब कि वो भी क्यों हो रही है?
1 out of 10,000 intolerable. Hmm,
Every few weeks we'd be scolded for our recklessness.
hmm,
But one accident in 10,000 parks is pretty good.
hmm,
But try explaining that to your boss who had to file so many damage reports, they got to know the insurance claims adjusters by name.
hmm,
You'll get no sympathy. It's much easier to say, you guys are clearly being reckless. Slow down or you're fired.
hmm,
But this is, मतलब ये कितनी अद्भुत चीज़ है कि प्रोबेबिलिटी के हिसाब से, जैसे बोलते हैं ना कि फास्ट फूड कुछ कुछ खाने के अंदर आठ कीड़े तो मिल ही जाएंगे, अगर आप एक, एक किलो खाना लोगे तो आठ कीड़े मिल जाएंगे उसमें, या every year you eat thirty six human hair, ऐसे जो लिखते हैं, और हमें लगता है हो ही नहीं सकता, एक भी नहीं होना चाहिए।
hmm, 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 hmm,
But we are losing the war against probability.
Right, right. मतलब मेरे मेरे बहुत ज़्यादा थॉट्स नहीं है इस चीज़ के ऊपर, क्योंकि मैं जब पढ़ूंगा, समझूंगा, देखूंगा, तब मैं इसको प्रोसेस कर पाऊंगा।
No problem. तो आप, आप बताओ आपके पर्टिकुलर नोट्स क्या थे, आपके लिए ऐसी कौन सी इंसाइट थी जो आपने टेक अवे करी?
हम्म। मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट इंसाइट यही थी कि जो रिस्क है आप उसे देख नहीं सकते हो, तो आपको एक्चुअली में वही रिस्क है जिसको आप देख नहीं सकते हो।
हम्म।
कोई जब आपसे आके पूछते हैं ना इसमें कोई रिस्क तो नहीं है, और वो बोलता है कि नहीं, इसका मतलब वो देख नहीं पाया है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि हमें रिस्क की प्रिपरेशन ज़रूर करनी चाहिए। जैसे कि वो कैलिफोर्निया वाला एग्जाम्पल देते हैं, मुझे वो सबसे अच्छा लगा कि हो सकता है वो भूकंप सौ साल बाद आए, लेकिन आपको प्रिपेयर्ड आज ही रहना है। हो सकता है वो इमरजेंसी दस साल बाद आए, पाँच साल बाद आए, लेकिन आपको प्रिपेयर आज ही रहना है।
हम्म।
और दूसरी चीज़ इसके साथ जो फाइनेंस के वर्ल्ड में मैंने देखी कि जब भी आपको emergency fund की बात आए आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा बनाओ, जब भी डेट की बात आए थोड़ा सा कम लो, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपने एक डेट ले रखा है, आपके पास कुछ एस्टिमेशन थे कि मेरी इनकम इतनी है, मैं इतना ई एम आई जो बड़ा आराम से निकाल दिया करूँगा, लेकिन you don't know कि क्या ऐसी चीज़ हो जाए कि या मान लो यार बैंक ने इंटरेस्ट रेट ही बढ़ा दिया, जो कि अभी हुआ, जो कि अभी रिसेंटली हुआ, या मान लो आपको कोई और लोन लेना पड़ गया किसी इमरजेंसी के चलते हुए, आपके पास वो कुशन होगा, आप हमेशा सुखी रहोगे, आप हमेशा सर्वाइवल मोड में रहोगे, लेकिन वो कुशन नहीं होगा तो आपको बहुत दिक्कत होने वाली है।
हम्म। हम्म। हम्म।
So this was one of my biggest learning from this.
I, I think one of the mis- mistakes we make, और आप, आप बताना, what do you think about this? I just realized, is that when we plan for our future, financially or otherwise, we assume the future is very linear with a few events, and the future, we're gonna face the future with the same calm mind by with which we're planning the future. And we never anticipate कि लाइफ डायनामिक होती है। ऐसा नहीं है कि अगर मैंने तीन महीने के बाद के लिए प्लान कर रखा है तो उसके बीच में सब कुछ प्रिडिक्टेबली चलेगा। मैं हर रोज़ सुबह जाऊंगा, अपनी कॉफ़ी पीऊंगा, अपना काम करूंगा, कुछ नया नहीं होगा और तीन महीने बीत जाएंगे और उसके बाद जो मैंने चीज़ प्रिडिक्ट करी थी ना वो हो जाएगी। इंस्टेड आप जाते हो एक दिन सडनली कोई बंदा आ जाता है, बोलना मेरे को आपसे मिलना है सर, बहुत ज़रूरत है, और पता लगता है कि वो आपके किसी जुड़वा भाई को जानता है, एंड सडनली आपकी ज़िंदगी की ट्रेजेक्टरी बिल्कुल ही कहीं और जा चुकी है।
राइट.
जो आप फॉरकास्टिंग फरीदाबाद में करके बैठ रहे थे, हो सकता है आप अलवर में अपने जुड़वे भाई को तलाश में कर रहे हो। बट हमारी ये प्रॉब्लम है कि हम जब प्लानिंग करने बैठते हैं, जब आप भी फाइनेंशियल प्लानिंग करने बैठते हो, ये आप डायनामिज्म को कैसे वीड आउट करते हो?
आंसर अभी आपने दिया था vinamre, आपको अगर चांसेस अपने सक्सेस के बढ़ाने हैं तो आपको प्रोबेबिलिटी में बात करनी पड़ेगी। जब आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी पे आ जाते हो ना तो ही गलती होनी शुरू हो जाती है। अगर मैं अपने फाइनेंस को प्लान करता हूँ और मैं बहुत दो तीन महीने में एक बार बैठ के मैं देख लेता हूँ मेरा कॉर्पस किस डायरेक्शन में जा रहा है, मुझे पैसों की नीड कहाँ पे आने वाली है, क्या आने वाला है, तो मैं जब भी करता हूँ ना, इवन मेरे साथ भी कोई बैठा होता है, ऑब्वियसली मेरी टीम में से एक दो लोग हमेशा मेरे साथ होते हैं जब मैं ये चीज़ प्लान कर रहा होता हूँ, तो हमेशा मैं तीन चार परसेंटेज लगा के देखता हूँ। मैं सिर्फ ये नहीं देखता कि बारह परसेंट आएगा तो क्या होगा, मैं एक बहुत ही पेसिमिस्टिक रिटर्न भी ले लेता हूँ। इवन मैंने अपनी जो इन्वेस्टमेंट कर रखी है मैंने उसमें से सोच रखा है कि ट्वेंटी फाइव परसेंट जीरो हो जाएगी, 25% जीरो हो जाएगी, मैं इस चीज़ के लिए तैयार हूँ।
हम्म।
मान लो अगर मैंने 20 करोड़ रुपए इन्वेस्ट कर रखे हैं, मैं तैयार हूँ कि मेरे 5 करोड़ रुपए मिट्टी में मिल जाएंगे। 15 करोड़ रुपए के लिए मैं तैयार हूँ कि ये मुझे 8, 10, 12% रिटर्न दे सकते हैं। आई थिंक इससे ज़्यादा आप मतलब इससे ज़्यादा नेगेटिव थॉट प्रोसेस के साथ मैं नहीं चला सकता। अगर मैं एक बार को और अगर लंबा थॉट प्रोसेस लूँ तो शायद मैं बोल दूँ कि चलो 10 करोड़ भी जीरो हो जाएंगे।
हम्म।
तो मैं उस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुका हूँ, मैं उस चीज़ को एक्सेप्ट कर चुका हूँ। Somehow it helps me. Again किसी को शायद हेल्प ना करे, मुझे तो बहुत हेल्प करता है। क्या रूटेड रहने में, किस चीज़ में हेल्प करता है? ओवर एक्सपेक्ट ना करने में। किस चीज़ में हेल्प करता है? अननेसेसरली एक, एक बबल में जीने, बबल में ना जीने के लिए हेल्प करता है। क्योंकि अगर मैं सोच लूँ कि यार इस पर तो 15% आना ही आना है, तो मैं, मैं गलत सोच रहा हूँ और वो 15% नहीं आएगा, मेरे को इफेक्ट करेगा।
हम्म। आप क्या रेकमेंड करते हो कि इंसान को अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए कितना वक्त लगाना चाहिए कि ऑन अ डे, लाइक एक तो होता है day to day expenses, day to day incomes, एक होती है एक्टिव इनकम, एक ही long term strategic planning. Like how many hours in a week और in day should someone spend on looking at how their finances will change?
देखो यार, अगर आप एक आम व्यक्ति हो, आम व्यक्ति से मेरा मतलब है अभी आपकी जॉब शुरू हुई है, आपका एक, एक इंडियन एवरेज पैकेज है, राइट, जो एक, एक ठीक ठाक कॉर्पोरेट में या एक अच्छी एमएनसी में आपका जो एवरेज पैकेज लगता है, हाँ, 12 LPA, 8 to 12 LPA आपका पैकेज है, तो आपको तो ज़्यादा थॉट देना ही नहीं है।
Hmm. Let's say 12 LPA, let's say 8 to 12 LPA, हाँ।
आपको वही HIP, TIP और SIP, इन तीनों पे ध्यान देना है। और इन तीनों पे ध्यान देने के लिए आप क्वार्टरली भी एक बार बैठ जाओगे ना तो भी बहुत है। स्टेप 1, आप अपना एक हेल्थ इंश्योरेंस लें, चाहे आपके ऑफिस ने भी आपको दे रखा हो, आप उससे हट के भी एक हेल्थ इंश्योरेंस लें।
हम्म।
स्टेप 2, आप टर्म इंश्योरेंस के लिए अप्लाई करें, आपको अपनी एलिजिबिलिटी चेक करनी पड़ेगी, आपको टर्म इंश्योरेंस मिलेगा या नहीं मिलेगा, मिल रहा है तो वो लीजिए। स्टेप 3, आप 3-4 अच्छी म्यूचुअल फंड स्कीम को ढूंढिए, उनके अंदर इन्वेस्ट कीजिए। 3-4 म्यूचुअल फंड स्कीम जो आपके रिस्क एपेटाइट से, आपके इन्वेस्टमेंट होराइजन से, आपके ओवरऑल पर्सनालिटी से मैच करती हो। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ? आप और साथ-साथ में आपके टाइम होराइजन से मैच करती हो। अगर आप बहुत लंबे समय के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं, आप लार्ज कैप में पैसा मत डालिए। आप कुछ रिस्क, थोड़ा सा कंपैरेटिवली कम रिस्क लेना चाहते हो, आप लार्ज कैप में Index fund, Index fund के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हो, राइट। आपको लगता है यार मुझे तो 10-15 साल तक इन पैसों की ज़रूरत ही नहीं है, आप थोड़े रिस्की बेट्स ले सकते हो, कैलकुलेटेड रिस्की बेट्स आप ले सकते हो, आप स्मॉल कैप, मिड कैप ऐसे म्यूचुअल फंड्स के अंदर जा सकते हो। अब एक बार आपने इसमें अपनी SIP करवानी है, क्वार्टरली आपने उसको रिव्यू कर लेना है। जिस फंड में आपने इन्वेस्ट किया है उसकी भर भर के डॉक्यूमेंटेशन उनकी वेबसाइट पे मिल जाती है। 4-5 बेसिक टर्म्स होते हैं, उनको आपने क्वार्टरली देख लिया, वेल एंड गुड। कोई म्यूचुअल फंड आपका लगातार 2-3 क्वार्टर परफॉर्म नहीं कर रहा है तो आप बैठ के एक बार सोचिए, मैं ये नहीं बोल रहा कि बेच दीजिए, बैठ के सोचिए कि क्या अंडरलाइंग रीजंस क्या हो सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि बहुत सॉलिड अंडरलाइंग रीजंस नहीं है, कुछ एक्शन मत लीजिए, चलने दीजिए।
हम्म।
मेरे साथ हुआ है, मेरे एक म्यूचुअल फंड ने 18 महीने तक लगातार कुछ परफॉर्मेंस ही नहीं दी और वो मेरे टॉप परफॉर्मिंग म्यूचुअल फंड है।
हम्म।
राइट। मैंने उसको देखा, मैंने देखा फंडामेंटली मुझे कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है, जिस शेयर में इन्वेस्ट करते हैं मुझे कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है, चलने दिया। तो आपको कुल मिला के क्वार्टरली अगर आप आधा पौना घंटा दे सकते हैं एक आम आदमी, तो वो अपनी फाइनेंशियल लाइफ आराम से मैनेज कर सकता है, अपने इन्वेस्टिंग को वो आराम से मैनेज कर सकता है, राइट।
हम्म। हम्म।
मैं अजम्पशन यही है कि आपका बिजनेस नहीं है, आपको जीएसटी, इनकम टैक्स, इन सब की कोई टेंशन नहीं है, आप वही आठ से बारह लाख का आपका पैकेज है, आप उसमें काम कर सकते हो बहुत आसानी से। इसके अलावा आपको क्या सोचना चाहिए, आप अपनी जॉब में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीमेंट ले सकते हैं, आप और साइड हसल में कैसे जा सकते हैं without compromising the quality of work you will be doing in your job. या तो आप अपनी जॉब में ही और आगे अपने आप को एनहेंस करो, वहाँ पे अपने पैकेजेस बढ़वाओ, वहाँ पे अपने आ, अच्छा प्रीमियम पैकेज लो, या फिर आप एक साइड हसल बनाओ, लेकिन फिर उस केस में ऐसा ना हो कि आपका कोर में कोई दिक्कत ना आ जाए।
हम्म।
इतना ही बहुत है एक आम व्यक्ति के लिए। जो व्यक्ति बहुत पैसे कमा चुका है तो उसको फिर आगे you know, जैसे कि मैं बहुत सारे अपने दोस्तों को जानता हूँ जिन्होंने अच्छे पैसे कमा लिए हैं, ज़्यादातर लोग अब जानते हैं कि उस पैसे को कैसे मैनेज करना है, क्योंकि उन्होंने पैसे को खुद बनाया है, उन्होंने एक एक स्टेप खुद लिया है।
हाँ।
तो ज़्यादातर लोग ये कह लो कि मैं थोड़ी सी फ्रेटर्निटी बायस है, कुछ लोग कॉमर्स वाले, ज़्यादा कॉमर्स वालों को मैं जानता हूँ, तो उनको आइडिया है कि उस पैसे को कैसे मैनेज करना है। अगर आपको आइडिया नहीं है तो मैं सजेस्ट करूँगा कि भाई एक फाइनेंशियल प्लानर के पास चले जाओ, आपके पास करोड़ों रुपए हैं तो आप तीस चालीस पचास हज़ार लाख रुपए की फ़ीस देने से क्यों घबरा रहे हो, वो आपको सही गाइड कर देगा।
आपके हिसाब से ये कि, किताब से अलग आपकी अपनी जो अंडरस्टैंडिंग के अंदर आपके कांटेक्ट में बहुत सारे लोग आते होंगे, आपने कॉमर्स का जिक्र करा, सी एस का करा, ठीक है, अब आप अब आप मेरे और प्रखर जैसे लोगों को भी जानते हो, हालांकि उसका तो सी ए बैकग्राउंड है, मेरा नहीं है।
हम्म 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 हम्म
मैं ना एक ट्वीट लिख रहा था क्योंकि मेरे को स्टार्टिंग में लगता था कि आपकी आर्टिस्टिक स्किल्स आपकी पुअर अकाउंटिंग को एक्सक्यूज़ कर देती हैं, और ये एक बहुत कॉमन वो है, ठीक है, या फिर बिकॉज आपको लगता है आप आर्ट बना रहे हो, और मुझे नहीं लगता अब हम आर्ट बना रहे हैं, कंटेंट एक बिजनेस होता है, जो भी इंसान बोलता है ये मेरा आर्ट है, उसको अपनी पेंटिंग बनानी चाहिए, उसको पेंटिंग या ड्राइंग।
हम्म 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 राइट। नहीं नहीं, पेंट मैं बीच में रोक रहा हूँ, पेंटिंग या ड्राइंग नहीं, ये भी आर्ट फॉर्म है, लेकिन ये आर्ट फॉर्म तभी तक है जब तक आप इससे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रख रहे हो।
हाँ
The day you start expecting money out of some art form, तो फिर वो आर्ट फॉर्म प्लस बिजनेस बन जाता है और वहाँ पे आपकी आर्ट आपके अकाउंटिंग को एक्सक्यूज नहीं कर सकती है।
ठीक, करेक्ट, इसी इसी से आते हैं। So I can tell you sir, मैंने हालांकि मेरे को भी पसंद है कोर्सेज वगैरह लेना, ये सब चीज़ें करना, I am a big believer in mentors, courses, everything, but the lessons I have learned and how मेरा राइट ब्रेन होता है क्रिएटिविटी का, लॉजिक का लेफ्ट ब्रेन होता है, पता नहीं कौन सा होता है।
नो आइडिया।
जो भी लॉजिक वाला ब्रेन होता है ना, वो स्टार्टिंग वाले ईयर्स में इतना शट ऑफ रहता था, क्योंकि अपने ओरिजिनल क्रिएटिव एक्सप्रेशन को आना बहुत ज़रूरी था।
हम्म हम्म हम्म
मैं बोलूँगा कि मेरी क्रिएटिविटी जो मैं एक्सप्रेस करता हूँ वो कम हो गई है, प्राइवेटली बढ़ गई है, पर thank God I think like a businessman now.
हम्म। हम्म।
और ये मैं इंडिपेंडेंटली कह रहा हूँ कि मेरे पापा बिजनेसमैन है, उनकी नर्चरिंग थोड़ी सी है, लेकिन वो इतना ऐसा भी नहीं है ना कि मैं चौबीस घंटे उनका बता रहा हूँ कि मैं उन्हीं की जैसा बन गया।
हम्म। हम्म।
बट जब मैं देखता हूँ अपने आसपास बहुत सारे ऐसे लोग हैं, and you know the world needs great art, क्योंकि उनके बिना हमारे पास कुछ ड्रीम करने के लिए ना होता।
हम्म। हम्म।
कुछ लोगों को वो करना चाहिए। Do you think there are certain personality types who will never ever make money, even if they make filthy amounts of money but lose it? कुछ ऐसे ट्रेट्स होते हैं लोगों के अंदर जो आपके नज़दीक आए हों, ये आपने बड़ी उम्मीदें रखी हो, यार ये बंदा तो करेगा, और उसने बिल्कुल गुड़ गोबर कर दिया हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं ट्रेजेडी वगैरह की बात नहीं कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। मैं पहले अपना एक थॉट आपको बताता हूँ। आप बहुत जल्दी ना अपनी क्रिएटिविटी को और आर्ट फॉर्म को मिस करने लग जाओगे, वो ख़त्म हो जाएगी धीरे धीरे, क्योंकि आपने एक बिजनेसमैन की तरह सोचना शुरू कर दिया और मेरी हो चुकी थी।
हम्म
अब बहुत पैसे आने के बाद मैंने फिर से दो मिनट के लिए बिजनेस को साइड में रख के जब सोचना शुरू किया तो मुझे लगता है कि मैं फिर से वो स्पार्क मेरे अंदर आ पा रहा है, मैं टीचिंग में वो स्पार्क फिर से लेके आ पा रहा हूँ जो शुरुआत में होता था, क्योंकि शुरुआत में वो आर्ट फॉर्म थी, टीचिंग इज एन आर्ट, मैं तो उसको आर्ट ही मानता हूँ।
हम्म
और राइट,
it is it is it is.
तो पहले वो स्पार्क था, पैसों की चिंता थी नहीं, फिर पैसे आने लग गए, बहुत आने लग गए, बहुत ज़्यादा आने लग गए, तो वो बिजनेस बन गया बहुत एकदम कोर। अब मैंने अपने आप को बिल्कुल उससे डिटैच कर लिया है, अब मैं कोई बिजनेस डिसीजन लेता ही नहीं, मैं पढ़ाता हूँ सिर्फ, राइट, क्योंकि मैं बीच में ये मिस करने लग गया था अपनी टीचिंग के आर्ट, आर्ट वाले एस्पेक्ट को।
Hmm
तो एक तो ये है कि आप भी इसको मिस करने लग जाओगे।
hmm
As far as second question is concern, मैंने अपनी लाइफ में इतनी क्लोजली ऐसे किसी को नहीं देखा कि जो बहुत ही यू नो फिल्दी रिच था और उसके बाद वो ज़ीरो हो गया। बट मैं बहुत सारे ऐसे स्टोरीज सुनता आया हूँ, खासकर स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज़ की, कि जो बहुत अब एक टाइम पे अपना अंधा पैसा कमाते थे स्पोर्ट्स के थ्रू या और जो भी उनको ब्रांड एंडोर्समेंट मिलती थी उसके through, but they go you know they went broke. और दे वेंट ब्रोक तो मैं अगर मैं उसके रीज़न सोचने की कोशिश करता हूँ या कोई पढ़ने की कोशिश करी, wrong financial decisions, wrong mentors as far as finance is concern, right. और मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ, मैं उसको फ्रेम नहीं कर पा रहा हूँ,
hmm
स्केप्टिसिज्म की कमी होना, राइट, स्केप्टिसिज्म की कमी होना, over reliance on people near you, right, not doing your financial review periodically, ये वो कुछ रीजंस हैं जो मुझे समझ आते हैं, राइट।
hmm रेफरेंस और ट्रस्ट को फाइनेंस के अंदर भी ले आना, अपने पर्सनल फाइनेंस में।
यस यस यस, एंड वो एक बहुत बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाती है, बहुत बड़ी मिस्टेक हो जाती है। एंड ऑनेस्टली ऐसी ट्रस्ट वाली मिस्टेक्स मैंने भी करी हैं, राइट, बट
हम्म
मैं ये नहीं कह रहा कि मेरा वो डिसीजन हंड्रेड परसेंट सही थे, बट कहीं ना कहीं मेरी वो रिक्वायरमेंट भी थी। मैंने उस पर अभी मैंने पर्टिकुलरली एक दो चीज़ें मैंने डील करी हैं मैंने, एंड I know मैं उसमें थोड़ा सा लॉस में हूँ, बट मुझे वो पोर्टफोलियो में वो वाला आइटम मुझे अपने पोर्टफोलियो में चाहिए था।
हम्म।
मैंने किसी के थ्रू वो डील करी, मैं बहुत ज़्यादा उसके बारे में नहीं बोलूँगा because this podcast goes out and <laughs> अगर वो व्यक्ति भी सुनेगा तो थोड़ा ऑड होगा। And I am maintaining my relationship with that person also. मुझे पता है कि बीच में क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, और शायद मैंने वो क्यों एब्जॉर्ब कर लिया मैं आपको बताऊँ, मैं सरदर्दी कम चाहता था। अगर उस सरदर्दी के लिए, उस सरदर्दी को बचाने के लिए, उस एफर्ट को बचाने के लिए, उस इन्वॉल्वमेंट को बचाने के लिए I need to pay something, तो I will pay, I will pay it, right.
hmm.
But कभी कभी जब बहुत ज़्यादा लोगों के पास पैसा होता है और वो बिल्कुल ही एकदम, जिसे बोलते हैं ना, मेरे को एग्जैक्ट वर्ड नहीं मिलता, वो बिना एग्जामिन किए हुए डिसीजन जब ले लेते हैं तो गलतियाँ होती हैं।
आ, मेरे पापा ने भी बात बोली, अनुराग कश्यप ने भी बात बोली कि जब लोग आप अगर बड़े उसमें सच्चाई कर रहा है तो छोटी मोटी चोरियाँ कर रहा है, कई बार आपको उसको जाने देना होता है। कई बार ऐसा होता है कि आ, आपको पता है you are getting the short end of the stick, but long term harmony is more important.
Right, right,
So as long as you have the financial means you can absorb that loss.
right,
क्योंकि अगर आप पाई पाई का हिसाब लेने के लिए किसी के पास पहुंचोगे, it usually means it's the start of the end of that thing, right?
right,
तो if you are the bigger guy, the generous guy, you have to let some things go.
right. इसको बिजनेस में भी बोला जाता है ना, जो जब मैनेजमेंट पढ़ाई जाती है तो उसमें बताया जाता है कि if you will try to control everything you will end up controlling nothing.
Hmm
तो वही वाला फंडा है। और मैं अगर मैं इस कॉन्टेक्स्ट में बात करूँ जिसमें हम लोग बातचीत कर रहे थे, तो ज़्यादातर लोग I think इसलिए ही बैंकरप्ट हो जाते हैं बहुत पैसा कमाने के बाद भी। एक तो रॉन्ग फाइनेंशियल डिसीजंस तो हैं ही, and keeping wrong people in your company जो आपको मिसगाइड कर सकते हैं, जो आपका, जो आपको एक्सप्लॉइट कर जाते हैं कभी कभी, राइट। तो आपको ये बहुत ध्यान रखना है, आपको स्केप्टिसिज्म एक्सरसाइज करना है, आपको फाइनेंशियल रिव्यूज़ जो है वो ज़रूर करने हैं। आप एक बार उठा के अपनी you know finances को ज़रूर देखो कि भाई उसमें क्या चल रहा है, बेसिक इनफ्लो आउटफ्लो समझो।
hmm
हमेशा एक अपना एक जब you know emergency fund की हम बात करते हैं आम जनता के लिए, जब आपके पास बहुत पैसे हो ना, अपने कंफर्ट फंड भी बनाओ। कंफर्ट फंड क्या है कि इस फंड को जब मेरे पास है तो मैं you know मैं थोड़े आराम से सो सकता हूँ, मुझे कोई टेंशन नहीं है कि मैं अगर पूरी ज़िंदगी भी अगर कुछ ना कमाऊँ तो भी मैं चल सकता हूँ, या मैं अपनी ज़िंदगी के आने वाली ज़िंदगी के एक सब्सटैंशियल पार्ट में कुछ ना कमाऊँ तो भी जो है मैं सर्वाइव कर जाऊँगा।
hmm hmm
मैं उसे बोलूँगा कि वो कंफर्ट फंड भी आपके पास जो है होना चाहिए। और अगेन जो हमारे घर वाले बोलते हैं ना कि हमें पहले समझ नहीं आती थी कहानी कि जितनी चादर हो उतने ही पैर जो है वो पसारने चाहिए या कुछ ऐसा। तो इसको देखने के दो तरीके हैं, आप अपनी चादर भी बड़ी कर सकते हो, but at the same time उस बड़ी चादर से भी ज़्यादा पैर नहीं पसारने, राइट।
करेक्ट.
तो आप अपने सोर्सेज ऑफ इनकम भी बढ़ाओ, आप सारी चीज़ें करो, but at the end of the day please आप अपने जो मीन्स है उनके बिलो ही रहने की कोशिश करो।
Hmm.
But I think it is said so many times that Naval Ravikant ने इतनी बार बोला है कि if you live below your means you'll enjoy a freedom that you never want, that, that you, that you can otherwise never enjoy.
Right.
I will ask you an honest question from my own heart.
Hmm.
अपने मीन्स के बिलो रहना और ज़्यादा पैसे आने पे री इन्वेस्ट करना है किसी चीज़ में कि यार इससे एक्सपैंड होगा, उसमें उन्नीस बीस का फ़र्क होता है सर कि कब मैं कोई पैसे सेव कर रहा हूँ और मुझे पता है मुझे ज़रूरत नहीं है, और कब मुझे लगता है कि यार ये चीज़ लेके ना तो और आगे बिजनेस आएगा ही।
हम्म। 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 हम्म।
दैट होल इस, इस कैपिटल को एलोकेट कर देते हैं इसके अंदर और अब हमारा ये भी एक अब डिपार्टमेंट रहेगा।
हम्म।
या एग्जाम्पल अगर किसी को कॉन्क्रेटाइज करना है तो अगर दस लाख रुपए आए हैं तो ये नहीं कि सेविंग्स में डालना है उसका तीस चालीस परसेंट या बीस परसेंट जितना भी है, एक काम करते हैं आठ लाख का कैमरा ले लेते हैं क्योंकि उससे ना और पैसा आएगा।
हम्म। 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 हम्म।
अब री इन्वेस्टिंग करने का ऐसी पर्टिकुलर डोमेन के अंदर कोई लॉजिक तो है नहीं कोई, बट लोग तो यही कहते हैं कि देखो अगर आप कुछ कमा रहे हो, आसपास के जो स्मार्ट लोग होते हैं कहते हैं तो उसको री इन्वेस्ट करो, बिजनेस और ग्रो करेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये इतनी सिंपल सी लाइन है, but when you go to unpack it you realize that it might not always work and it can still keep you poor.
hmm. Right. Uh, मुझे इसमें दो तीन इनहेरेंट फ्लॉज लग रहे हैं इस बात में।
जी।
एक तो ये कि मैं तो बिग फ़ैन हूँ री इन्वेस्टिंग का, और मैंने अपने बिजनेस में किया भी है और मैं उसके रिटर्न्स रीप भी कर रहा हूँ बहुत ज़बरदस्त तरीके से।
बट आप उसे कैलकुलेट कैसे करते हो?
मैं उसे कैलकुलेट ऐसे करता हूँ, भाई ये कोई बोस्ट की तरह ना ले इसको कि यू नो कि शो ऑफ की तरह ना ले किसी भी तरीके से। यार मैं बोलूँ कि ना बोलूँ, मैं इसमें ना मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि लोग बाग शो ऑफ की तरह ना ले।
नहीं, कोई बात नहीं, मैं आप, आपकी बात को क्वेश्चन करने के लिए मैं बोल देता हूँ। जैसे कि पचहत्तर हज़ार रुपये का कैमरा था, बहुत दिल पे हाथ रख के, पहले स्टार्टिंग की बात है जब हमारा हम we, we were not making that much money, so बहुत मुश्किल से लोन लेके मैंने अपने फादर से ही बोला कि यार ये अगर हो सकता है तो प्लीज़, क्योंकि ना हमारे बहुत ही सडियल कैमरा है।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
और बाय द वे जो भी लोग कर रहे हैं, अगर आपको स्टार्ट करनी है पॉडकास्टिंग अपने फ़ोन से भी कर सकते हो।
हम्म, एग्जैक्टली।
मेरे शो के अंदर प्रोडक्शन वैल्यू ना बिल्कुल अनकम्पेरेटिव हो गई थी, और वो कैम कॉर्डर्स ना they were just not fit for the time.
हम्म। हम्म।
So I was very afraid कि प्रोडक्शन में एक बार बढ़ाएँगे तो we can never go back from there.
हम्म।
You know like अगर मैं फोर के पे जाऊँगा तो मेरे को फोर के ही मेंटेन करना पड़ेगा, because you can upgrade not downgrade at least in a public show.
हम्म। राइट। राइट। हम्म।
मुझे पता है मेरी ज़िंदगी के अंदर इतना बड़ा आई एम पी एस पहले मैंने शायद अपने करंट अकाउंट से सेविंग्स अकाउंट के अंदर करा था विड्रॉल में।
हम्म, हम्म।
मैंने कभी किसी मर्चेंट को इतना वो नहीं दिया था जितना मैंने एक दिन में सामान खरीदा था सारा का सारा, और मेरी हलक मुँह से बाहर निकलने वाली थी क्योंकि हिम-, हिम्मत नहीं होती सर।
हम्म।
शायद आप अभी आप ऐसे आप योडा की तरह सेंसेई की तरह बैठे हो क्योंकि आपने सेवन फिगर्स एट फिगर्स सब कुछ ऐसे आराम से देखा है, but now I can say retrospectively अच्छा डिसीजन था, but you can't say that always no.
नहीं, नहीं होती, नहीं, मैं I, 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 I can, I can feel it. हम्म। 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 मैं इसको स्क्रैच से शुरू करता हूँ।
जी।
मैं जब मैं टीचिंग करियर में आया तो मुझे हमेशा से था कि मैंने ना वाइट बोर्ड पे नहीं पढ़ाना है, पढ़ाना ही नहीं है।
हम्म।
मैं प्रोजेक्टर के थ्रू पढ़ाऊँगा और प्रोजेक्टर के थ्रू मैं अपना पेन टैबलेट अटैच करूँगा और पढ़ाऊँगा। फर्स्ट जो फर्स्ट अर्निंग जो एक ऐसे इंडिपेंडेंट इवेंट से मैंने करी, इंडिपेंडेंट इवेंट जो मैंने लॉन्च किया और जो हिट रहा, राइट, जिसमें चालीस बच्चे आके बैठ गए, जिसमें एक दिन में मैंने चालीस हज़ार रुपये आते हुए देखे, राइट। अब वो एक दिन में चालीस हज़ार रुपये आना बहुत बड़ी बात नहीं है क्योंकि वो महीने में एक बार होता था, राइट।
हम्म।
तो ऐसा ना सोचें कि भाई वो हर दिन ही चालीस हज़ार आ रहे थे, वो महीने में एक बार एक दिन में चालीस हज़ार रुपये आते हुए देखे। एंड पता नहीं ये सही था या गलत था, वहाँ पे वो इवेंट चल रहा है, हमारे पास चालीस हज़ार रुपये पड़े हुए हैं, दूसरी फैकल्टी पढ़ा रही है, मैं उठ के जाता हूँ और एक आईपैड खरीद के ले आता हूँ। दो हज़ार ग्यारह की बात कर रहा हूँ मैं, मेरे पास वही पैसे थे कि उतने ही पैसे थे मेरे पास।
लोगों ने कैश पे करा था।
हाँ, उस समय कैश बहुत चलता था।
आपने कैश इकट्ठा करा, कोई पढ़ा रहा है, आप बाहर गए हो एप्पल स्टोर पे
हाँ हाँ, नेहरू प्लेस में था मैं, मैं आ, वो पढ़ा रहा, फैकल्टी पढ़ा रही है और मैं जाता हूँ, मैं जाके आईपैड ले आता हूँ।
इवेंट के बीच में।
क्यों? मुझे लगता था कि यार, मैं आपको वो बता रहा हूँ कि अगेन एक तो आपने वो क्वेश्चन तो दे ही दिया, बट फिर भी ये मेरे मैंने किया, ये मेरे मेरे पैसे थे, ये मैंने अपने हिसाब से उसको किया, इट हेल्प मी, राइट। तो आप अपने बारे में सोचें क्या करना है। मुझे ऐसा लगता था इससे मेरी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, राइट। मुझे ऐसा लगता था कि इससे मैं क्रिएटिव बन पाऊँगा, मेरे टीचिंग प्रोसेस को मैं क्रिएटिव बना पाऊँगा, अपने नोट मेकिंग प्रोसेस को मैं क्रिएटिव बना पाऊँगा।
हम्म।
वो आईपैड आज भी मेरे पास है, दो हज़ार ग्यारह में लिया था, आईपैड मिनी लिया था, right. That was my first Apple product, मैंने आईफोन से पहले आईपैड लिया था, राइट।
हम्म।
और एक्चुअली में it help me a lot teaching process में। मैंने कभी वाइट बोर्ड पे पढ़ाया नहीं, मैंने हमेशा उसी के थ्रू पढ़ाया, हमेशा उसी के थ्रू पढ़ाया मैंने। फरीदाबाद में मेरे पास छोटा सा क्लासरूम था, उसके अंदर बीस लोग बैठ सकते, प्रोजेक्टर लगा रखा था मैंने कि उसी से पढ़ाना है, राइट। और प्रोजेक्टर पे भी इन्वेस्ट मैंने ही किया था अपने पैसों से, राइट।
हम्म।
आज भी वो प्रोजेक्टर रखा हुआ मेरे पास, पैनासोनिक का कोई मॉडल था।
खैर वो तो आपकी मशहूरियत है, आप कोई गैजेट जाने नहीं देते अपने।
हाँ, तो अब मैं आता हूँ करंट सिचुएशन क्या है। करंट सिचुएशन ये है कि मेरे पास कुछ ज़्यादा ही गैजेट्स हैं आज की डेट में, बट जो आप बात बोल रहे थे कि री इन्वेस्टिंग वाली बात, मैं लैपटॉप्स लेने से कभी पीछे नहीं हटता, कभी भी।
हम्म। हम्म।
अगर एक की ज़रूरत है, अब मैं अगेन थोड़ा सा डरता हूँ ये सब बोलते हुए।
सर आप बोलो ना, बेझिझक बोलो।
मेरे तीन वर्क स्टेशन है, तीनों पे अलग मैकबुक प्रो रखा हुआ है।
हाँ।
मैं नहीं चाहता कि मैं यहाँ से उठा के वहाँ ले जाऊँ उसको। मैंने सेटअप ऐसे बना रखे हैं स्टैटिक, मैं जाऊँगा बटन ऑन करूँगा, रिकॉर्डिंग शुरू करूँगा। मुझे ये नहीं चाहिए कि मुझे और एक मैकबुक मेरे पास अलग से ट्रैवलिंग के लिए, मैं अपने सिस्टम्स को नहीं छेड़ता।
हाँ। हाँ।
अगर मैं उसे छेड़ूंगा, मुझे वापस अपने सिस्टम को असेंबल करने में जितनी तारें, जितनी उसके अंदर सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, दस से पंद्रह मिनट लगने वाले हैं, जो मैं नहीं चाहता।
उतने में आपकी फ्लो ही टूट जाएगी।
कैमरास की बात कर रहा हूँ, मेरे पास दो ए सेवन फोर हैं, जिसमें ए सेवन फोर पता नहीं अब कितने का आता है, कितने का आता है कुछ पता है? ए सेवन एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास आता है। वो दोनों स्टैटिक है, उनको मैं हिलाता नहीं हूँ, वो अलग, मतलब दो स्टेशन है तो दो पे अलग अलग लगे हुए हैं वो, right.
हम्म।
This is what I do, what I call reinvesting. और मुझे ऐसा लगता है, अगेन मेरा थॉट प्रोसेस गलत भी हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है अपने लिए कि मेरे अगर दिन में तीस से चालीस मिनट बच जाते हैं तो मैं तो इससे बहुत पैसा बना रहा हूँ।
हम्म।
अगर मैं मैं अपने एक घंटे की वैल्यू क्या लगाता हूँ, अगर मैं उससे इसको कंपेयर करके देखूँ कि मैं दिन में चालीस मिनट बचा रहा हूँ तो मैं तो बहुत कुछ अर्न कर रहा हूँ इससे।
करेक्ट। हम्म। हाँ करेक्ट। प्लस आप अ, क्या कहते हैं महीने के बारह सौ मिनट बचा रहे हो और फिर हम तो compounding कर करके आप साल में इतने बचा रहे हो और लाइफ टाइम के अंदर।
राइट राइट।
That is that is true.
और You know फिर वहीं आते हैं, what is the purpose of money? To buy time, right.
या
Sometimes I feel, ये भी एक फीलिंग है कि ये तो मैंने आपको अच्छी अच्छी बातें बता दी जो जिससे मैं टाइम बचा रहा हूँ, लेकिन मेरे पास गैजेट्स कुछ और भी ज़्यादा ही हो गए हैं, मतलब कुछ ऐसा लगता है वेस्ट भी हो रहे हैं पड़े पड़े, जैसे कि माइक्स की बात मैं हर बार करता हूँ, माउस की बात मैं हर बार करता हूँ, तो वेस्ट भी हो रहे हैं।
हाँ। हम्म।
एंड कैमराज मेरे पास इतने पड़े हुए हैं, मेरे पास दो ए सिक्सटी फोर हंड्रेड भाई किसी को खरीदना तो बता देना, राइट। एक कम से कम दो एटी डी है, एक सेवेंटी डी है, एक जी सेवन मार्क थ्री करके कुछ आता है कैनन का, केसी नाइस्टैट को देख के मैंने दो बार खरीदा था, दोनों बार यूज़ नहीं किया, एक अपने भांजे को दे दिया, एक मेरे पास एज इट इज़ पड़ा हुआ है पैक्ड, राइट। तो मैंने इसमें बहुत लूज़ भी किया है, अनडाउटेडली मैंने इसमें बहुत लूज़, बट अब मैं इसको बिजनेस री इन्वेस्टमेंट नहीं मानूँगा ना। बिजनेस री इन्वेस्टमेंट तो मेरी यही है, जैसे कि you know mics या लैपटॉप्स जिनको मैं यूज़ करता हूँ, जिनको मैं, जो मेरे लिए क्या, हाँ हाँ हाँ, मतलब अब उन पे भी मैंने बहुत इन्वेस्ट करना शुरू किया हुआ है।
हम्म। पर्सनल पर्सनल टीम में पर्सनल लोग। हम्म।
मैं अपनी टीम को भी बोलता हूँ कि आपको अगर नहीं मिल रहा है कोई व्यक्ति ढंग का तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा और सैलरी बढ़ा के हम किसी एक अच्छे व्यक्ति को लेके आ सकते हैं।
सो इसी like before we end things about this book, अगर हम कॉन्क्रेटाइज कर सकते हैं how to do successful reinvesting in your own business.
हम्म, हम्म। यार ये एक बड़ा पर्सनलाइज्ड क्वेश्चन है।
अच्छा ठीक है।
किसी को मेरे द्वारा किया गया खर्चा बहुत ही एक्सेसिव और यू नो फिजूल लग रहा होगा, लेकिन मेरे को अपने द्वारा किया गया खर्चा मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक लग रहा है।
हाँ। जैसे कि टोनी रॉबिन्स मान लो साल के एक एक मिलियन डॉलर खर्च करता होगा फिट रहने पे, बट आई गेस किसी और के लिए वो अब्सर्ड होगा।
हम्म, हम्म।
For him it makes sense because he used to speak to thousands of people every single day.
मैं मैं एक बात और भी बोलता हूँ vinamre, इसमें एक थॉट और भी मेरे माइंड में कि आपके नेचर ऑफ बिजनेस पे भी डिपेंड करता है। शायद एक मैन्युफैक्चरिंग वाला व्यक्ति हो, उसके लिए री इन्वेस्टमेंट का अमाउंट बहुत बड़ा होगा और मुझे नहीं पता उसका रिटर्न एक्सपेक्टेशन क्या होगी, उसको पूरा एक फाइनेंशियल मॉडल बनाना पड़ेगा।
हम्म।
मेरे लिए एक ये भी कंफर्ट है कि मेरे लिए मेरी अर्निंग का अगर मैं परसेंटेज निकालूं तो वो री इन्वेस्टमेंट अमाउंट कुछ भी नहीं है।
हम्म।
मतलब लिटरली मैं शायद एक पर्स मतलब एक सेकंड भी उसमें थॉट नहीं लगाता हूँ कि अच्छा लैपटॉप लेना है, ले लो।
हम्म।
इतना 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 डिस्कशन भी नहीं होता कि खरीदें कि ना खरीदें। क्यों? मैं कह रहा हूँ ना कि ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है। एक मैन्युफैक्चरिंग कंसर्न वाले से अगर आप मिलोगे, उसको अगर एक बड़ी आ, मशीन लेनी है, उसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होगी। उस मशीन की फीजिबिलिटी भी तो देखनी होगी कि भाई इससे मैं वो सेल्स निकाल भी पाऊंगा या नहीं, खाली मशीन लेके क्या करूँगा।
हम्म हम्म।
तो ये एक बहुत ही बिजनेस बिजनेस स्पेसिफिक, साथ साथ में एक व्यक्ति की थॉट प्रोसेस कैसा है, वो अपने टाइम को कैसे वैल्यू करता है, या वो you know वो कहता है कि रिसोर्सेज कम भी हो तो मैं काम चला लूँगा, वो कैसे ऑप्टिमाइज़ करना चाहता है, कितनी सरदर्दी लेना चाहता है, वो बहुत सारी चीज़ों पे डिपेंड करता है। बट मैंने तो यही सीखा है अपने बिजनेस में कि भाई मेरे बिजनेस में री इन्वेस्टमेंट वैसी बहुत कम होती है यार। हम तो, मैं फिर ही बात बोला, हम तो बहाने ढूंढते हैं लैपटॉप चेंज करने के, राइट। और मेरे मेरी टीम में ऑल्दो मुझे कभी कभी इस बात के लिए बहुत क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि नहीं लेना है, नहीं लेना है, नहीं लेना, बट मैं फिर भी ज़िद करके जो है वो उठा ही लाता हूँ।
हम्म।
तो ये बहुत business specific, person specific, problem specific, thought process specific decision है कि कैसे आप अपने बिजनेस में जो है वो री इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। मेरे बिजनेस में री इन्वेस्टमेंट की अब जगह ही नहीं बची है, तो जो भी फालतू भी अभी मुझे लगता है कि इससे भी एक मिनट बच सकता है, चलो ये भी लो, उससे भी दो मिनट बच सकते हैं, चलो ये भी कर लो। और कभी-कभी मैंने ऐसा भी नोटिस किया है कि simplest of the thing can solve biggest of the problems, जो बहुत बड़े-बड़े डिवाइसेस या बहुत बड़े-बड़ी कंप्यूटर्स भी सॉल्व नहीं कर पा रहे होते हैं।
Yeah, I think the best example of that is when your digital note-taking system is overwhelming you, pen paper पर जाओ, सब कुछ बंद करो और अपना काम करो।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, एग्जैक्ट। मैंने रिसेंटली शुरू किया है, आईपैड मेरे पास रहता है, मैं अब आईपैड की भी बात बताता हूँ। पर्सनली मैं तीन चार आईपैड यूज़ करता हूँ एक साथ, this is one of them, और दो तीन आईपैड मेरे पास और हैं जो पर्सनली मेरे हैं, एक घर पे है।
हम्म। सर कोई अगर आपके सेटअप पे आएगा उसको लगेगा बहुत बड़ा हैकर रहता है। <laughs>
तो अगेन मुझे लगता है कि भाई मेरे को हर चीज़ के लिए एक आईपैड मैंने टेलीप्रॉम्प्टर बना रखा है, एक आईपैड मैंने बाहर जाने के लिए बना रखा है।
अच्छा। वैसे एक अच्छा टेलीप्रॉम्प्टर से एक ऐसा एक बात पूछ रहा हूँ कि टेली आपने उसको किसी ट्राईपॉड पे सामने कर रखा है?
हाँ,
अच्छा, बट आप उसका फॉन्ट साइज कैसे?
उसके लिए मैं बोलूँगा कि आओ कभी हवेली पे। <laughs>
ठीक है, तो आई थिंक इसी उस पर अगर आप लोगों को ये अच्छा लगा तो इसका पार्ट टू हम कर सकते हैं, क्योंकि किताब लंबी चौड़ी और बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं इसके अंदर।
हम्म, हम्म, बिल्कुल कर सकते हैं। मतलब इस किताब में ना बहुत कुछ है डिस्कस करने के लिए, और ऑनेस्टली मैं नहीं चाहता हूँ, और शायद vinamre भी ये नहीं चाहता थे कि भाई हम जल्दबाजी करें इसके लिए।
हम्म। हाँ, हमने sometimes we rushed it and उसके अंदर हर आइडिया को वो नहीं मिलती। आई थिंक वी गिवन, आज हमने हर एक आइडिया को कूट कूट कर डिस्कस करा है जो अभी तक हमने कलेक्टिवली पढ़ा था।
राइट। हम्म।
uh, तो as usual sir thank you. मेरे को लगता है कुछ कुछ रिचुअल्स तो हमेशा हो जाते हैं। एक तो आप हमेशा एप्पल की बात करते हो, एक हमेशा लोग बाग बोल देते हो, एक बोल देते हो कि आपके साथ सारा बेशुमार पैसा, आपको समझ नहीं आता क्या कर रहे हो।
हाँ। नहीं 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 नहीं।
देखो यार मेरे पास बेशुमार पैसा नहीं है। आ, मैं एक बात बोलना चाहता हूँ कि भाई पैसे को कमाओ और एंजॉय भी करो।
हाँ।
अगर आपने उसे एंजॉय नहीं किया ना तो आप बेवकूफ़ हो यार।
हम्म।
और एंजॉयमेंट का मतलब कभी भी शो ऑफ से नहीं होता है। एंजॉयमेंट का मतलब होता है आपकी पर्सनली आप उसे कैसे एंजॉय कर रहे हो।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल मैं आपने आप मुझे कितने समय से जानते हो, आपने मेरे पास कभी कोई ऐसी you know big brand car नहीं देखी होगी, जैसे बोलते हैं ना बी एम डब्ल्यू, मर्सिडीज़, ये सब आपने नहीं देखी होगी।
हम्म।
मुझे नहीं समझ आती वो, तो मैं वो नहीं खरीदूंगा।
हम्म।
मुझे अगर ट्रैवलिंग में मज़ा आ रहा है मैं ट्रैवल करूँगा।
आप बहुत फ्रिक्वेंटली ट्रैवल करते हो। फॉर समवन जो इतने लेक्चर्स देता है, इतना बिजी है, उसके बाद भी आई सी दैट आप हर दूसरे हफ्ते ट्रैवल कर रहे होते हो।
हाँ राइट, तो मैं उसको एंजॉय कर रहा हूँ ना। मैं अपने मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि आप अपने खुशी के लिए एंजॉय करो, एट द सेम टाइम अपने फाइनेंसेस को ऐसे मैनेज करके रखो कि भाई आपकी एंजॉयमेंट आपके और चीज़ों पे हावी ना पड़ जाए।
पर सर फिर शॉर्ट टर्म सैक्रिफाइसेस ये सब चीज़ें, अब जैसे मैं अब छब्बीस साल का हूँ, सत्ताईस का हो जाऊँ अगले महीने, मैं तो बहुत मैंने तो पूरे साल एंजॉय करा है, लास्ट ईयर भी एंजॉय करा था, पर उस एंजॉयमेंट के चक्कर में मैंने अपनी वेल्थ को ड्विंडल होते हुए देखा है, मतलब आई चली गई, आई चली गई।
हम्म, हम्म, राइट राइट एग्जैक्टली, मैं ये कह रहा हूँ ये नहीं होना चाहिए ना। अब मेरे अब मैं जो एंजॉयमेंट कर रहा हूँ मेरी वेल्थ पे उसका ज़ीरो इम्पैक्ट आता है, ज़ीरो इम्पैक्ट आता है, राइट।
हम्म।
अगर आपके एंजॉयमेंट का इम्पैक्ट आपकी वेल्थ पे आ रहा है तो अब आप कुछ तो गलत कर रहे हो और आपको उसको धीरे धीरे बैठ के सुधारना है।
हम्म।
आपको ऐसा करना है कि भाई आपके पास पैसा है, आप उसे एंजॉय भी कर रहे हो, एट द सेम टाइम आप वरिड नहीं हो।
मैंने, मैं वरिड, मैं आपको बताता हूँ मैं किस चीज़ के अंदर हूँ। मैं वरिड नहीं हूँ, मैं अंडर प्रेशर हूँ to do better and better and better. और मैंने अपनी एंजॉयमेंट के मायने बदल लिए हैं।
हम्म।
पहले वो होता था बाहर जाके बढ़िया बढ़िया ड्रिंक्स करना या बढ़िया बढ़िया जगहों पर जाना। अब मैं सोचता हूँ कि मुफ्त में क्या हो सकता है। आप मेरे को चीप मानोगे
नहीं नहीं यार, हम भी भाई साहब होटल में जाते हैं तो हम कभी सुबह का ब्रेकफास्ट रूम में नहीं मंगाते क्योंकि वो चार्जेबल होता है, वो वहीं जाके खाते हैं हम।
<laughs> तो लेकिन मैंने ओवर टाइम रियलाइज़ करा कि मैंने इनफैक्ट आज इस पे एक लिखी थी चीज़ कि if I have an expensive taste, I don't want to live that taste for a week, I want to live that for a life.
hmm hmm Hmm
Like ऐसा होगा कि you get some money, you like okay Oberoi पे जाके रुकते हैं एक हफ्ते के लिए, बाकी टाइम तो आप बिल्कुल you know pauper की तरह जी रहे हो।
हम्म हम्म you are on your toes, right.
सो आई थिंक अगर आपका एक्सपेंसिव टेस्ट है भी ना तो it's better to optimize for life. कहने का मतलब ये कि फिर मैंने एक्चुअली देखा कि बहुत सारी ऐसी फिजूल की चीज़ें जिनकी मेरे को ज़रूरत भी नहीं है।
Hmm
मतलब कई बार ऐसे लोग बोलते हैं ना, आ, क्या फ़र्क पड़ता है यार, एक कॉफ़ी तो पी। मैं इतना माइक्रो फोकस करना शुरू कर गया हूँ कि ये ओवरऑल, क्योंकि आपको पता भी नहीं चलता, पाँच सौ छः सौ रुपये की, पाँच सौ रुपये की स्टारबक्स महीने में अगर आप बीस दिन पी रहे हो, दस हज़ार रुपये हो गए।
hmm
साल में एक लाख बीस हज़ार हो गए।
hmm
एक लाख बीस हज़ार रुपये। अब लोग बोलेंगे कि यार क्या थोड़े मज़े भी करने चाहिए। आई नो मज़े करने चाहिए, पर मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने इतने मज़े करे हैं ना, <laughs> इतने ज़्यादा मज़े करे हैं कि मेरे को ये अप्रोच ना बहुत आइसोलेटिंग और नैरो लग रही है क्योंकि आसपास के लोग समझ नहीं रहे हैं इस चीज़ को, लेकिन it's giving me a sense of control and धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि हाँ यार अब कुछ हो सकता है।
Right
That wealth building is actually starting now.
right और मैं उस फेज़ में हूँ, पहली बात तो भाई बेशुमार पैसा नहीं है, गलत बोल रहा था Vinamre. <laughs> मैं उस फेज़ में हूँ Vinamre के फाइनेंशियली मैं सेटल्ड हूँ।
Hmm
Now I can afford that expensive thing for life.
hmm
फिर भी फिर भी मैं उन एक्सपेंसिव चीज़ों को ही इंजॉय कर रहा हूँ जिसको मैं एक्चुअली में इंजॉय करता हूँ। मतलब उन्हीं एक्सपेंसिव चीज़ों पे मैं खर्चा कर रहा हूँ जिसको मैं एक्चुअली में इंजॉय करता हूँ।
hmm
फॉर एग्जाम्पल, मैं आज भी रेस्टोरेंट में जाके वो जो उनकी साढ़े तीन सौ वाली बॉटल रखी होती है ना, उसको साइड कर देता हूँ पहले ही, भैया आर ओ वाला पानी दे दियो, राइट?
hmm
क्योंकि you know it's not going to have an impact on my life, right, provided that वो कोई गंदा पानी ना पिला दे मुझे, राइट?
right right
जैसे मैंने बताया होटल में हम भी जाते हैं भाई, डिस्काउंट के लिए पूरी फाइट होगी।
hmm
मैंने अभी रिसेंटली आईटीसी का एक जिम कॉर्बेट में रिजॉर्ट है, वो मैंने बुक किया था। तो मैंने उसको बुक करा डेढ़ दो महीने पहले, अराउंड फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के लिए वो बुकिंग हुई थी। तो जैसे ही मुझे दिखाई दिया ना कि यार अब तो ये थर्टी थ्री में हो रही है, मैंने पहले वाली बुकिंग कैंसिल करके भाई दूसरे वाली कर दी, राइट?
hmm
तो वो हमारे अंदर है और वो रहेगा भाई, सिंपल सी बात है।
hmm
तो पैसा है, उसको एंजॉय करना ज़रूरी है। और आप जिस फेज़ में हो, मैं आपको यही बोलूँगा कि देखो थोड़ी सी एंजॉयमेंट तो सेक्रीफाइस होगी, but whatever you will do in these five years, वो आपको वो एक्सपेंसिव चीज़ें अफोर्ड करने की पावर दे सकते हैं for life, right? But at the same time Vinamre, मैं ये भी बोलता हूँ, सबके लिए मैं बोल रहा हूँ कि इन पाँच साल में भी मरना नहीं है, इन पाँच साल में भी निचोड़ना नहीं है अपने आप को।
hmm
इन पाँच साल में आपकी इंजॉयमेंट थोड़ी कम हो सकती है, लेकिन वो होनी चाहिए। इन पाँच साल में अगर आपको ट्रैवलिंग का शौक है तो वो ज़ीरो नहीं करना है, वो थोड़ा बहुत करते रहना है।
नहीं, उसके आसपास ज़िंदगी बना सकते हैं। मैं तो मैं तो बोलता हूँ कि मैंने अपने अर्ली ट्वेंटीज़ में भी बहुत मौज करी, मैं बाहर भी रहा, मैं अभी स्पेन होके आया, मेरा सपना था।
यस यस
मैं मैंने कभी अपने सपने पूरे नहीं करे क्योंकि सपने ही एक दो थे इतने थैंकफुली, क्योंकि पेरेंट्स ने अच्छी तरह प्रोवाइड करा था।
हम्म हम्म
फिर जब जब खुद अर्निंग करनी शुरू करी, सपने बनाने शुरू करे, उन सपनों को पूरा करने में बहुत मज़े आते हैं।
हम्म हम्म
और उन सपनों के आगे वो सपने बेटर लगते हैं, उनके लिए काम करना, उनके लिए पैसे लगाना, वर्सेस की एक रैंडम फ्यूचर के डे के लिए सैक्रिफाइस करना। Like I would rather do that, but at the same time I will say मैं सही में वो ज़िंदगी चाहता हूँ कि I don't want to be thirty five and working very very long hours and be that cool uncle जिसके पास ट्वेंटीज से वाइल्ड स्टोरीज हैं, लेकिन जब बच्चे फाइनेंशियल एडवाइस के लिए, रिस्पेक्ट के लिए आते हैं तो उसके पास नहीं आते, दूसरे बंदे के पास जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
आपने देखा है ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं जो कूल होते हैं, उन्होंने बड़ी ग्रैंड लाइफ जी है,
हम्म
लेकिन वो हसल ही कर रहे होते हैं।
हम्म
तो that is something I want to avoid.
Right. तो उसका सिंपल सोबर फॉर्मूला उसका यही है, आप अपने पाँच साल अपनी अर्निंग का जितना बड़ा चंक इन्वेस्ट कर सकते हो, और आप सही पोजीशन में, आपकी भी शादी भी नहीं हुई है, राइट, आपके ऊपर कोई एज सच बड़ी लाइबिलिटी भी नहीं है, आप अपनी इनकम का जितना बड़ा पोर्शन, मैं ये नहीं कह रहा शादी के बाद लाइबिलिटीज आ जाती हैं।
हम्म। हम्म। सर आप कह रहे हो शादी लाइबिलिटी होती है? <laughs>
फॉर एग्जांपल शादी के बाद आपने अपनी फैमिली प्लानिंग करी है, आपका एक एक बच्चा है, आपको उसको स्कूल भेजना है, आपने उसकी हेल्थ केयर के ऊपर पैसा खर्च करना है, राइट।
हाँ। हाँ।
और फिर आप शादी के बाद आप ये भी लोग बाग सोचते हैं कि मैं एक अपना घर लूँ और you know मैं हर तरह की फैसिलिटी लेने की कोशिश करूँ,
लाइफस्टाइल तो आप तो सिंगल मैन से फैमिली मैन बन ही जाते हो, और वो एक नहीं चार लोगों के लिए सोचना होता है आपको।
राइट राइट राइट। तो अभी आपके पास वो भी प्रेशर नहीं है।
हम्म।
और जो भी व्यक्ति इस podcast को सुन रहा है और वो अपने अर्ली ट्वेंटीज़ या लेट ट्वेंटीज़ में है and he is earning something, मेरी सजेशन उसको यही रहेगी, आप इक्वेशन अब इस समय ऐसी कर दो, income minus investing is equal to expenses.
हम्म।
आप पहले इन्वेस्ट करें पैसे को, सेव करें पैसे को, एकदम से उठ के रियल एस्टेट में ना जाएं। रियल एस्टेट पाँच साल बाद भी बन जाएगा, कोई भागा नहीं जा रहा, अपार्टमेंट्स के रेट कोई कुछ नहीं हो रहा, राइट। और पाँच छः साल में आप जितना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर दोगे, उसके बाद एक तो आपको खुद को आदत पड़ जाएगी इन्वेस्ट करने की, पाँच छः साल आप किसी चीज़ को फॉलो करोगे, आपके पास एक अच्छा कॉर्पस हो जाएगा, और वो जो कॉर्पस आपका जब लंबे समय के लिए रखा रहेगा वो आपके लिए वेल्थ जनरेट करेगा, राइट।
हम्म।
प्रॉब्लम इस प्लान में क्या है, it is too simple, thrill नहीं है।
हम्म।
अब वो थ्रिल नहीं है तो लोग बाग इसको मानते नहीं है, तभी तो तीन परसेंट लोग हैं जो पाँच साल से ज़्यादा के लिए होल्ड करके रख पाते हैं।
लोगों को बागों में जाना चाहिए। लोगों को थ्रिल लेने के लिए बाग में जाके वॉकिंग करनी चाहिए, लोधी गार्डन जाना चाहिए, थ्रिल ही थ्रिल मिलेगी वहाँ पे।
राइट, लोधी गार्डन जाना चाहिए उनको। हाँ,
हाँ, नहीं नहीं sir, I think I think you are absolutely right. And मैं भी आपको बता सकता हूँ कि मैंने five different completely different financial position से ये podcast करा है आपके साथ।
हम्म, हम्म,
हर एपिसोड में मेरी फाइनेंशियल पोजीशन ऐसा भी नहीं है कि मैं स्पेक्ट्रम पे भी नहीं हूँ, हर पांच बार ना बिल्कुल ही अलग थी।
हम्म, हम्म,
एंड हर बार ना अगर मैं if I if people can also do this, अगर आप चाहते हो तो हम लोग पिछले दो तीन साल से podcast कर रहे हैं, आप स्टार्ट से स्टार्ट कर सकते हो, आप बेसिक फाइनेंस बेसिक अकाउंटिंग से स्टार्ट कर सकते हो। एंड अब हम उस मेटा टेरिटरी में आ गए हैं जहाँ पे लोगों को पूरी टाइमलाइन फॉलो करनी पड़ेगी। आपने अब एपिसोड फाइव से शुरू करा है इस सीजन को,
एक प्लेलिस्ट मेरे नाम के अलग से बननी चाहिए <laughs> dostcast चैनल पे।
<laughs> ठीक है, तो आपने सीजन फाइव को शुरू करा है, सॉरी एपिसोड फाइव को शुरू करा है, ये सीजन वन ही है। बट आई वुड रिकमेंड अगर आपको फुल शो बिंज करना है आप वो भी कर सकते हो, because you will also see कौन से कौन से पैटर्न्स कंसिस्टेंटली रिपीट हो रहे हैं, क्या क्या चीज़ें चेंज हो रही हैं। एंड हम लोगों ने कोविड में भी रिकॉर्ड करा है, so a lot of the things that we said at that time were very dynamic और अब वो बदल गई हैं। मैं सिर्फ ये बोलता हूँ सर, जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक dostcast और neeraj arora का साथ में podcast पे अपीयरेंस रहेगा, नाम रहेगा।
नाम रहेगा। बिल्कुल ठीक है vinamre. और मेरे को बहुत मज़ा आता है जब मैं आपके साथ यहाँ पे आके बैठता हूँ, और पता है ये एक केमिस्ट्री है और ये केमिस्ट्री रिपीट नहीं हो सकती बहुत ज़्यादा लोगों के साथ, राइट? आपके एंड से भी, मेरे एंड से भी। तो और मुझे लगता है इस केमिस्ट्री में अगर कुछ ज्ञान की बातें निकलती हैं और वो लोग बाग तक पहुंचती हैं <laughs> मैं लोगों बोलने वाला था बट आई, आई, मैंने जानबूझ के जो है वो लोग बाग बोल दिया।
अगर लोग कमेंट्स में बता सकते हैं कि सर ने कितनी बार आज तक लोग बाग बोला है, तो कुछ आपको रिवॉर्ड टॉफी वॉफी भिजवा दी जाएगी, गिव अवे किया जा सकता है।
हाँ, गिव अवे, गिव अवे कर सकते हैं मैं, राइट। तो लोगों को अगर इस ज्ञान से, इस केमिस्ट्री से कुछ ज्ञान मिलता है तो आई डोंट थिंक कि उसमें कोई बुराई है।
हाँ।
एंड मैं हर उस व्यक्ति के लिए जो इस podcast को सुन रहा है, हमारे किसी भी एपिसोड को उसने सुना है, मेरी तो भाई एक ही चाहत है कि वो व्यक्ति खूब मेहनत करे, अपनी खूब एक्टिव इनकम बढ़ाए और उसको अपने लाइफ के इनिशियल फेज के अंदर खूब अच्छी जगहों पे पेशेंस के साथ इन्वेस्ट करे।
हाँ।
It is as simple as that. इससे ज़्यादा आप कुछ भी इन्वेस्टिंग के बारे में सोचेंगे, जो हम यहाँ पे बात करते हैं, आप पूरी दुनिया घुमाओ, पूरी दुनिया, आप इससे ज़्यादा इन्वेस्टिंग के बारे में सोचोगे वो सिर्फ ओवर कॉम्प्लिकेशन है।
हम्म।
अननेसेसरली आप स्ट्रेस लेंगे, अननेसेसरली आप जो है समय ख़राब करेंगे, हो सकता है पैसा भी ख़राब कर दें और अपनी ज़िंदगी भी ख़राब कर लें, क्योंकि जब समय और पैसा दोनों ख़राब होता है तो ज़िंदगी ऑटोमेटिकली ख़राब हो जाती है।
हम्म।
तो प्लीज़ खूब मेहनत करें, खूब पैसा कमाएं, इन्वेस्टिंग को कॉम्प्लिकेट ना करें। dostcast को सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल का भी लिंक नीचे होगा, उसे भी जाके सब्सक्राइब करें। 1 मिलियन dostcast टू 1 मिलियन पहुंचाएं और ऐसे ही अपना प्यार, मोहब्बत, फीडबैक, क्रिटिकल फीडबैक भी देते रहें।
द
एक दो बातें मैं बोलना चाहूँगा Vinamre, दिल से जो बातें बोलना चाहूँगा।
जी, जी।
भाई मैं कोई फाइनेंशियल गुरु या यू नो मैं कोई फाइनेंशियल बहुत बड़ा व्यक्ति नहीं हूँ मैं, बस मुझे ये समझ आ गया कि स्टॉक मार्केट में पैसा बनाना आसान है, मुझे ये बात समझ आ गई है और मैं ये प्रूव कर सकता हूँ अपने पोर्टफोलियो से, क्योंकि भाई मैं बना रहा हूँ।
हम्म।
लेकिन फिर भी लोग क्यों नहीं बना पाते, ये मैं बहुत दिल से बात बोल रहा हूँ, क्योंकि वो ओवर कॉम्प्लिकेट कर जाते हैं।
हम्म।
अब इसको भी लेके आप देखना कि एक तो ना एक चीज़ और भी प्रॉब्लम है, शायद इस बुक में भी लिखा था, मुझे ध्यान नहीं आ रहा, मैंने आज ही कहीं पढ़ा था। एक तो इतनी सारी चीज़ें मैं पढ़ रहा होता हूँ ना तो वो सब मिक्स हो जाता है।
हम्म। कोई नहीं।
एक और चीज़ है जो शायद कभी नहीं बदलेगी, वो है अपने से बड़े व्यक्ति से, चाहे वो बड़ा पैसों के टर्म्स में हो या फेम के टर्म्स में हो, उससे एनवी रखना, ये कभी नहीं बदलेगा।
हम्म।
तो मैं इसको कैसे देखता हूँ कि अपने से बड़े व्यक्ति से अगर किसी ने एथिकली वेल्थ क्रिएट करी है, एथिकली उसने बिजनेस चलाया है, उससे एनवी ना करके उससे सीखिए कि वो कैसे किया है, उसको चैलेंज ना करके उससे सीखिए कि उसने कैसे किया है।
हम्म।
अगर आप ये कर सकते हैं तो आप एक तो सुखी रहेंगे, दूसरा आपको फ्री में एक मेंटोर मिल जाएगा, आपको फ्री में एक व्यक्ति मिल जाएगा जिससे आप ये सीख सकते हैं।
हम्म।
अब वही है ना कि या तो राकेश झुनझुनवाला जी को देख के सड़ते रहो, कि भाई ये तो चोर था, इसने तो गलत किया था, ये किया था, वो किया था, ये तो फ्रॉड ही था। या भाई उनके अच्छे एस्पेक्ट को सीखो कि उन्होंने क्या क्या चीज़ें जो है सही डिसीजंस उन्होंने क्या लिए थे या क्या उनकी फिलॉसफी थी, कैसे वो इतना लॉन्ग टर्म रह गए एक पर्टिकुलर स्टॉक के साथ।
हम्म।
ये कोई नहीं बात करेगा कि वो टाइटन में तीस साल, चालीस साल, पैंतीस साल, जितने भी साल वो बने रहे, ये कोई बात नहीं करेगा।
हम्म।
तो हम उनसे वो अच्छी चीज़ें सीख के अप्लाई कर सकते हैं। हमें एक पैसे कमाने वाले व्यक्ति से वेल्थ क्रिएटेड, जिस, जिसने वेल्थ क्रिएट की उससे एनवी ना करके हम उसे सीखें और अपनी वेल्थ क्रिएट करें। बहुत ही ब्यूटीफुल प्रोसेस है। और एक समय के बाद ना ऐसा हो जाता है आपको पैसों की ज़रूरत होती नहीं है, बट आप पैसे को ग्रो करते हुए देखते हो ना, आपको लगता है कि यार क्या बढ़िया काम हो रहा है कि अब मैं बैठा हूँ, मेरा पैसा मेरे लिए पैसा बनाया जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और फिर आप उस प्रोसेस को देख के एक मंद मंद सी मुस्कुराहट लाते हैं अपने ऊपर और आप खुश होते हैं कि yes this is actually working और मेरी सिंप्लिसिटी का जो टेक्निक थी वो काम कर रही है।
हम्म। एक एक पंक्ति याद आ रही है।
हम्म।
अगर एक बाग है जिसका नाम है लोग बाग,
हम्म। <laughs>
और उस बाग में खेती होती है पैसे की, तो आप उसके माली हैं।
हम्म। हम्म।
सॉरी सर, थोड़ा क्रिंज है, लेकिन मैं क्या करूं, बोलना जरूरी था।
<laughs> चलो भाई, मैं तो चाहता हूँ अगर मैं माली हूँ तो <laughs> उस लोग बाग की फसल जो है बहुत ही अच्छी हो और <laughs> और हर साल हो और खूब ग्रो करे।
ठीक है सर, thank you so much. ठीक है सर, ठीक है। Okay, thank you so much, uh, and we'll see you all in the next episode. Obviously, one more plug, uh, sir का द मनी podcast है, जिसके अंदर ये podcast बहुत बड़े हैं, तो आ, इन्होंने अभी तक जहाँ पे भी सबसे ज़्यादा वाइटल फाइनेंस की बातें करी हैं, उसके टिडबिट्स और स्मॉलर एपिसोड्स हैं इनकी अपनी टीम के साथ, इनकी डॉटर के साथ, आप जाके देख सकते हैं। And thank you all, see you in the next episode. Bye bye, take care.
Right, thank you.